हाय एवरीवन, आज हम लोग क्लास टेन के चैप्टर फिजिक्स का साइंस का चैप्टर Current Electricity पढ़ने जा रहे हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है एवरीडे लाइफ में भी और आपके एग्जाम के पॉइंट के व्यू से भी ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम Electricity पढ़ने से पहले, ठीक है, Electricity क्या है कि important place in modern society. Modern society में जो है, मॉडर्न में आपका जो Electricity है बहुत इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट है, बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि उसका होम में, हॉस्पिटल में, इंडस्ट्री में और हर जगह पे इसका बहुत ज़्यादा यूज किया, किया जा रहा है। इलेक्ट्रिकल को, Electricity को हम लोग हीटर, गीजर, आप एसी, कूलर, पंखा, टीवी सब चीज़ चलाने के लिए आपको Electricity की आवश्यकता है। तो कंस्टिट्यूएंट, कंस्टिट्यूएंट्स Electricity क्या है ये सब बारे में जानेंगे। इलेक्ट्रिक सर्किट में कैसे इलेक्ट्रॉन फ्लो कर रहे हैं, ठीक है, इलेक्ट्रिक सर्किट में कैसे फ्लो कर रहा है उसके बारे में जानेंगे। What are the factors that control और regulate current, uh, through a an electric circuit, ये सब के बारे में हम जानेंगे चैप्टर में। तो सबसे पहले हम ये पढ़ने से पहले, इलेक्ट्रिक करंट पढ़ने से पहले हम जान लेते हैं कि चार्ज क्या होता है। तो चार्ज एक ऐसा प्रॉपर्टी है जो सेम चार्ज को क्या करता है, रिपेल करता है, और अपोजिट चार्ज को क्या करता है, अट्रैक्ट करता है सर। तो अपोजिट चार्ज, चार्ज क्या है, चार्ज को हम लोग किससे डिनोट करते हैं सर, क्यू से डिनोट करते हैं, कैपिटल क्यू से। चार्ज को हम लोग कैपिटल क्यू से डिनोट करते हैं। ये इसमें आपका दो टाइप्स का चार्ज होता है sir, two types of charge होते हैं। टू टाइप्स ऑफ चार्ज, एक आपका पॉजिटिव होता है और दूसरा आपका जो, जो होता है सर नेगेटिव होता है, ठीक है। अगर लाइक चार्ज या सेम चार्ज आ जाए तो वो रिपेल करते हैं, मीन्स की पॉजिटिव पॉजिटिव आ गया सर या नेगेटिव नेगेटिव आ गया तो ये क्या करेंगे, रिपेल करेंगे। क्या करेंगे, रिपेल करेंगे। मीन्स की सेम चार्ज अगर जहां पे आ गया वो रिपल्सन शो करेगा सर, और अगर अपोजिट चार्ज या अनलाइक चार्ज आ गए तो ये क्या करेंगे सर, वो अट्रैक्ट करेंगे। क्या करेंगे, अट्रैक्ट करेगा सर। जैसे पॉजिटिव और नेगेटिव, या बोलो नेगेटिव या पॉजिटिव आ गया तो क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा। जैसे आप देखे होंगे लड़का और लड़का आ गए तो इसको क्या बोलते हैं, होमो, होमो बोलते हैं, ठीक है, होमो बोलते हैं। तो इसमें क्या हो गया कि रिपेल करता है, ज़्यादा आप अट्रैक्शन नहीं देखते होंगे। और अगर यही बॉयज और गर्ल्स आ जाते हैं तो वाह क्या बात आप लोग करते हैं, तो वहाँ से आपका अपोजिट जेंडर में क्या होता है, अट्रैक्शन पावर बढ़ता है। तो इसलिए यहाँ पे अपोजिट चार्ज आ रहा है सर, तो क्या होगा, अट्रैक्शन बढ़ता है। तो चार्ज क्या है, एक इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी है जो हमें क्या बताता है कि जो फ्लो करता है तो एक पॉइंट से वन फॉर्म टू एक, एक पॉइंट से अदर पॉइंट तक इन ए कंडक्टर।
ठीक है, it is an intrinsic property which flows from one point to another point in a conductor, in a substance. ठीक है, उसको क्या बोलेंगे? चार्ज बोलते हैं सर। चार्ज का जो formula sir quantization of charge बोलता है, Q is equal to क्या होता है? एन ई होता है sir, Q is equal to N E होता है। इसी को बोलते हैं क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज। क्या बोलते हैं? Quantization of charge. ये क्या है? मल्टीपल फैक्टर ऑफ, ठीक है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इंटू क्या है? Charge of electrons. Charge of electrons की क्या होता है सर? चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है वन माइनस, माइनस के साथ आपका इलेक्ट्रॉन जो है नेगेटिव इलेक्ट्रॉन, ये आपका नेगेटिव चार्ज है। One minus one point six into ten का पावर माइनस नाइनटीन कूलम होता है सर आपका चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन। और मास ऑफ इलेक्ट्रॉन सर जो होता है आपका nine point one into ten का power minus thirty one K G होता है सर। ठीक है, तो ये आपका होता है। तो ये आप समझ में आ गया, चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन समझ में आ गया, चार्ज ऑफ, अ, ये क्या था, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन पता चल गया। तो आपके जो चार्ज होते हैं सर, चार्ज वो क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज क्या होता है कि अगर आप total number of electron into क्या कर दो, चार्ज ऑफ एक इलेक्ट्रॉन का कर दो, जो आया वही उस सब्सटेंस से क्या बताएगा, चार्ज बताएगा सर, चार्ज बताएगा। तो अब आपको चार्ज समझ में आ गया। अब आता है सर चार्ज एक क्या होता है, स्टेटिक चार्ज होते हैं। एक क्या होते हैं सर, स्टेटिक चार्ज होता है, स्टेटिक चार्ज होता है, क्या होता है, स्टेटिक चार्ज होते हैं, स्टेटिक चार्ज होता है, स्टेटिक चार्ज होता है। तो इसमें क्या होता है सर, आ, जो चार्ज इन रेस्ट क्या होगा, चार्ज आपका रेस्ट में होगा। और ये चैप्टर का नाम कहते हैं हम इसको इलेक्ट्रोस्टैटिक्स बोलते हैं सर। क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक बोलते हैं सर। मीन्स कि इसमें हम स्टडी करते हैं जब चार्ज आपका रेस्ट में है, स्टॉप में है, तब उसके बारे में जब स्टडी करेंगे तो बोलते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक बोलते हैं सर। ये आपको हायर क्लासेस में पढ़ने को मिलेगा, क्लास ट्वेल्व में पढ़िएगा। अब आता है सर दूसरा जो होता है Current Electricity में से कि आपका dynamic charge, dynamic charge, dynamic charge होता है सर। मीन्स कि चार्ज जो है वो मोशन में है। चार्ज आपके क्या है, charge in motion sir. Charge आपके किसमें है, मोशन में है सर। ठीक है, तो इसी का नाम है Current Electricity, इसी का नाम है Current Electricity. तो हम Current Electricity के बारे में पढ़ेंगे। चार्ज को हम किससे डिनोट करते हैं सर, कैपिटल क्यू से डिनोट करते हैं। इसका एसआई यूनिट क्या होता है सर, चार्ज का, चार्ज का एसआई यूनिट आपका होता है क्या, कूलम होता है, कूलम होता है सर। इसको डिनोट किससे करते हैं, कैपिटल सी से, कूलम को कैपिटल सी से डिनोट करते हैं सर। आप चलिए पढ़ेंगे सर, इतना हम जानने के बाद हम चार्ज के बारे में जान लिए। आप पूछेगा कि आपके एक कूलम चार्ज में कितना इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो एक कूलम चार्ज में कितना इलेक्ट्रॉन्स है, तो फार्मूला आप पढ़े थे क्या sir, Q is equal to N E पढ़े थे ना। तो Q कितना वन कूलम हो गया, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स तो निकालना है, इनटू आप ये चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितना होता है सर, 1.6 इंटू टेन का पावर माइनस नाइनटीन होता है, यही होता है ना। तो आप इसको सॉल्व कीजिएगा तो क्या हो जाएगा, one by one point six into ten का पावर माइनस नाइनटीन हो जाएगा। ये ऊपर ले जाइएगा सर तो ये आपका आ जाएगा हंड्रेड, ठीक है, ये टेन का पावर एटीन हो जाएगा बाय सिक्सटीन। इसको जब डिवाइड कीजिएगा सर तो six point two five into ten का पावर कितना आ जाएगा, एटीन आपके इलेक्ट्रॉन्स हो जाएंगे। मीन्स कि अगर एक कूलम चार्ज में कितना नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है सर, सिक्स पॉइंट टू फाइव, जब डिवाइड करोगे तो यही आएगा six point two five into ten का पावर एटीन आपके इलेक्ट्रॉन्स है एक कूलम चार्ज में। तो एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है सर, ठीक है। अब आता है sir electric current and circuit. Electric current and circuit, तो इलेक्ट्रिक करंट क्या होता है सर कि हम लोग फेमिलियर है क्या विथ एयर करंट और वाटर करंट हम लोग जानते हैं। एयर करंट में क्या होता है, आपका एयर ब्लो होता है, एयर का फ्लो होता है, ठीक है। और वाटर करंट में क्या होता है, आपका वाटर का फ्लो होता है sir. To flow the water, the flow of water is called water current और the flow of air is called air current. उसी तरह we know that flowing water constitute water current in rivers. आपके जो वाटर कंस्टिट्यूएट क्या हो रहा है, कंस्टिट्यूएट आपका क्या फ्लो कर रहा है कहाँ पे, वाटर करंट में, रिवर में वाटर करंट के वाटर कंस्टिट्यूएंट आपका क्या कर रहा है, फ्लो कर रहा है, ठीक। मीन्स कि रिवर में, नदी में आपका पानी का धारा में क्या वाटर कंस्टिट्यूएंट फ्लो कर रहा है sir. Similarly if the electric charge flows through a conductor, अगर कोई कंडक्टर से आपका इलेक्ट्रिक चार्ज फ्लो कर जाए through a metallic wire, for example क्या होना चाहिए, मेटालिक वायर होना चाहिए, we say that electric current in the conductor. अगर आपका इलेक्ट्रिक चार्ज, अभी आप पढ़े ना इलेक्ट्रिक चार्ज क्या होता है, एक प्रॉपर्टी है, इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी जो एक कंडक्टर में एक पॉइंट से अदर पॉइंट पे क्या करता है, फ्लो करता है सर। तो अगर आप इलेक्ट्रिक चार्ज को क्या कंडक्टर में अगर फ्लो करवा दे तो उसे हम बोलेंगे कि इलेक्ट्रिक जो कंडक्टर में है वो क्या इलेक्ट्रिक करंट है सर, ठीक है। In a torch we know the know that cell और a battery when placed in a proper order provide flow of charge और an electric current through the torch bulb to glow. अगर आप देखे होंगे सेल टॉर्च में देखे होंगे, टॉर्च, टॉर्च को जलाते होंगे तो उसमें सेल या बैटरी का कॉम्बिनेशन लगाते हैं, टॉर्च में देखे होंगे। अगर प्रोवाइड अगर सही तरह से हम उसको प्रॉपर ऑर्डर में प्लेस कर दे बैटरी या सेल को, तो क्या होता है, चार्ज का फ्लो होता है सर। वहाँ पे चार्ज का फ्लो होने से चार्ज क्या करता है, बहता है। चार्ज का फ्लो होने से इलेक्ट्रिक करंट वहां पे आ जाता है और उसी कारण मेरा क्या है, टॉर्च का बल्ब जो है ग्लो करता है, जलता है सर।
तो आपको पता नहीं होगा कि टॉर्च में क्या होता है। तो टॉर्च में क्या होता है, टॉर्च में इलेक्ट्रिक सर्किट कंप्लीट कर रहे हैं, इलेक्ट्रिक सर्किट कंप्लीट कर रहे हैं तो क्या हो रहा है, टॉर्च मेरा जल रहा है, बल्ब उसका जल रहा है। तो we have also seen that the torch gives light. हम लोग और जानते क्या कि टॉर्च जो देता है सर लाइट देता है only when it is its switch is on. आप देखते होंगे टॉर्च में स्विच रहता होगा, स्विच को जैसे ऑन करते होंगे आपका क्या लाइट, जो टॉर्च का बल्ब है वो लाइट क्या लाइट देना स्टार्ट कर देता है। और अगर जैसे स्विच ऑफ करते हुए आपका क्या बल्ब, आपका जो टॉर्च है वो क्या हो जाता है, लाइट देना बंद कर देता है। तो what does a switch do, switch do आपका जो स्विच है वो क्या कर रहा है, वो आपका कंप्लीट सर्किट बना रहा है, क्लोज सर्किट बना रहा है। अगर ओपन सर्किट बना ले रहा है तो आपके क्या स्विच को ऑफ कर रहे हैं उसमें क्या हो जा रहा है, ओपन सर्किट बन जा रहा है कि आपका जो कंप्लीट सर्किट उसको सर्किट में ब्रेकअप ला दे रहा है, और ब्रेकअप ला रहा है तो आपका टॉर्च ग्लो नहीं कर रहा है। तो ये switch makes a conducting link cell and bulb. Switch क्या कर रहा है, कंडक्टिंग लिंक बना रहा है, एक लिंक बना रहा है सेल और बल्ब के बीच में, जो दोनों को क्या कर रहा है, कनेक्ट कर रहा है, और उसी से क्या हो रहा है, ग्लो हो रहा है। और जैसे स्विच ऑन ऑफ किए आपका क्या हो जाएगा सर, आपका जो सेल और बल्ब में जो लिंक है वो क्या हो जाएगा, टूट जाएगा, और टूट जाएगा तो ये जलेगा नहीं। तो एक continuous and close path of an electric circuit, एक कंटिन्यूअस और क्लोज पाथ इलेक्ट्रिक करंट का क्लोज पाथ और कंटिन्यूअस, तो उसी को तो हम बोलते हैं इलेक्ट्रिक सर्किट। क्या होना चाहिए सर, एक बल्ब होना चाहिए, यहाँ पे बल्ब हो गया सर। बल्ब को क्या करो, इसको हम ज्वाइन किससे कर देते हैं, एक आपको किससे करोगे, एक आप स्विच से कीजिएगा। स्विच को कैसे, इसका सिंबल बताएँगे, स्विच हो गया। स्विच को क्या करो सर, एक बैटरी से कनेक्ट कर दो। क्या करो, एक बैटरी से कनेक्ट कर दीजिए, ठीक। बैटरी से कनेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपका जो कॉम्बिनेशन हो गया, तो ये आपका क्या हो गया सर, ये क्या है, स्विच है आपका। तो ये आपका जो कॉम्बिनेशन हो गया बल्ब वा कनेक्ट, कनेक्टिंग वायर, स्विच और आपका सेल, ये क्या हो गया आपका एक कंटिन्यूअस पाथ होना चाहिए और क्लोज पाथ होना चाहिए इलेक्ट्रिक करंट का, तो उसे हम बोलते हैं इलेक्ट्रिक सर्किट। ये आपका क्या है, इलेक्ट्रिक सर्किट है सर। ये बल्ब हो गया, ये वायर हो गया, ये स्विच हो गया, एक आपका बैटरी हो गया। एक कनेक्शन लेके आओ देखोगे तो ये आपका क्या है, कंटिन्यूअस पाथ है ना, और क्या है, क्लोज पाथ है। कंटिन्यूअस और क्लोज पाथ हो जाए इलेक्ट्रिक करंट का तो उसे हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रिक सर्किट बोलते हैं सर। अब आता है नेक्स्ट कि no if the circuit is broken anywhere, अगर आपका सर्किट में कहीं ब्रोकन है, टूटा हुआ है, या बोले तो switch of the torch is turn off, अगर स्विच टर्न ऑफ है मीन्स की बंद है, स्विच बंद है, current stops flowing and bulb does not glow. क्या करेगा, करंट स्टॉप हो जाएगा, फ्लो नहीं करेगा, चार्ज फ्लो नहीं करेगा, और आपका बल्ब क्या होगा, जलेगा नहीं सर। जब अगर सर्किट में क्या ब्रेकअप होगा, ब्रोकन होगा, टूटा होगा या स्विच ऑफ होगा उस समय।
बोलता है कि how do we express electric current, electric current को कैसे हम लोग डिफाइन करेंगे? तो electric current is expressed by the amount of charge flowing through a particular area in unit time is called electric current. कि the amount of charge flow per unit area, ठीक है, in a cross section per unit time is called, is called आपका इलेक्ट्रिक करंट होगा सर। कि एक यूनिट टाइम में आपका एक क्रॉस सेक्शन एरिया से कितना चार्ज फ्लो कर रहा है। मानो कि एक क्रॉस सेक्शन एरिया है सर, तो एक सेकेंड में या पर यूनिट टाइम में आपका कितना चार्ज फ्लो कर रहा है, तो उसी को हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं इलेक्ट्रिक करंट बोलते हैं सर। मानो कि एक कूलम या पाँच कूलम पर सेकेंड आपका क्या पास कर रहा है, एक सेकेंड में पाँच कूलम चार्ज फ्लो कर रहा है एक क्रॉस सेक्शन एरिया से, तो वही क्या हो जाएगा आपका इलेक्ट्रिक करंट हो जाएगा सर। कि एक सेकेंड में आपका कितना पाँच कूलम एक ही क्रॉस सेक्शन एरिया से निकल रहा है, तो वही क्या आपका इलेक्ट्रिक करंट है। तो इलेक्ट्रिक करंट को क्या बोलोगे, the charge flow flowing through a particular area और cross section area per unit time in a unit a per unit time is called electric current. Other word में बोले तो the rate of flow of electric charge, the rate of flow of electric charge is called electric current. ठीक है, इलेक्ट्रिक चार्ज के फ्लो होने की दर को हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रिक करंट कहते हैं सर। रेट मतलब पर यूनिट टाइम, ठीक है, तो इसको ए बोलेंगे। In circuits using metallic wire electrons constitute the flow of charge. वहाँ था ना इलेक्ट्रिक करंट में कौन कंस्टिट्यूएट कर रहा है, तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स आपका कंस्टिट्यूट कर रहा है चार्ज को फ्लो करने आने में। कौन कर रहा है, इलेक्ट्रॉन्स आपका फ्लो कर रहा है। In circuit using metallic wire, अगर मेटालिक वायर यहाँ यूज कर रहे हैं सर्किट में तो आपका इलेक्ट्रॉन कंस्टिट्यूट क्या कर रहा है, फ्लो ऑफ चार्ज में आपका इलेक्ट्रॉन्स की क्या हो रहा है, इलेक्ट्रॉन बह रहे हैं वहाँ पे, इलेक्ट्रॉन क्या हो रहा है, इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट हो रहा है सर। इलेक्ट्रॉन कंस्टिट्यूएंट आपका क्या कर रहा है, फ्लो ऑफ चार्ज है। अब बोलता है क्या, however electrons were not known at the time when the phenomenon of electricity was first observe. जिस समय इलेक्ट्रिसिटी आपका ऑब्जर्व किया गया था फेनोमेनन, उसका फेनोमेनन का, उस समय इलेक्ट्रॉन नहीं खोजा गया था। So electric current was considered to flow of positive charge, इसलिए उस समय क्या आपका क्या मान लिया गया था कि फ्लो ऑफ पॉजिटिव चार्ज, जो इलेक्ट्रिक करंट में क्या कंसिडर कर लिया कि पॉजिटिव चार्ज का फ्लो कर रहा है, क्योंकि उस समय क्या हो गया था, इलेक्ट्रॉन का खोज नहीं हुआ था, लेकिन मेन जो कंस्टिट्यूएंट है फ्लो ऑफ चार्ज में क्या है, इलेक्ट्रॉन्स है, इलेक्ट्रॉन्स ही फ्लो हो रहा है। लेकिन उस समय जिस समय इलेक्ट्रिक करंट का फेनोमेनन खोजा गया था उस समय इलेक्ट्रॉन का नोन नहीं था, इलेक्ट्रॉन को जाना, इसलिए उस समय मान लिया गया था कि पॉजिटिव चार्ज क्या हो रहा है, इलेक्ट्रिक सर्किट में फ्लो हो रहा है, इलेक्ट्रिक करंट में क्या हो रहा है आपका इलेक्ट्रिक पॉजिटिव चार्ज का फ्लो हो रहा है। The direction of positive charge was taken to to be the direction of electric current. आपका जो डायरेक्शन होगा पॉजिटिव चार्ज का, जो डायरेक्शन होगा पॉजिटिव, ठीक है, फ्लो ऑफ पॉजिटिव चार्ज का, वो आपका डायरेक्शन ऑफ करंट के दिशा में होगा। जिधर आपका डायरेक्शन होगा करंट का, इलेक्ट्रिक करंट का जिस तरफ डायरेक्शन होगा उधर ही आपका पॉजिटिव चार्ज का डायरेक्शन होगा। Conventionally electric electric circuit, in electric circuit direction of electric current is taken to opposite to the direction of flow of electron. Means कि जिस तरफ आपका नेगेटिव चार्ज का फ्लो कर रहा है, फ्लो जिधर आपका इलेक्ट्रॉन फ्लो कर रहा है सर, इलेक्ट्रॉन आपका नेगेटिव टर्मिनल से पॉजिटिव टर्मिनल फ्लो करता है, और पॉजिटिव आपका जो इलेक्ट्रिक करंट है वो पॉजिटिव टर्मिनल से किधर, नेगेटिव टर्मिनल की ओर फ्लो करता है। मीन्स कि यहाँ कन्वेंशनली हम क्या बोला गया है कि इलेक्ट्रिक करंट का जो डायरेक्शन होगा सर, इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक सर्किट में जो इलेक्ट्रिक करंट का डायरेक्शन होगा वो आपका डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रॉन के अपोजिट होगा। फॉर एग्जाम्पल ले तो एक इलेक्ट्रिक सर्किट से हम समझते हैं, ये बल्ब है सर, ये बल्ब है तो ये बल्ब है तो ये बैटरी है, तो ये ए, ए प्लस चार्ज, ये आपका बैटरी में इधर प्लस चार्ज होता है और ये आपका नेगेटिव होता है, ये नेगेटिव इलेक्ट्रोड कहलाता है। आप बैटरी देखे होंगे तो बैटरी में आपका ऊपर वाला जो बोल इसको बोलते हैं पॉजिटिव टर्मिनल, और नीचे जो होता है जास्ता वाला जो जिंक होता है उसको बोलते हैं नेगेटिव टर्मिनल। तो दो टर्मिनल होता है। तो अगर इलेक्ट्रॉन अगर नेगेटिव टू पॉजिटिव फ्लो करे, अगर आप आपका जो इलेक्ट्रॉन का डायरेक्शन होता है वो नेगेटिव टर्मिनल से पॉजिटिव टर्मिनल होता है, ये आपका क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन का डायरेक्शन होगा सर। इलेक्ट्रॉन का डायरेक्शन किधर, negative terminal to positive terminal. और तो करंट का डायरेक्शन किधर हो जाएगा सर, करंट का डायरेक्शन आपका ऑपोजिट टू इलेक्ट्रॉन, मतलब कि पॉजिटिव टर्मिनल से नेगेटिव टर्मिनल आपका इलेक्ट्रिक करंट का डायरेक्शन हो जाएगा सर। इलेक्ट्रिक करंट को हम कैपिटल I से डिनोट करते हैं, इलेक्ट्रिक करंट को कैपिटल I से डिनोट करते हैं सर। मीन्स कि आपका करंट का डायरेक्शन आप किधर से किधर हो जाएगा, पॉजिटिव टर्मिनल, मीन्स कि पॉजिटिव चार्ज का आपका जो डायरेक्शन हो जाएगा किधर हो जाएगा sir, positive terminal to negative terminal. तो आप समझ में आ गया, जो करंट का डायरेक्शन होगा कोई भी सर्किट में आपका करंट का जो डायरेक्शन होगा अपोजिट किसका होगा, डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रॉन के अपोजिट होगा, या नेगेटिव चार्ज के क्या होगा, अपोजिट होंगे सर। तो ये आपको क्लियरली समझ में आया होगा। अब आगे चलते हैं कि ये फिर नेट चार्ज, अगर नेट चार्ज फ्लो कर रहा है any cross section of conductor, कितना चार्ज फ्लो कर रहा है, क्यू कर रहा है इन टाइम टी, कितना टाइम में, टी में। करंट मानो कि आई है, करंट को आई से डिनोट भी करते कैपिटल I से, तो through the cross section current कितना आया निकला क्रॉस सेक्शन से, थ्रू क्रॉस सेक्शन एरिया से कितना आया, करंट I आया। तो आई बराबर हो जाता है सर, क्या होता है, करंट बराबर होता है charge, net charge by time होता है, टाइम टेकन। तो यहां से I equal to क्या हो जाएगा सर, क्यू बाय टाइम हो जाएगा। ये आप फार्मूला आप याद कर सकते हो।
क्यू का एसआई यूनिट क्या होता है सर? कूलम होता है। और टाइम का क्या होता है? एसआई यूनिट सेकेंड होता है। तो कूलम पर सेकेंड ए एम्पियर जी खोजे थे, इसलिए इसके बराबर क्या हो गया? एम्पियर हो गया। तो एसआई यूनिट आपका जो आपका एसआई यूनिट करंट का क्या हो जाएगा? एम्पियर होता है सर। ठीक है, तो SI unit of electric charge क्या होता है? कूलम, वो बता चुके हैं। इसको डिनोट किससे करते हैं? कैपिटल सी से करते हैं। Which is equivalent to charge content is nearly six into ten का पावर एटीन इलेक्ट्रॉन। कितना? Six point two five into ten का पावर एटीन इलेक्ट्रॉन क्या कंटेंट किया होता है, इतना इक्विवेलेंट एक कूलम चार्ज में। ठीक है, we know that an electron possesses a negative charge. अभी पढ़ाए बताए थे ना quantization of charge Q is equal to N E, यहीं से आया है ये फार्मूला, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स आया है, इतना नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स में आपका एक कूलम बनता है sir. We know that electron possess a negative charge. Electron क्या नेगेटिव चार्ज पोसेस करता है, जो इसका कितना minus one point six into ten का पावर माइनस नाइनटीन कूलम होता है सर, इलेक्ट्रॉन ऑफ चार्ज बराबर minus one point six into ten का power minus nineteen coulomb. The electric current is expressed by unit called ampere. जो आपका जो एसआई यूनिट जो होता है सर इलेक्ट्रिक करंट का, वो क्या होता है? एम्पियर होता है। उसको डिनोट किससे करते हैं? कैपिटल ए से करते हैं सर। अब आता है named after the French scientist Andre Marie Ampere. कब से? 1775 से 1836 ईस्वी में आपका करंट का खोज हुआ था। एम्पियर जी खोजे थे इलेक्ट्रिक करंट को, तो वही अपना नाम से क्या दे दिए, एसआई यूनिट बना दिए इलेक्ट्रिक करंट का, एम्पियर पड़ गया। एम्पियर को ए से डिनोट करते हैं, कैपिटल ए से। अब आता है कि one ampere is constitute by the flowing of one coulomb of charge per second. आप बोलेगा कि define one ampere, one ampere क्या होता है सर? तो वन एम्पियर, तो आई बराबर क्या होता है सर? क्यू बाय टी। आपका इलेक्ट्रिक करंट बराबर क्या होता है? Net charge by time taken. तो वन एम्पियर इक्वल टू क्या हो जाएगा sir? One coulomb by one second. Means कि one ampere is defined as, one ampere is defined as by the flowing of one coulomb of charge per second. The rate of, the rate of flow of charge one coulomb per unit time या per second is called, is called, is called one ampere. ठीक है, या is said to be one ampere. Means कि एक कूलम चार्ज अगर फ्लो कर रहा है कोई क्रॉस सेक्शन एरिया से एक सेकेंड में, तो उसे बोलते हैं हम वन एम्पियर बोलेंगे सर। तो वन एम्पियर आपको अब समझ में आ गया होगा, यहां से डिफाइन कर सकते हो कि क्या, कि one ampere is constituted by the flow of one coulomb of charge per second, that is one ampere. क्या ये फार्मूला आप जरूर लिखना, ये डिफाइन वन एम्पियर डिफाइन करने बोलेगा तो ये वन एम्पियर डिफाइन तो कर देंगे। One ampere is defined as the flow of one coulomb charge through any cross section area of conductor per second is called one ampere. ठीक है, तो ये वन एम्पियर इज इक्वल टू क्या लिख देंगे, one coulomb by one second. ठीक है, a small quantities of current are expressed in milli ampere. अगर वन मिली एम्पियर बराबर क्या होता है, अ स्मॉल यूनिट जो होता है आपका करंट का, वो क्या होता है one milli ampere. Ten, one milli ampere बराबर क्या होता है, टेन का पावर माइनस थ्री।
वन मिली बराबर टेन का पावर माइनस थ्री क्या हो जाएगा, एम्पियर हो जाएगा यूनिट। वन मिली यूनिट मतलब टेन का पावर माइनस थ्री यूनिट, तो वन मिली एम्पियर बराबर क्या हो जाएगा, टेन का पावर माइनस थ्री एम्पियर हो जाएगा। One micro ampere, one micro ampere बराबर कितना हो जाएगा, टेन का पावर माइनस सिक्स एम्पियर हो जाएँगे सर। ठीक, अब आता है one mega ampere, one mega ampere आ गया तो एम ए तो क्या हो जाएगा, टेन का पावर सिक्स एम्पियर हो जाएगा सर, टेन का पावर सिक्स एम्पियर हो जाएँगे। ठीक है, ये आपको समझ में आ गया होगा। आप बोलता है कि जो इंस्ट्रूमेंट बोलेगा कि which instrument is use to measure electric current, electric current को मेजर करने के लिए कौन इंस्ट्रूमेंट का यूज होता है, तो an instrument called ammeter measure electric current in a circuit. Ammeter का यूज होता है सर आपका इलेक्ट्रिक करंट को मेजर करने के लिए। आपका जो एम मीटर ऑलवेज कनेक्टेड होता है series in a circuit, circuit के सीरीज में कनेक्टेड होता है। Ammeter is always connected in series because it has low resistance, क्योंकि उसका क्या होता है, लो रेजिस्टेंस होता है, इसलिए उसको हम क्या सीरीज में कनेक्ट करते हैं सर। ठीक है, figure 12.1 shows the systematic diagram of typical electric circuit comprising a cell, electric bulb, ammeter and a plug key. Plug key मतलब स्विच बोलते हैं। ठीक है, note that Note that the electric current flows in the circuit from positive terminal to the cell to the negative terminal of the cell through the bulb and ammeter. Means कि आपका जो करंट यहाँ पे इलेक्ट्रिक करंट फ्लो कर रहा है सर्किट में सर, वो आपका क्या पॉजिटिव टर्मिनल से लेकर नेगेटिव टर्मिनल की ओर आपका फ्लो कर रहा है, बल्ब हो या एमीटर में। ठीक है, मीन्स कि यहाँ पे आपका क्या बोला है, एक बल्ब लिया गया है, ये आपका एक एमीटर लिया गया, एमीटर को किससे डिनोट करते हैं, एमीटर आपका इस तरह से डिनोट किया जाता है, जहाँ भी होगा ये प्लस माइनस, ये आपका क्या एमीटर है सर, ये क्या है, एमीटर है। तो एमीटर का आपको समझ में आ गया, एमीटर ऐसे होते हैं। ये क्या होता है, बल्ब होता है। ये आपका बैटरी, बैटरी का सिंबल इस तरह होता है। ठीक, तो यहाँ से करंट, वो करंट किधर से निकलता है, पॉजिटिव टर्मिनल से निकलता है सर, और कहाँ नेगेटिव टर्मिनल में एंटर करता है। ये आपका क्या है, स्विच है, ये क्लोज स्विच है। ठीक है, अब क्या होता है कि करंट का डायरेक्शन किधर, पॉजिटिव टर्मिनल से नेगेटिव टर्मिनल। देखो ये पॉजिटिव टर्मिनल से जा रहा है ना, पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ से। आज जो इलेक्ट्रॉन का डायरेक्शन होता है सर, वो आपका नेगेटिव टर्मिनल से होता है, नेगेटिव टर्मिनल से आपका किधर, पॉजिटिव टर्मिनल की ओर जाती है। ठीक है, इसकी नेगेटिव से पॉजिटिव टर्मिनल आपका डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है, और पॉजिटिव टर्मिनल से नेगेटिव टर्मिनल बैटरी का क्या होगा, आपका इलेक्ट्रिक करंट का डायरेक्शन होगा। तो आपको समझ में आ गया, आपके एम मीटर करंट को किससे मेजर करते हैं, आपका एम मीटर से। किसे, कौन इंस्ट्रूमेंट से मेजर करते हैं, आपका एम मीटर से। एम मीटर किससे, कैसे कनेक्टेड रहता है, सीरीज में, सीरीज में कनेक्टेड होता है। ठीक है सर, सीरीज में कनेक्टेड होता है। क्यों कनेक्टेड होता है सीरीज में, क्योंकि इसके पास लो रेजिस्टेंस होता है, because it has low resistance. ठीक है, ये आपको समझ में आ गया। एक सिस्टमेटिक डायग्राम किसका है, इलेक्ट्रिक सर्किट का, कंप्राइजिंग सेल लगाया हुआ है, इसको सेल बोलेंगे।
इलेक्ट्रिक बल्ब लगाया है, इसको इलेक्ट्रिक बल्ब बोल रहे हैं। एम मीटर, इसको एम मीटर बोल रहे हैं। तो एम मीटर आपको क्या, गोला बनाओ और ये लगा दो, तो ये क्या हो जाएगा आपका एम मीटर का सिंबल है, ठीक। एंड प्लग की, प्लग की को क्या बोलते हैं, स्विच बोलते हैं। तो ये आपका स्विच का सिंबल है सर। तो ये समझ में आ गया। अब चलते हैं आगे, कोई एक क्वेश्चन दिया हुआ है उसको सॉल्व करेंगे। क्या बोलता है, एक current of 0.5 ampere is drawn from by drawn by a filament of an electric bulb for 10 minute. बोल रहा है कि एक करंट कितना निकल रहा है, 0.5 एम्पियर आपका ड्रोन कर रहा है कोई इलेक्ट्रिक बल्ब के फिलामेंट के द्वारा से, कितना, 10 मिनट के लिए। तो find amount of electric charge that flows through the circuit. आपके जो इलेक्ट्रिक सर्किट से कितना amount of electric charge flow कर रहा होगा 0.5 एम्पियर करंट निकलने के लिए, कितना समय के लिए, 10 मिनट के लिए। तो आपको क्या क्या दिया हुआ पहले लिखो। आई दिया हुआ, कितना दिया हुआ आई, 0.05 एम्पियर दिया हुआ है सर। टाइम, टाइम किसमें दिया हुआ है आपका, 10 मिनट दिया हुआ है सर। एक चीज और बताना है यहाँ पे, I is equal to क्या होता है, क्यू बाई टी होता है। तो यहाँ पे कोई अगर आपको दो चीज दे दिया जाएगा और तीसरा निकालने के लिए बोल दिया जाएगा, ये करंट, इलेक्ट्रिक चार्ज और टाइम। तो यहाँ पे देखिए इलेक्ट्रिक करंट और क्या टाइम दे दिया, चार्ज निकालने के लिए बोल दिया। और कहीं पे आपका चार्ज और टाइम दिया रहेगा, इलेक्ट्रिक करंट निकालने बोल देगा। कहीं पे करंट और ये आपका चार्ज दिया रहेगा, टाइम निकालने पूछ दिया जाएगा। तो यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है, करंट कितना 0.05 एम्पियर दिया हुआ है, टाइम आपका 10 मिनट दिया हुआ है। अगर ये आपका यूनिट में सबको पहले किसमें चेंज करना होगा, एस आई यूनिट में चेंज करना होगा। आपका करंट का एसआई यूनिट क्या है, एम्पियर। देखो तो एम्पियर में दिया हुआ है, अगर नहीं रहता तो किसमें चेंज करते, पहले एम्पियर में चेंज करते। टाइम को किसमें चेंज करना है, सेकेंड में देखना है। ऐसा यूनिट क्या होता है, सेकेंड में होता है। तो क्या 10 मिनट दिया हुआ है, पहले क्या करेंगे, टेन इंटू सिक्सटी, किसमें चेंज करेंगे, सेकेंड में चेंज करेंगे। कितना हो जाएगा, 600 सेकेंड हो जाएगा सर। तो आई बराबर आप क्या जानते हैं, we know that current formula क्या होता है, I is equal to Q by T होता है। तो क्यू is equal to क्या हो जाएगा सर, I into T हो जाएगा। आई कितना है सर, 0.05 है, इंटू आपका टाइम कितना है सर, 600 सेकेंड है। कितना है, 600 सेकेंड है। आप मल्टीप्लाई करेंगे सर कितना आ जाएगा, 30 कुलम चार्ज, सॉरी 300 कुलम आपका क्या हो जाएगा, चार्ज हो जाएगा सर। मल्टीप्लाई करना, ये दो जीरो कट जाएगा, पांच बचा, ठीक है, क्योंकि करंट आपका कितना है, 0.5, सॉरी 0.5 है, इसलिए आपका कितना हो जाएगा, आपका 300 कुलम चार्ज आ जाएगा सर। देखिए 300 कुलम चार्ज हो गए। अब आता है देखिए कि what does an electric circuit mean. Electric circuit एक close and continuous path of electric current is called electric circuit. इसको क्या बोलेंगे, इलेक्ट्रिक सर्किट बोलेंगे। Define the unit of current, the unit of current is ampere, और ये बोलेंगे 1 ampere is said to be the flow of 1 coulomb of charge per unit या per second is called the unit of charge 1 ampere. ठीक है, अब आता है कैलकुलेट, क्या बोलेंगे यहां से, और आप डिफाइन कर सकते हो, तो 1 एम्पियर बराबर 1 कूलम बाय 1 सेकेंड। तो यहां से यूनिट ऑफ क्या करंट आप डिफाइन करती है।
अब आता है calculate the number of electron constituting one coulomb of charge. तो क्या बोले थे, क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज बोले थे ना, Q is equal to N E. तो यहाँ से Q कितना वन कूलम है इंटू एन तो निकालना है नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितना कंस्टिट्यूट, एक कूलम चार्ज कितना इलेक्ट्रॉन कंस्टिट्यूट कर रहा है, कितना इलेक्ट्रॉन से वो एक कूलम ऑफ चार्ज बन रहा है, वो हमको निकालना है। तो चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या होता है, one point six into ten का पावर माइनस नाइनटीन कूलम। यहाँ से एन क्या हो जाएगा, one by one point six into ten का पावर माइनस नाइनटीन हो जाएगा, टेन का पावर नाइनटीन ऊपर चला जाएगा सर, बाई सिक्सटीन हो जाएगा। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, minus sorry one, one point six होगा, hundred by sixteen into ten का पावर क्या हो जाएगा, एटीन होगा। इसको आप सॉल्व कीजिएगा तो क्या आएगा, सिक्स पॉइंट टू फाइव। अभी ऊपर में हम सॉल्व किए थे, जस्ट बता रहे थे चार्ज उस समय, तो six point two five ten का पावर एटीन क्या हो जाएगा सर, एक आपका नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना कंस्टिट्यूट करेगा एक कूलम ऑफ चार्ज को, आपका six point two five into ten का पावर एटीन इतना इलेक्ट्रॉन्स आपके चार्ज एक कूलम चार्ज को बनाने में लग रहा है सर। अब चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट आता है कि flow of charge inside a wire, आपके वायर के अंदर चार्ज का फ्लो कैसे हो रहा है। तो how does a metal conduct electricity, metal जो है कैसे कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी कैसे कंडक्ट कर रहा है। तो you would think that a low energy electron would have great difficulty passing through a solid conductor. तो लो एनर्जी इलेक्ट्रॉन जो है सर, जिसका इलेक्ट्रॉन, जिस इलेक्ट्रॉन का लो एनर्जी है वो आपका सॉलिड कंडक्टर में पास होने के लिए बहुत डिफिकल्टी है, बहुत डिफिकल्ट है। Inside the solid, inside the solid, solid के अंदर atoms are packed together with very little spacing between them. कि जो सॉलिड के अंदर है पार्टिकल जो है सटे सटे हैं, तो वहां पे जो है वेरी लिटिल स्पेस है आपके एटम को पास होने के लिए, ठीक है। The atoms are packed with very little spacing between them, वहां पे बहुत स्पेस कम है, बहुत एटम जो है बहुत सटे सटे हैं सर, ठीक। But it turns out that electrons are able to travel through a perfect solid crystal smoothly and easily. लेकिन फिर क्या होता है कि आपके जो सॉलिड में जो एटम सटे सटे हैं, लेकिन वहां पे इलेक्ट्रॉन जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स है वो इजीली एबल है क्या मूव करना, स्मूथली मूव कर रहा है और इजीली मूव कर जा रहा है उस सॉलिड क्रिस्टल में। Almost as if they are were in vacuum, almost जैसे वैक्यूम हो रहा है वैसे आपका हो जा रहा है। जो आपके इलेक्ट्रॉन्स की स्पीड है सर वो आपके स्पीड ऑफ लाइट के बराबर है। स्पीड ऑफ लाइट कितना होता है, थ्री इंटू टेन का पावर एट मीटर पर सेकेंड। इस स्पीड में आपका इलेक्ट्रॉन वहां पे फ्लो कर रहा है, कहाँ पे, सॉलिड में। The motion of electron in a conductor, एक कंडक्टर में जो इलेक्ट्रॉन की मोशन है, मूवमेंट है, however is very difficult from that of charge is empty in empty space, कि ये डिफरेंट है, is very different है जो आपके एम्प्टी स्पेस में चार्ज है, ठीक है, डेट ऑफ चार्ज जो मूवमेंट कर रहा है, क्या कि the motion of electron in a conductor, जो कंडक्टर में आपका मोशन, जो इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट है वो डिफरेंट है किससे, जो एम्प्टी स्पेस में चार्ज जो मूव कर रहा है उससे अलग है sir. When a steady current, जब steady current flows through a conductor, जब आपका कांस्टेंट करंट अगर कोई कंडक्टर में फ्लो कर रहा है, the electron in it move with a certain average drift velocity. Drift velocity से क्या कर रहा है, इलेक्ट्रॉन आपका मूव कर रहा है sir. On one can calculate this drift velocity या speed of electron for a typical copper wire carrying a small current. क्या होता है कि ये जो आपका जो ड्रिफ्ट वेलोसिटी इलेक्ट्रॉन का होता है वो हम कॉपर वायर कैरिंग जो स्मॉल करंट कैरी कर रहा है उसको हम कैलकुलेट कर सकते हैं sir. And it is found to be actually very small, और जो ये ड्रिफ्ट वेलोसिटी होता है वो बहुत छोटा होता है, of, of the order of 1 millimetre per second. कितना ड्रिफ्ट वेलोसिटी जो होता है इलेक्ट्रॉन का जो मूवमेंट वो कितना होता है, 1 मिलीमीटर पर सेकेंड, मीन्स कि एक सेकेंड में 1 मिलीमीटर वो मूवमेंट करता है। तो how is it then that an electric bulb light ups as soon as we turn the switch on. जैसे हम लोग क्या करते हैं स्विच ऑन को करते हैं वैसी तरह आपका क्या इलेक्ट्रिक बल्ब जल जाता है। तो क्या होता है वहां पे कंप्लीट सर्किट, मतलब कि इलेक्ट्रॉन नहीं हो रहा कि इलेक्ट्रॉन यहां से यहां जा रहा है, तो क्या कर रहा है इलेक्ट्रॉन ये धक्का इसको मारा, ये एनर्जी इसको दिया, ये इस तुरंत वहां पे क्या होता है इलेक्ट्रिक, जैसे स्विच ऑन किए आपके इलेक्ट्रिक बल्ब क्या होता है लाइट अप हो जाता है, जल जाता है। तो ये आपका ड्रिफ्ट, तो it can not be that current start only when electron from one terminal to the electric supply physical reaches the other terminal through the bulb. तो यहाँ पे हम ये नहीं कर रहे हैं कि जैसे स्विच ऑन किया और आपका क्या हो रहा है बल्ब जल रहा है, तो कुछ समय तो लगेगा ना, लेकिन वहां पे ये हम नहीं कर सकते कि एक इलेक्ट्रॉन जो है आपका क्या एक टर्मिनल से दूसरे टर्मिनल तक क्या कर रहा है फ्लो कर रहा है, फिजिकली रीच कर रहा है, इलेक्ट्रॉन वहां पे रीच नहीं कर रहा है। क्या हो रहा है एनर्जी को ट्रांसफर कर रहा है, ये इलेक्ट्रॉन उस इलेक्ट्रॉन को, ये इलेक्ट्रॉन उस इलेक्ट्रॉन को क्या किया एनर्जी मूवमेंट कर दिया, ठीक है। Because the physical drift of electrons in the conducting wires is a very slow process, क्योंकि जो फिजिकल ड्रिफ्ट है और इलेक्ट्रॉन का वो क्या है वो बहुत स्लो प्रोसेस है, इसका ड्रिफ्ट वेलोसिटी बहुत कम है, उसका वेलोसिटी जो इलेक्ट्रॉन का है बहुत कम है। The exact mechanism of current flow which takes place with a speed close to the speed of light. और जो मैकेनिज्म है आपका करंट फ्लो का वो किसके बराबर है, स्पीड किसके बराबर है, स्पीड ऑफ लाइट के बराबर है। Is fascinating, is fascinating, but is beyond the scope of this book. Do you feel like proving this question at an advanced level? ये जो क्वेश्चन है आप एडवांस लेवल में क्या करोगे, इसका प्रूविंग पढ़िएगा। मीन्स कि क्या हो रहा है, आपके एनर्जी क्या कर रहा है, इलेक्ट्रॉन यहाँ पे मूवमेंट किया, ये इलेक्ट्रॉन क्या किया, इसको टकरा दिया, एनर्जी इसको दे दिया, फिर ये आपको इसको टकराया, वो क्या हुआ, ये आपका वहां पे जो एनर्जी का मूवमेंट हो गया और क्या इलेक्ट्रिसिटी आपका ग्लो हो जाता है। जैसे स्विच ऑन करते क्या होता है, वहां पे इलेक्ट्रॉन मूव नहीं कर रहा है, ये मत करना कि इलेक्ट्रॉन मूव कर रहा है, इलेक्ट्रॉन क्या, इलेक्ट्रॉन तो मूव कर ही रहा है, क्या किया, ए इलेक्ट्रॉन यहाँ गया तो ये किसको किया, इसको आपको ये टक्कर दिया। फिर ये इलेक्ट्रॉन कि ये इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है, यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में क्या बहुत समय लगेगा, तो बहुत जल्द देर लगता है ना, तो आपका क्या कर रहा है, एनर्जी को आपका मूव कर रहा है और एनर्जी को क्या कर रहा है, ट्रांसफर कर दे रहा है, ड्रिफ्ट वेलोसिटी। ठीक, अब आता है electric potential and potential difference. अगर आप क्या करो कि इलेक्ट्रिक, आप इलेक्ट्रॉन को फ्लो करवाने के लिए क्या करवाना होगा, पोटेंशियल, कोई आउटर सोर्स लगाना होगा सर, तभी आपका क्या इलेक्ट्रॉन फ्लो करेगा। जब मानो कि ये कंडक्टर है, कोई इलेक्ट्रॉन का एक इलेक्ट्रॉन का डायरेक्शन इधर है, ए इलेक्ट्रॉन का डायरेक्शन इधर है और ए इलेक्ट्रॉन की डायरेक्शन कुछ इधर है और ए इलेक्ट्रॉन की डायरेक्शन कुछ इधर है। ठीक, क्या हुआ आपस में ये इसका ड्रिफ्ट वेलोसिटी क्या होगा, टकरा के क्या करेगा, एनर्जी जो इतना भी होगा वो क्या करेगा, कट जाएगा, आपस में क्या करेगा, कैंसिल कर देगा और इसका जो नेट इलेक्ट्रिक चार्ज होगा, मूवमेंट होगा, क्या होगा, जीरो होगा नेट इलेक्ट्रिक करंट। जैसे हम क्या करें, इसी में, इसी में आउटर सोर्स एक आपका लगा देते, मेन सोर्स लगा देते, बैटरी लगा देते हैं सर, तो ये क्या कर देगा, जितना इलेक्ट्रॉन के डायरेक्शन है सबकी एक दिशा में कर देगा। इलेक्ट्रॉन की डायरेक्शन क्या कर देगी, एक डायरेक्शन में कर देगा सर, एक डायरेक्शन में कर देगा। ठीक है, इसका स्पीड के डायरेक्शन क्या कर देगा, एक में कर देगा, एक तरफ कर देगा। ठीक, मीन्स की एक डायरेक्शन में वो हो जाएगा, इसका मूवमेंट सब क्या हो जाएगा, एक डायरेक्शन में वो क्या करने लगेगा, मूव करने लगेगा सर। तो what makes the electric charge to flow, कि जो इलेक्ट्रिक चार्ज को फ्लो कराए वो क्या बनाता है, क्या बनाता है। Let us consider the analogy of flow of water. Analogy of water में क्या होता है कि वहाँ पे प्रेशर डिफरेंस होना चाहिए। अगर वाटर को आप फ्लो करवा रहे हैं सर, तो आप देखते होंगे टंकी, जो पानी टंकी है वो बहुत ऊँचा पे बनाया जाता है, बनाया जाता है और वहाँ से पानी आपका फ्लो किया जाता है, तो वहाँ पे प्रेशर डिफरेंस किया जाता है सर। मीन्स कि जो वाटर आपके फ्लो कर रहे हैं, high pressure to low pressure आपका वाटर फ्लो करता है। तो charge do, do not flow in copper wire by themselves. तो चार्ज जो है कॉपर वायर में ऐसे ही फ्लो नहीं करने लगता, वहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट करवाना पड़ता है दो टर्मिनल के बीच में। ठीक है, तो दस just as water is perfectly horizontal tube does not flow. जिस तरह आपका जो हॉरिजॉन्टल ट्यूब में क्या किए, पानी भर दिए तो क्या फ्लो करता है, नहीं करता होगा, देख लेना। मीन्स कि आपको वहाँ पे प्रेशर डिफरेंस लाना पड़ेगा सर, एक वो ऊंचाई में रखना होगा, एक वो नीचे में रखना होगा, तभी आपका क्या होगा, वाटर फ्लो करेगा। तो if one end of the tube is connected to the tank of the water kept at a higher level such that there is a pressure difference between the two ends of the tube. Means कि आपका बोल रहा है कि एक ट्यूब आपका जो वाटर केप्ट है वो हायर लेवल पे वहाँ पे रखना होगा और दूसरा नीचे करोगे तभी आपका जो मीन्स कि वहाँ पे प्रेशर डिफरेंस, प्रेशर मतलब का फॉर्मूला क्या होता है, रो जी एच होता है सर। रो मतलब आपका वाटर का लिक्विड का density, G acceleration due to gravity, H height.
तो अगर हाइट जितना दूरी पर रखोगे आपका वो वाटर उतना ही तेजी से फ्लो करेगा सर। ठीक है, तो आपका ये समझ में आया, water flows out of the other end of the tube. और क्या हो रहा है कि दूसरा एंड से क्या निकलेगा, आपका पानी निकलेगा। फॉर फ्लो ऑफ चार्ज, अब चार्ज के फ्लो के लिए in a conducting metallic wire the gravity of course has no role to play. वहां पे ग्रेविटी का रोल नहीं होगा, जहां पे आपका क्या वाटर प्रेशर में वाटर को फ्लो करने में ग्रेविटी का रोल था। देखिए एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी आ रहा था ना, तो वहां पे ग्रेविटी का रोल था, लेकिन चार्ज को फ्लो करवाने में कंडक्टिंग मेटालिक वायर में वहां पे ग्रेविटी का रोल नहीं आएगा सर, ग्रेविटेशनल फोर्स का वहां पे कोई रोल नहीं होगा। The electrons move only if there is a difference of electric pressure. वहां पे वाटर प्रेशर नहीं होना चाहिए, क्या होना चाहिए, इलेक्ट्रिक प्रेशर का डिफरेंस होना चाहिए सर। इलेक्ट्रिक प्रेशर किसको क्या बोलते हैं, पोटेंशियल डिफरेंस का वहां पे डिफरेंस होना चाहिए सर, तभी आपका इलेक्ट्रॉन मूव करेगा। कोई भी मेटालिक कंडक्टर में चार्ज को फ्लो करवाना है तो वहां उसके बीच में क्या करो, पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट कर दो सर। पोटेंशियल डिफरेंस जैसे क्रिएट करोगे आपका इलेक्ट्रॉन क्या होंगे, चार्ज आपका फ्लो करने लगेगा सर। तो आपको समझ में आ गया, एलोंग दी कंडक्टर, कंडक्टर के एलोंग क्या करो, पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट कर दो, जनरेट कर दो, तो वहां से आपका इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉन जो है वो मूव करना स्टार्ट कर देगा। ठीक है, अब आता है this difference of potential may be produced by a battery. अब ये जो पोटेंशियल डिफरेंस वो किससे प्रोड्यूस करवा सकते हैं, हम बैटरी या सेल से प्रोड्यूस करवा सकते हैं सर। बैटरी किसको बोलेंगे, the, the combination of two और more cells is known as battery. The combination of more than one cell, the combination of more than one cell, तो उसे हम बोलते हैं, वो क्या बोलते हैं, बैटरी बोलते हैं सर। तो सेल से आपके क्या बैटरी बना हुआ है। तो the chemical action with the within a cell generate the potential difference across the terminals of the cell. Cell के टर्मिनल के अक्रॉस क्या होता है, पोटेंशियल डिफरेंस वहां पे कौन जनरेट करता है, सेल में जो जनरेट वो केमिकल एक्शन होता है, वहां पे केमिकल्स होता है, जिंक सल्फेट होता है, जिंक होता है, ये सब क्या होता है वहां पे आपका क्या केमिकल रिएक्शन से आपका पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट करता है सर, टर्मिनल्स के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट करता है। किसके एक्शन से, केमिकल एक्शन। सेल में केमिकल एक्शन होता है, मीन्स केमिकल रिएक्शन होते हैं। Even when no current is drawn from it, और तब तक वहां पे करंट फ्लो नहीं करेगा। When the cell is connected to a conducting circuit element, जब आप कनेक्टेड वो जो सेल है कहाँ कनेक्ट कर दिए, सर्किट एलिमेंट में उसको कंडक्ट कर दिए, तो potential difference set the charge in motion in the conductor. तो वहां पे पोटेंशियल डिफरेंस, जैसे मानो कि एक कंडक्टर है सर, कंडक्टर में आप क्या किए, यहाँ पे आप पोटेंशियल डिफरेंस मीन्स की बैटरी लगा दिए, बैटरी लगा दिए तो ये आपका यहाँ पे क्या सिक्स वोल्ट, तो ये क्या बता रहा है पोटेंशियल डिफरेंस। अगर बैटरी सिक्स वोल्ट का है तो ये पोटेंशियल डिफरेंस मतलब पॉजिटिव टर्मिनल और नेगेटिव टर्मिनल के बीच का डिफरेंस क्या है, सिक्स वोल्ट है सर। तो सिक्स वोल्ट है तो ये आपका जो हो रहा है आपका यहाँ पे चार्ज क्या होगा, फ्लो करने लगेगा सर। तो यही बता रहा है कि पोटेंशियल डिफरेंस जैसे सेट कर देते हैं, चार्ज क्या होता है, कंडक्टर में मोशन आ जाता है sir. And produce an electric current, और क्या इलेक्ट्रिक करंट वो प्रोड्यूस कर देता है। जैसे charge, flow of charge is called क्या, इलेक्ट्रिक करंट। जहां पे इलेक्ट्रिक चार्ज का फ्लो हो गया, इलेक्ट्रॉन का फ्लो हो गया, और वहां पे इलेक्ट्रिक करंट प्रोड्यूस हो जाएंगे। तो in order to maintain the current in a given electric circuit, the cell has to expend its chemical energy stored in it. क्या बोलता है कि अगर इलेक्ट्रिक सर्किट में करंट को मेंटेन करवाना है, उसका ऑर्डर को मेंटेन करवाना है, इलेक्ट्रिक सर्किट में अगर करंट को रखना ही है, ठीक है, पास करते होते रहे इलेक्ट्रिक सर्किट में, तो आपका क्या होगा, सेल जो है अपना केमिकल एनर्जी जो स्टोर करके रखा था सेल में अंदर फोड़िएगा, देखिएगा जिंक सल्फेट वगैरह निकलता है, जिंक निकलता है, ग्रेफाइट रोड रहता है, उसको तोड़िएगा तो, तो अगर आप अभी ये जो इन्वर्टर बैटरी का देखते होंगे उसमें आपका सल्फ्यूरिक एसिड रहता है, एसिड, और ये एसिड है उसमें दो इलेक्ट्रोड पॉजिटिव टर्मिनल और नेगेटिव टर्मिनल बना रहता है, और वो केमिकल अंदर में क्या होता है, केमिकल रिएक्शन होता है, केमिकल रिएक्शन से वो एनर्जी जनरेट करता है, पोटेंशियल डिफरेंस को क्रिएट करता है। तो वो क्या कर रहा है, केमिकल एनर्जी जो स्टोर्ड है सेल में वो एक्सपेंड कर रहा है और इलेक्ट्रिक सर्किट में करंट को मेंटेन कर रहा है, उसका ऑर्डर को क्या कर रहा है, मेंटेन कर रहा है। समझ में आ गया। आप चलते हैं आगे कि electric potential difference, electric potential difference क्या होता है। तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्या होता है वो भी जानेंगे, ठीक है। अब आता है क्या इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्या बोलते हैं, किसको बोलते हैं। जब वन यूनिट पॉजिटिव चार्ज को, जब वन यूनिट पॉजिटिव चार्ज को, वन यूनिट बोले तो चूहा चार्ज, मानो कि one unit charge one coulomb को लेके आ रहे हैं, one unit charge, one unit charge को इन्फिनिटी से, मानो कि इन्फिनिटी यहां पे है, इन्फिनिटी से कोई एक पॉइंट पर लेके जाएं क्यू तक, पी पर, तो उसमें जो आपका वर्क डन होगा उसे हम बोलते हैं सर इलेक्ट्रिक पोटेंशियल बोलते हैं। तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल कैसे बुलाएंगे, the work done to bring unit positive charge, the amount of work done to bring unit charge from infinity to a point, to that point is called electric potential. तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल समझ में आ गया क्या होता है कि आपका होता है इन्फिनिटी से एक पॉइंट पर ले जाना के यूनिट चार्ज में जो आपका वर्क डन, आपका वर्क खपत होता है, ठीक है, उसे हम बोलते हैं वर्क डन लगता है, उसे हम क्या कहते हैं, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल कहते हैं। अब आता है electric potential difference. Potential difference किसको बोलेंगे, the difference between Two electric potential is called potential difference. दो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल के डिफरेंस को हम बोलते हैं पोटेंशियल डिफरेंस, या बोल सकते हैं सर कि एक unit, the amount of work done to bring a unit positive charge from one point to another point. एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट में एक यूनिट कूलम चार्ज को, एक यूनिट चार्ज को ले जाने में जितना वर्क डन लगता है sir, amount of work done लगता है, उसी को तो हम क्या बोलते हैं, पोटेंशियल डिफरेंस बोलते हैं। तो ये आपको दोनों पॉइंट क्लियरली समझ में आया होगा। तो यहाँ पे आपका जो पोटेंशियल, मानो कि ए से बी तक ले जाने में आपका कितना आपका, तो ये क्या हो जाएगा, वी ए बी। तो वी ए बी बराबर क्या हो जाएगा, V B minus V A, V B minus V A. Means कि ये वी बी क्या हो गया, एक पोटेंशियल आपका इलेक्ट्रिक पोटेंशियल हो गया और वी ए दूसरा इलेक्ट्रिक पोटेंशियल हो गया। दो पोटेंशियल डिफरेंस के बीच में जो आया उसी को क्या बोलते हैं, पोटेंशियल डिफरेंस बोलते हैं सर, वी ए बी, इसको बोलते हैं भी, उसको सिंपली क्या बोलेंगे, भी। पोटेंशियल डिफरेंस को आप किससे डिनोट करते हैं, भी से। तो we define the electric potential difference between two point in an electric circuit carrying some current as the work done to move a unit charge from one point to other. तो क्या होगा, the amount of work done to move a unit positive charge from one point to other point. एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट में एक यूनिट पॉजिटिव चार्ज को मूव कराने में जितना वर्क डन लगता है सर, तो उसी को तो हम क्या बोलते हैं, पोटेंशियल डिफरेंस कहते हैं। Potential difference between two points. Means कि आप डिफाइन करने चाहो तो वी ए बी, दो पॉइंट के बीच डिफरेंस क्या हो जाएगा, V B minus V A. Means कि electric potential at point B minus आपका electric potential at point A, ये दोनों का डिफरेंस क्या हो जाएगा, वी ए बी हो जाएगा सर। अब आपका जो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, जो आपका जो potential difference between two point is equal to क्या हो जाएगा, वर्क डन बाय चार्ज। क्या हो जाएगा आपका फॉर्मूला, तो आपका हो जाएगा potential difference between two point, two point के बीच क्या हो जाएगा, वर्क डन बाय चार्ज, आपको याद रखना है। मीन्स कि यहाँ पे आप कह सकते हो भी आपको पोटेंशियल डिफरेंस किससे डिनोट कर रहे हैं, भी से। वर्क डन को किससे कर रहे हैं, डब्ल्यू से। चार्ज को किससे डिनोट कर रहे हैं, क्यू से। तो भी is equal to हो जाएगा sir W by Q. Means कि पोटेंशियल डिफरेंस को is equal to work done by charge, क्या हो जाएगा, वर्क डन बाय चार्ज हो जाएगा सर। अब आता है S I unit of potential difference. आपका जो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस का एस आई यूनिट क्या होता है सर, वोल्ट होता है, उसको भी से डिनोट करते हैं। Named after Alessandro Volta, Volta ji ने आपका पोटेंशियल डिफरेंस का खोज किए थे, उन्हीं का नाम से वोल्ट पड़ गया। कब, 1745 से 1827 ईस्वी के बीच में। ये क्या थे, इटालियन फिजिस्ट थे या साइकिशिस्ट थे, ठीक है। वन वोल्ट आप कैसे डिफाइन करोगे, द देखिए one joule of work done to move a one coulomb of charge from one point to another point, then the potential difference is said to be one volt. तो वन वोल्ट आप डिफाइन कैसे करोगे, समझ में आ गया।
वन वोल्ट, समझ में आ गया? तो यहाँ से आप डिफाइन कि एक जो एक वोल्ट को ऐसे हम डिफाइन करेंगे कि दो पॉइंट, या बोल सकते हो कि वन जूल वर्क डन, ठीक है, एक कूलम चार्ज को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट ले जाने में एक जूल वर्क डन हुआ लगा, तो उसी को तो हम क्या बोल रहे हैं, वन वोल्ट बोल रहे हैं sir, one volt potential difference बोल रहे हैं। मीन्स कि यहाँ से आप क्या पढ़े थे, V is equal to क्या पढ़े थे, डब्ल्यू बाई क्यू। तो यहाँ से वन वोल्ट बराबर हो जाएगा सर वन वोल्ट, वोल्ट को भी से डिनोट करते हैं ना, और डब्ल्यू को, डब्ल्यू का वर्क डन का एसआई यूनिट जूल होता है, तो वन जूल बाय कूलम का एसआई यूनिट क्या होता है, सॉरी चार्ज का कूलम, तो वन कूलम। यही क्या है आपका वन वोल्ट का डिफिनेशन है सर। तो one volt is the potential difference between two point in a current carrying conductor when one joule of work is done to move a charge of one coulomb from one point to the other point. कि जब when one joule of work is done to move a one coulomb of charge from one point to another point is said to be one volt of potential difference. One volt is said to be one volt. और डिफाइन कैसे करेंगे, one volt is equal to one joule by one coulomb, क्योंकि वर्क डन का ऐसा यूनिट क्या होता है, जूल होता है। तो क्या लिख सकते हैं, one volt, one volt is equal to one joule per coulomb. One volt is equal to क्या लिख सकते हैं, one joule per coulomb, one joule per coulomb, ठीक है, ये लिख सकते हैं। आप सर वोल्ट मीटर डिफरेंस को कैसे, किस इंस्ट्रूमेंट से, किस अंतर से मेजर करते हैं, तो वोल्ट मीटर को सर हम लोग आप वोल्ट मीटर से मेजर करते हैं। पोटेंशियल डिफरेंस को, पोटेंशियल डिफरेंस का दूसरा नाम वो है सर वोल्टेज। क्या नाम है सर, वोल्टेज। पोटेंशियल डिफरेंस का दूसरा नाम क्या हो सकता है, वोल्टेज हो सकता है सर। तो वोल्टेज या पोटेंशियल डिफरेंस को इंस्ट्रूमेंट, जिस instrument, the instrument use to measure potential difference is called voltmeter. इसको क्या बोलते हैं हम लोग, वोल्ट मीटर कहते हैं सर। वोल्ट मीटर को हमेशा पैरेलल में जोड़ा जाता है sir. Voltmeter is always connected in parallel across the point. Point के एक से जो potential difference, which is the potential difference is to be measured, जिसकी पोटेंशियल डिफरेंस, जिसका, जिस आपका, जिस सप्ताह, जिस, ठीक है, जिसका आपका, जिसका मैं आपका पोटेंशियल डिफरेंस मेजर करना है, उसको क्या करो, उसके कनेक्टेड पैरेलल कनेक्ट कर दो, तो ये आपको क्या दे देगा, पोटेंशियल डिफरेंस उसके अक्रॉस आपका दे देगा सर, ठीक है। तो आपका वोल्ट मीटर, वोल्ट मीटर से क्या मेजर करते हैं, वोल्टेज या पोटेंशियल डिफरेंस, उसको किससे कनेक्टेड रहता है, पैरेलल में। क्यों कनेक्टेड होता है पैरेलल में, क्योंकि ये हाई रेजिस्टेंस वायर से बना होता है, उसका रेजिस्टेंस जो होता है हाई होता है, क्योंकि volt meter has high resistance, ठीक है, इसलिए उसको पैरेलल में। ए मीटर को किससे मेजर कर रहे थे, वो कनेक्टेड सीरीज में कर रहे थे। क्या मेजर कर रहा था, करंट। तो वोल्ट मीटर क्या कर रहा है, आपका पोटेंशियल डिफरेंस किधर कनेक्ट कर रहे हैं, पैरेलल में। थोड़ी देर में आप जानेंगे कि पैरेलल और, और, और आपका सीरीज क्या होता है सर्किट, वो सब जानेंगे। मानो कि एक यहाँ पे बल्ब है सर, ठीक है, एक सर्किट बना देते हैं। ये बल्ब है, यहाँ पे ये बैटरी हो गया, ये आपका स्विच हो गया, ये आपका एम मीटर हो गया, ठीक। और वोल्ट मीटर को हम इसका पैरेलल बोले थे ना, ये वोल्ट मीटर हो गया। तो वोल्ट मीटर कैसे पहचानिएगा सर? आपका गोल बना दो, गोल बना दो और ऐसे आप डैश दे दो तो ये क्या होगा, वोल्ट मीटर होगा, प्लस माइनस लगा दो। तो वोल्ट मीटर हम लोग किसमें मेजर करते हैं, पैरेलल में। देखो बल्ब के एंड में इसके पैरेलल में है, है ना, तो इसको हम बोलते हैं क्या, आपको पैरेलल में कनेक्टेड है। और एम मीटर आपको क्या है, आपका सीरीज में कनेक्टेड है, किसका, बल्ब का। तो यहाँ से जैसे आप स्विच ऑन करोगे, करंट का रीडिंग, आपका करंट का रीडिंग भी पता कर लोगे कि बल्ब में कितना करंट फ्लो कर रहा है और कितना वोल्टेज वो खा रहा है, ये भी आप पता कर सकते हो बल्ब के अक्रॉस। ठीक है, ये क्या है, बैटरी प्लस माइनस। तो ये आपको समझ में आ गया। तो इस तरह आपका ये एक आपका इलेक्ट्रिक सर्किट डायग्राम है। अब आता है क्या क्वेश्चन आता है, क्वेश्चंस करेंगे। तो यहाँ से आप देखो V is equal to क्या होता है, W by Q. V equal to क्या होता है, W by Q होता है सर। तो यहाँ से आपका कोई दो, जैसे मानो कि वोल्ट, वोल्टेज और आपका वर्क डन दे दिया, चार्ज पूछ लेगा, या आपका वर्क डन और कोई चार्ज दे दिया, वोल्टेज पूछ लेगा कि आपका पोटेंशियल डिफरेंस क्या होगा, या मानो कि आपका क्या, आपका वोल्टेज पोटेंशियल डिफरेंस और चार्ज दे दिया, वर्क डन निकालने बोल देगा, वोल्टेज और वर्क डन दे देगा, चार्ज निकालने बोल देगा, कोई दो चीज दे दिया, तीसरा निकालने पूछ लेगा। ठीक है, अब आता है क्वेश्चंस टू, आपके एग्जाम्पल्स दिया हुआ है कि how much work is done in moving a charge of two coulomb across two points having potential difference twelve volt. कि 12 वोल्ट पोटेंशियल डिफरेंस दिया हुआ है 2 पॉइंट के अक्रॉस, ठीक है, तो कितना चार्ज फ्लो कर रहा है, 2 कूलम चार्ज फ्लो कर रहा है, तो आपका वर्क डन कितना होगा। तो वर्क डन हमको निकालना है, जो निकालना है उसको लिख दीजिए। आपका चार्ज कितना है, क्यू आपका 2 कूलम है सर। आपका वोल्टेज कितना है, वोल्टेज को बी से डिनोट करते हैं, कितना है, 12 वोल्ट है जो जो दिया हुआ है। आप क्या जानते हैं sir, potential difference is equal to W by Q जानते हैं, ये फॉर्मूला जानते हैं ना। तो यहाँ पे जो W निकालने बोला है, W is equal to क्या हो जाएगा, Q इधर चला जाएगा, V into Q हो जाएगा। V कितना है सर, 12 है, और आपका चार्ज कितना है सर, 2 है, कितना आ जाएगा 20, ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर आपका जूल आ गया। तो आपकी क्या वर्क डन कितना होगा सर, ट्वेल्व ट्वेंटी फोर जूल हो जाएगा। तो ये आपका आंसर बन गया। तो ये आप बहुत इजी से बना सकते हो ना। अब आगे चलते हैं कि name a device that help to maintain potential difference across a conductor. कोई भी कंडक्टर में पोटेंशियल डिफरेंस मेंटेन करने के लिए कौन डिवाइस का यूज करते हैं, तो बैटरी, बैटरी या Cell is battery और cell a device that helps to maintain a potential difference across a conductor. क्या लगाते हैं? बैटरी लगा देते हैं sir. What is meant by saying that the potential difference between two point is one volt? क्या व्हाट आप वन वोल्ट मतलब क्या जानते हैं उसका डिफाइन करना। तो the amount of work done is one joule, one joule of amount, one joule of work done to move one coulomb charge from one point to another is said to be one volt. उसका मतलब क्या होता है? वन वोल्ट। तो one volt is equal to क्या लिख सकेंगे? वन जूल बाय वन कूलम। ये आपको लिखना बहुत जरूरी है। अब होता है कि नेक्स्ट क्वेश्चन कि how much energy is given to each coulomb of charge passing through a six volt battery. कितना एनर्जी हमको देना, एनर्जी मतलब वर्क डन ही है, कितना वर्क डन लगेगा या एनर्जी देना होगा ईच कूलम ऑफ चार्ज, एक कूलम चार्ज में एक सिक्स वोल्ट बैटरी से पास करवा रहे हैं तो कितना वर्क डन लगेगा। ठीक है, तो क्या होता है सर, क्या दिया हुआ है, चार्ज आपको दिया हुआ है वन कूलम, वन कूलम दिया हुआ है आपका battery potential difference V equal to six volt battery दिया हुआ है सर, सिक्स वोल्ट बैटरी दिया हुआ है। क्या निकालने बोला है? Work done, W is equal to क्या है, वो है एनर्जी। तो V is equal to क्या होता है सर, W बाई क्यू होता है। तो W is equal to क्या हो जाएगा सर, वी क्यू। क्या हो जाएगा सर, वी क्यू हो जाएगा। वी कितना है सर, सिक्स है, और आपका चार्ज कितना है सर, वन है। क्या हो जाएगा, सिक्स जूल आपका हो जाएगा सर। तो एक कूलम चार्ज में जब सिक्स वोल्ट बैटरी से पास करवा रहे हैं तो कितना एनर्जी हमको देना पड़ेगा, सिक्स जूल एनर्जी सप्लाई करना होगा सर। कितना, सिक्स जूल करना होगा। तो आपको समझ में आ गया, तो ये बहुत ईजी था। अब आता है सर्किट डायग्राम। तो सर्किट डायग्राम जैसे अभी अभी बल्ब, तो बल्ब तो हम नहीं बना सकते हैं, आप जैसे रेजिस्टेंस आ गया तो रेजिस्टेंस नहीं बना सकते हैं, वेरिएबल रेजिस्टेंस आ गया उसका नहीं बना सकते हैं, स्विच। तो सर्किट डायग्राम बनाने के लिए हम सिंबल यूज करेंगे। सेल और बैटरी का सिंबल होता है, प्लग की का होता है, इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट का होता है, कनेक्टिंग वायर का होता है, ठीक है, एम मीटर का होता है, वोल्ट मीटर का होता है। ये सब हम सारा चीज़ का क्या देखेंगे, सिंबल देखेंगे। तो circuit diagram, we know that electric circuit as shown in figure 12.1। 12.1 में हम देखे थे अभी इलेक्ट्रिक सर्किट डायग्राम। तो कंप्राइजेज ए सेल और बैटरी, एक सेल और बैटरी, प्लग की मतलब स्विच था, इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट मतलब इलेक्ट्रिक बल्ब था, एंड कनेक्टिंग वायर से। तो it is obtained, obtain convenient to draw a systematic diagram. Circuit diagram किसको बोलेंगे, ये एक कन्वीनियंट है कि सिस्टमेटिक डायग्राम को क्या करे, डायग्राम को ड्रॉ कर दे, in which different component of the circuit are represented by the symbol conveniently used.
क्या कि जो सर्किट में कंपोनेंट यूज किया हुआ है उसको क्या सिंबल को कन्वेंटली हम लोग यूज करके हम एक सिस्टमेटिक डायग्राम ड्रॉ कर दे सर्किट डायग्राम का, तो सर्किट का, तो उसे तो हम बोलते हैं सर्किट डायग्राम। तो diagram in which convenient to draw a systematic diagram by using the by using symbol of electric component, by using symbol of electric component, ठीक है। तो conventional symbols use to represent some of the most commonly use electric component. कुछ इलेक्ट्रिक कंपोनेंट के आपके सिंबल्स दिए हुए हैं, तो ये आपको, आपको देख लेना है, ठीक है। सिंबल्स जो होता है, सिंबल ऑफ सम, जो यहाँ पे कंपोनेंट है यहाँ पे सिंबल्स है। इलेक्ट्रिक सेल, इलेक्ट्रिक सेल में क्या करना है, एक बड़ा पूंछ, एक लाइन और एक छोटा लाइन देना है, और ऐसे बड़ा वाला जो होगा इसको बोलते हैं प्लस से पॉजिटिव टर्मिनल बोलेंगे, और छोटा वाला जो है उसको हम बोलते हैं नेगेटिव टर्मिनल, ठीक है। अब आता है बैटरी और कॉम्बिनेशन ऑफ सेल। तो बैटरी किसको बोलेंगे, तीन चार सेल एक ही में आ जाए, एक से ज्यादा सेल एक ही में आ जाए, तो ए प्लस होगा ए माइनस होगा, तो ए माइनस इधर लग जाएगा, तो ए प्लस ए माइनस। तो इस तरह से आप बैटरी को रिप्रेजेंट कर सकते हो, सिंबल इसका ये होता है। प्लग की को स्विच बोलते हैं। जब स्विच ओपन हो तो क्या करो, एक ऐसा सिंबल दे दो, तो ये क्या, ये ओपन है, या और आप इस तरह भी दे सकते हो, तो ये ओपन है, ठीक। दूसरा प्लग की और स्विच क्लोज, जब स्विच क्लोज्ड हो, ठीक है, प्लग की या स्विच क्या हो, क्लोज्ड हो, तो एक सिंबल क्या करो, ऐसे आपको दे दो कॉमन ब्रैकेट, ठीक है, स्मॉल ब्रैकेट पे क्या कर दो, बिंदु लगा दो, ये क्या हो जाएगा आपका क्लोज स्विच हो जाएगा या क्लोज प्लग की हो जाएगा। और दूसरा क्या करो, ऐसे है यहाँ पे वायर ऐसे कनेक्ट कर दो, ये क्या हो गया आपका क्लोज स्विच हो गया। इस तरह से डिनोट कर देंगे। वायर ज्वाइंट कहीं पे है तो इस तरह पे आपको लगा दो, इस तरह पे, तो ये क्या हो जाएगा, वायर ज्वाइंट का आपका सिंबल है। वायर क्रॉसिंग विदाउट ज्वाइनिंग, जब अगर वायर विदाउट क्रॉसिंग पास हो रहा है तो ऐसे आप सिंबल लगा दो। ये मतलब क्या है कि ये आपका इंटरसेक्ट नहीं कर रहा है, ये ज्वाइंट नहीं है, क्या हो रहा है, वो क्रॉस कर रहा है विदाउट ज्वाइनिंग, ठीक है। इसका मतलब इलेक्ट्रिक बल्ब का, इलेक्ट्रिक बल्ब का सिंबल ये बल्ब की तरह होता है, इस तरह से कर सकते हो। रजिस्टर ऑफ रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस का कैसा होता है, आप टेढ़ा मेढ़ा इस तरह बना दो, ये क्या रेजिस्टेंस है। वेरिएबल रेजिस्टेंस और रियोस्टेट, रियोस्टेट क्या होता है, the variable resistance is called rheostat. तो रियोस्टेट को क्या बोलो, रेजिस्टेंस बना दो और एक एरो लगा दो, तो क्या हो जाएगा वेरिएबल रेजिस्टेंस। या आप इस तरह रेजिस्टेंस बनाओ और इस तरह एरो लगा दो, तो ये क्या कहलाएगा, वेरिएबल रेजिस्टेंस या रियोस्टेट बोल सकते हो। एम मीटर, एम मीटर अभी बताए थे ना, गोल लगाओ, ए लगा दो और एक दो पूछ निकाल दो, इसे प्लस माइनस कर दो, ये क्या एम मीटर है। वोल्ट मीटर में क्या करो, गोला बनाओ और भी लगा दो, तो ये क्या हो जाएगा, वोल्ट मीटर हो जाएगा। वोल्ट मीटर किसको मेजर करता है, पोटेंशियल डिफरेंस। एम मीटर किसको मेजर करता है, करंट, इलेक्ट्रिक करंट को। वोल्ट करंट आपका एम मीटर किधर कहने हैं, सीरीज में कनेक्शन होता है क्योंकि इसका लो रेजिस्टेंस होता है एम मीटर का। वोल्ट मीटर आपका पैरेलल में कनेक्शन होता है, जिस यूनिट को हमको मेजर करना है, जहां पे पोटेंशियल डिफरेंस मेजर करना है उसका पैरेलल लगा दो। और वोल्ट मीटर क्यों पैरेलल कनेक्टेड होता है, क्योंकि इसका हाई रेजिस्टेंस होते हैं। अब आता है sir Ohm's law. Ohm's law क्या बोले थे, पोटेंशियल डिफरेंस और करंट के बीच रिलेशनशिप दिए थे, ठीक है। तो is there a relationship between potential difference across a conductor and the current through it. Current और पोटेंशियल डिफरेंस के बीच में वो क्या दिए थे, एक रिलेशन दिए थे। Let us explore with an activity. ये क्या एक्टिविटी से हम सीखेंगे। तो setup as shown in figure, setup a circuit as shown in figure 12.2 consisting of nichrome wire X Y. X Y जो है आपका नाइक्रोम वायर है ऑफ लेंथ से 0.5 मीटर, कितना है 0.5 मीटर है। एक्स वाई का लेंथ जो है 0.5 मीटर है। एंड एम मीटर, एक एम मीटर ले लो और क्या करो, a volt meter and 4 cell battery. एक वोल्ट मीटर लो, फ-, फ-, चार गो सेल आपका कितना 1.5 वोल्ट का, 1.5 वोल्ट का जैसे कनेक्टेड है वैसे कनेक्टेड कर दो आप ईच, ठीक है। Nichrome is an alloy of nickel and chromium and manganese and iron metal. जो नाइक्रोम आपका किसका किसका एलॉय है, मेनली निकल एंड क्रोमियम कहते हैं, उसमें मैंगनीज और आयरन मेटल मिला हुआ रहता है, किसमें, नाइक्रोम में। अब आता है क्या कि first we use only one cell. जो आपका ये आपका जो है क्या चार सेल इस तरह है ना, तो पहले आप क्या करो कि first use only one cell as the source in the circuit, note the reading of the ammeter I of for the current and reading of voltmeter V for the potential difference across, across the nichrome wire X Y in the circuit. Tabulate them in the table given. जो टेबलेट आपको देखो यहाँ पे number of cells used in circuit, एक दो चार सेल लिए हुए, एक सेल दो सेल तीन सेल चार सेल। पहले पहले एक सेल को यूज करेंगे, फिर दूसरा में दो सेल यूज करेंगे, तीसरा में तीन सेल यूज करेंगे, चौथा में चार सेल। तो करंट का रीडिंग यहाँ पे लिखेंगे एम्पियर में कितना एम्पियर आ रहा है वो एक सेल जब यूज करेंगे, दो सेल यूज करेंगे। फिर पोटेंशियल डिफरेंस सिमिलरली वोल्ट में उसी तरह मेजर करके लिखेंगे और वी आई निकालेंगे। क्या निकालेंगे, वी बाय आई निकालेंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट कनेक्ट टू सेल्स, उसी तरह टू, आप देखो यहाँ पे क्या हुआ है, एक आपका सेटअप जैसे किया गया वैसे सेटअप कर देना है। यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस जिस तरह लगाया गया उस तरह लगाना है, ठीक। यहाँ से करंट फ्लो होगा और यहाँ से नाइक्रोम वायर एक्स वाई कितना 0.5 मीटर का आपका नाइक्रोम वायर का रेजिस्टेंस है, उसका रेजिस्टेंस कितना है, आर है, क्या है, आर है, ठीक है। तो ये आपका पोटेंशियल डिफरेंस यहाँ पे लगा दिए, इसी का पोटेंशियल डिफरेंस मेजर करना है ना, और यहाँ पे करंट मेजर एम मीटर में करंट आपका एम्पियर मेजर होगा। यहाँ पे स्विच आपका क्लोज्ड है, स्विच आपका क्या है, क्लोज्ड है। आप क्या हुआ कि पहले हमको क्या करना है, एक सेल को यूज करेंगे, ठीक, एक सेल को जैसे कनेक्ट कर दिए, एक सेल को यूज कर लिए, आपको देखो इलेक्ट्रिक सर्किट कंप्लीट हो गया। मानो कि आपका जो एक करंट में आपका जो रीडिंग आया फाइव एम्पियर आया, और वोल्टेज जो आया कितना आया आपका, वोल्टेज कितना है आपका, वोल्टेज फिक्स है, कितना आएगा, डेढ़ वोल्ट आएगा, क्योंकि मानो डेढ़ वोल्ट है या मानो दस वोल्ट है, ठीक है, डेढ़ वोल्ट है तो इसी को हम मान लेते हैं डेढ़ वोल्ट है, डेढ़ वोल्ट है। करंट मान लो जीरो पॉइंट फाइव एम्पियर आया, ठीक, करंट आप ये वोल्टेज कितना है, डेढ़ वोल्ट है। आप देखो ये वोल्टेज कितना, डेढ़ वोल्ट रीडिंग किया, ठीक। फिर दूसरा आप क्या बोले कि इसको हटाए, आप क्या दो सेल ले लिए, दो सेल का कनेक्शन कर दिए, मीन्स की भी, भी दो सेल का, मानो कि करंट कितना वन आ गया और आपका जो वोल्टेज, वोल्टेज कितना हो जाएगा, तीन हो गया, ठीक, कितना हो गया, तीन वोल्ट आ गया, रीडिंग बता रहे। फिर आप क्या किए, एक ई भी हटा के दिए, एक कनेक्शन हटा दिए, रिमूव कर दिए। आप कहाँ पे कनेक्शन कर दिए, ये तीन को, तीन सेल को कनेक्ट कर दिए, ठीक है, तीन सेल को साथ में ले लिए। अब क्या होगा, तीन सेल को ले लिए तो आपका जो करंट हो गया सर, करंट 1.5 हो जाएगा, ड्रॉ कितना 1.5 एम्पियर ड्रॉ हुआ। एमीटर में जब देखें तो डेढ़ एम्पियर शो कर रहा था। वोल्टेज कितना शो कर रहा था सर, वोल्टेज आपका 4.5 कर रहा था, ठीक है। आप सर चौथा नंबर में, जब चार नंबर में हम देखें तो चार में एक चार को कनेक्शन को हटा दिए, वायर को आप क्या कर दिए, चारों बैटरी को साथ में लेके कनेक्ट कर दिए। ये कंप्लीट सर्किट हो गया, करंट फ्लो कर रहा है, तो आपका वोल्टेज कितना हो गया, वोल्टेज आपका हो गया सर सिक्स, आपका कितना हो गया सिक्स वोल्ट, डेढ़ वोल्ट, डेढ़ वोल्ट, डेढ़ वोल्ट, डेढ़, वन पॉइंट फाइव को चार बार से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका सिक्स वोल्ट आ गया। तो ये रीडिंग आपका वोल्टेज जो शो करने लगा, वोल्ट मीटर कितना सिक्स वोल्ट करने लगा जब चार बैटरी को यूज किए। और करंट कितना मेजर करने लगा सर, आपका टू एम्पियर करने लगा, ठीक है। जब आप we by आई निकालोगे तो वन पॉइंट फाइव डिवाइड क्या करोगे जीरो पॉइंट फाइव, पहला केस में क्या आ जाएगा, थ्री आएगा, क्या आया, थ्री आया। दूसरा को करोगे तो थ्री बाई वन क्या आ गया, थ्री आ जाएगा। फिर अगर तीसरा नंबर वाला को करोगे तो क्या फोर पॉइंट फाइव बाई डेढ़ कितना आएगा आपका, तीन आएगा। इसको भी आप सिक्स बाई टू करोगे तो क्या थ्री आया। तो आप क्या देखिए V by I volt per ampere जो आया वो आपका क्या constant three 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 ampere three आया, थ्री मतलब कांस्टेंट आया। We by आई जब निकाले तो क्या आया, कांस्टेंट आया। तो repeat the above steps using three cells and four cells in the circuit separately, जैसे बोला आप calculate the ratio of V by I, तो we by आई का हम निकाले तो क्या कांस्टेंट आया। तो यही बोला कि जब रेशियो हम लेंगे तो क्या होगा, कांस्टेंट होगा, the ratio of voltage and current is constant, ठीक है। तो आप प्लॉट आप क्या करो, ग्राफ इसका ड्रॉ करो। क्या करो, ग्राफ इसका ड्रॉ करो। तो ग्राफ जब ड्रॉ कीजिएगा सर, इसका देखना ड्रॉ करके आप पोटेंशियल डिफरेंस और करंट क्या करना, इसमें जो वाई एक्सिस में आप क्या ले लेना, पोटेंशियल डिफरेंस ले लेना। क्या ले लेना, पोटेंशियल डिफरेंस ले लेना। और जो आपका हॉरिजॉन्टल वाला में जो है एक्स एक्सिस में आप क्या ले लेना, करंट ले लेना सर, करंट ले लेना। क्या ले लेना, करंट ले लेना। आप जब दोनों का ग्राफ निकालो क्या आएगा, स्ट्रेट आएगा। क्या आएगा, स्ट्रेट आएगा, जो ओरिजिन से पास करेगा सर। जो स्ट्रेट होगा इसका ग्राफ, जो we and I का ग्राफ जो होगा, नेचर होगा, वो स्ट्रेट लाइन होगा और वो कहाँ से पास करेगा, ओरिजिन से पास करेगा सर। तो V I graph of a nichrome wire ये स्ट्रेट लाइन प्लॉट कैसा आएगा, स्ट्रेट लाइन आएगा, shows that as the current through a wire increases. जो करंट है आपका वायर में क्या इंक्रीज कर रहा है, जब पोटेंशियल डिफरेंस को आप क्या कर रहे हैं, इंक्रीज कर रहे हैं लीनियरली, तो वो आपका करंट क्या होगा, इंक्रीज करेगा। इसलिए आपका जो, जो आपका क्या आपका वी आई का जो ग्राफ होता है वो स्ट्रेट लाइन होता है सर, ओरिजिन से और पास करता है। तो this is Ohm's law, और ये क्या है, ओम्स लॉ है। तो in this activity you will find that approximately the same value for V and I, V by I, V I का वैल्यू जो होगा क्या होगा, सेम होगा, ईच केस में आपका सेम होगा, अप्रोक्सीमेटली आपका सेम हो जाएगा, ठीक है। Thus the V I graph is straight line, और जो वी आई का ग्राफ जो होगा कैसा होगा, स्ट्रेट लाइन से कहां से पास करेगा sir, passes through origin of the graph, graph के ओरिजिन से पास करेगा, ठीक है। ओरिजिन से पास कर रहा है ना, जहां पे एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस कट कर रहा है वो वहां से पास कर रहा है, उसको क्या बोलते हैं, ओरिजिन बोलते हैं। तो ये ओरिजिन से पास करेगा ग्राफ आपका, ठीक है। तो V I E, V by I is constant ratio, जो we by आई है वो आपका क्या कांस्टेंट रेशियो है सर। तो अठारह सौ सत्ताईस ईस्वी में जर्मन फिजिस्ट, ठीक है, जॉर्ज सिमन ओम आपका सत्रह सौ सतासी से अठारह सौ चौवन के बीच में वो थे बचे, ठीक। तो ये फाउंड क्या किए, आउट the relationship between, ये क्या फाउंड किए, relationship between current I flowing in a metallic wire and potential difference across its terminal. ये क्या रिलेशनशिप दिए किसके किसके बीच, करंट और, करंट और, करंट और पोटेंशियल डिफरेंस के बीच में वो रिलेशनशिप दिए। अक्रॉस the end of क्या होता है, पोटेंशियल डिफरेंस भी across the end of a given metallic wire in a electric circuit is directly proportional to current flowing through it. क्या बोला कि the current flowing in a circuit is directly proportional to the potential difference applied across it. ये आपका क्या होता है, दोनों डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। मीन्स कि आप यहां से बोल सकते हो provided its temperature physical quantity remains same या कांस्टेंट। जब उसका physical quantity other quantity physical quantity और टेम्परेचर को कांस्टेंट रख दे तो पोटेंशियल डिफरेंस जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसका है सर, करंट का, इलेक्ट्रिक करंट का है। तो this is, इसी को क्या बोलते हैं हम, ओम्स लॉ बोलते हैं। तो इन अदर वर्ड हम क्या कर सकते हैं, V directly proportional to I, V क्या कर होता है? डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आई होता है सर। और V by I क्या होता है? इज इक्वल टू कांस्टेंट होता है। क्या रख दिए इसका नाम? आर रख दिए। तो V को जब प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट को हटाते हैं, प्रोपोर्शनलिटी को हटाते हैं तो एक कांस्टेंट लगाते हैं सर आर, और क्या लगाते हैं? आई। तो V is equal to क्या हो गया formula sir? V is equal to आपका क्या हो जाएगा? Current into resistance. Resistance ये क्या सर? प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट बोलते हैं, आर को कांस्टेंट बोलते हैं, या वो इसी का नाम हो गया रेजिस्टेंस हो गया सर, रेजिस्टेंस। तो R is constant for the given metallic wire at a given temperature. Given temperature मतलब कांस्टेंट टेम्परेचर पे, is called resistance. ये आपका आर क्या है? प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट है, और उसी का नाम दूसरा रेजिस्टेंस है सर। तो it is the property of a conductor to resistate resist the flow of charge through it. Sir ये आपका रेजिस्टेंस क्या है? एक कंडक्टर का प्रॉपर्टी है सर, कोई कंडक्टर का प्रॉपर्टी है, वो क्या करता है? चार्ज को फ्लो करने का ये क्या करता है? रेजिस्ट करता है, स्टॉप करता है, रोकता है। अगर उसमें कंडक्टर में चार्ज फ्लो कर रहा है तो वो इस एक प्रॉपर्टी होता है कंडक्टर का जो चार्ज के फ्लो को क्या करता है? रोकता है, रेजिस्ट करता है, कंसिस्ट करता है, ठीक है। तो उसे रोकता है तो उसी को हम बोलते हैं resistance. The property of a conductor to resist the flow of charge through conductor is called, is called resistance. तो रेजिस्टेंस का डेफिनेशन समझ में आ गया। तो it's S I unit sir, resistance का एस आई यूनिट होता है ओम। ओम को हम इस तरह भी डिनोट कर सकते हैं सर, ओम को इस तरह से डिनोट करते हैं, ठीक, इस तरह से आप ओम को डिनोट करते हैं। तो अकॉर्डिंग टू ओम्स लॉ क्या होता है? V is equal to I R. क्या होता है? Potential difference is equal to current into resistance, current into resistance. तो आर को हम रेजिस्टेंस बराबर क्या लिख सकते हैं? V by I लिख सकते हैं सर। यही तो कांस्टेंट था, अभी देखे थे हम, अभी एक एक्सपेरिमेंट किए थे, V by I क्या आया था? कांस्टेंट आया था, और वो कांस्टेंट का नाम क्या हो गया सर? रेजिस्टेंस हो गया। If the potential difference across the two end of a conductor is 1 volt and the current through it is 1 ampere, the resistance of the conductor is 1 ohm. आप कोई पूछेगा कि डिफाइन 1 ओम और डिफाइन यूनिट ऑफ रेजिस्टेंस, तो अगर पोटेंशियल डिफरेंस कंडक्टर के टू एंड में कितना 1 वोल्ट हो और करंट उससे कितना फ्लो कर रहा है, 1 एम्पियर फ्लो कर रहा है, तो उस रेजिस्टेंस के कंडक्टर को कितना बोलेंगे? 1 ओम बोलेंगे sir, 1 ohm. If the potential difference across the two end of a conductor is 1 volt and current through it is 1 ampere, then the resistance of the conductor is said to be 1 ohm. इसको क्या बोलेंगे? 1 ओम बोलेंगे सर। तो 1 ओम को हम लिख सकते हैं 1 वोल्ट बाय 1 एम्पियर, और दूसरा में हम अगर लिखने चले तो 1 ohm, 1 ohm is equal to 1 volt by 1 ampere. ये डेफिनेशन के बाद जरूर लिखिएगा सर, और ये जरूर लिखिएगा। आपका रेजिस्टेंस क्या है? आपका एक प्रॉपर्टी होता है, the property of conductor to resist the flow of charge through it, ठीक है, जो चार्ज फ्लो कर रहा है किसके, उसको रेजिस्ट कर दे, ठीक है, तो उसे हम क्या बोलते हैं, रेजिस्टेंस बोलते हैं। रेजिस्टेंस का डिफिनेशन समझ में आ गया, उसका ऐसा यूनिट समझ में आ गया, ओम होता है। रेजिस्टेंस को कैसे डिनोट करते हैं, कैपिटल आर से करते हैं, ये भी समझ में आ गया, वन ओम हम डिफाइन कर लिए, ठीक है। अब होता है also from equation we get, also from equation we get, I बराबर हम क्या पाएँगे यहाँ से, I is equal to क्या हो जाएगा, we by are हो जाएगा, क्योंकि V is equal to I R. तो आप क्या किए, आर को नीचे ले गए तो क्या हो जाएगा, I is equal to V by R. तो अगर रेजिस्टेंस कांस्टेंट हो जाए सर, आर कांस्टेंट हो जाए, तो आई जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसका हो जाएगा, वोल्टेज का हो जाएगा। मीन्स कि अगर पोटेंशियल डिफरेंस को बढ़ाएँगे तो करंट मेरा बढ़ेगा, अगर पोटेंशियल डिफरेंस को डबल कर दिए तो करंट मेरा क्या हो जाएगा, डबल हो जाएगा। अगर पोटेंशियल डिफरेंस को हाफ कर देंगे सर तो करंट मेरा क्या हो जाएगा, हाफ हो जाएगा, ठीक है, ठीक। अब होता है सर जब वोल्टेज कांस्टेंट हो, वोल्टेज को जब हम कांस्टेंट रख दिए तो मेरा जो करंट है सर, करंट इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगा किसका, इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगा किसका सर, किसका होगा, आपका रेजिस्टेंस का। मीन्स कि अगर रेजिस्टेंस को बढ़ाएँ तो करंट मेरा घटेगा, इनवर्सली प्रोपोर्शनल मतलब एक को बढ़ाएँगे तो दूसरा घटेगा। रेजिस्टेंस को यहाँ पे बढ़ाएँगे तो करंट क्या होगा सर, घटेगा, या रेजिस्टेंस को बढ़ाएँगे तो करंट घटेगा और रेजिस्टेंस को घटाएँगे तो अगर करंट मेरा क्या होगा, बढ़ेगा। मीन्स कि अगर आपको रेजिस्टेंस डबल करते हैं सर तो करंट आपको मेरा हाफ हो जाएगा, और अगर रेजिस्टेंस को हम डबल करते हैं तो मेरा करंट हाफ हो जाएगा, और रेजिस्टेंस को हाफ करते हैं तो करंट मेरा क्या हो जाएगा सर, डबल हो जाएगा। रेजिस्टेंस को ट्रिपल कर देते हैं तो वन बाय थ्री टाइम से मेरा क्या करंट घट जाएगा, थ्री टाइम्स से अब मेरा करंट क्या हो जाएगा, घट जाएगा। और अब मेरा अगर रेजिस्टेंस को वन थर्ड कर देते हैं सर, वन थर्ड मीन्स की थ्री टाइम्स घटा देते हैं तो करंट मेरा क्या हो जाएगा, थ्री टाइम्स से बढ़ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे इसी तरह भी आप अब रिलेट कर सकते हो, जो रेजिस्टेंस है वोल्टेज का डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है और करंट का इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। इस तरह आप वोल्टेज जो है रेजिस्टेंस और करंट दोनों का डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, दोनों को बढ़ाइएगा तो वोल्टेज आपका दोनों में बढ़ेगा। तो it is obvious from 12.7 that current through a resistor is inversely proportional to resistance. क्या हुआ, करंट मेरा जो है करंट रेजिस्टर्स का इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। जो रेजिस्टेंस में करंट है, कंडक्टर में करंट है, वो रेजिस्टेंस के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। मीन्स कि अगर रेजिस्टेंस को डबल करेंगे करंट हाफ हो जाएगा। In many practical cases it is necessary to increase और decrease the current in an electric circuit. कि प्रैक्टिकल केसेस में अगर आपको प्रैक्टिकल कर रहे हैं तो ये नेसेसरी होता है कि करंट को क्या करना है, बढ़ाना और घटाना है, तो क्या करो, रेजिस्टेंस को बढ़ा और घटाओ। अगर बढ़ा दिए तो आपका क्या हो जाएगा, करंट कम हो जाएगा, और रेजिस्टेंस को अगर घटा दिए तो मेरा क्या हो जाएगा सर, करंट बढ़ जाएगा।
ठीक है, तो a component use to regulate current without changing the voltage source is called variable resistance. जो कंपोनेंट अगर विदाउट वोल्टेज सोर्स को चेंज किए हुए करंट को रेगुलेट करे तो उसी को तो हम क्या बोलते हैं, वेरिएबल रेजिस्टेंस बोलते हैं सर। एक कंपोनेंट रेगुलेट करंट, करंट को क्या करे, चेंज करे, ठीक है, विदाउट चेंजिंग द वोल्टेज, बिना वोल्टेज को चेंज किए हुए, तो ठीक है, वोल्टेज सोर्स को चेंज किए हुए, तो उसको क्या बोलते हैं, वेरिएबल रेजिस्टेंस बोलते हैं, और उसी का नाम है rheostat. In an electric circuit a device called rheostat is used, used to, to change the resistance in the circuit. एक डिवाइस इलेक्ट्रिक सर्किट में एक डिवाइस होता है, उसका नाम क्या है, रियोस्टेट उसको कहते हैं, जो आपका सर्किट में रेजिस्टेंस चेंज करने के लिए यूज होता है सर। रियोस्टेट को हम लोग यूज करते हैं सर। रेजिस्टेंस को मेजर किससे करते हैं, ओम मीटर से हम लोग रेजिस्टेंस को मेजर करते हैं सर। कौन इंस्ट्रूमेंट से रेजिस्टेंस को मेजर करते हैं, ओम मीटर। किस रेजिस्टेंस को, रेजिस्टेंस को अगर मेजर करना है तो इस, किस इंस्ट्रूमेंट से मेजर करते हैं, ओम मीटर से करते हैं sir. We will now study about electrical resistance of a conductor with the help of following activity. अब हम लोग क्या पढ़ेंगे, इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस पढ़ेंगे सर एक्टिविटी के हेल्प से। तो एक्टिविटी में क्या बोल रहा है कि टेक ए नाइक्रोम वायर, क्या बोल रहा है, बोला है नाइक्रोम वायर लीजिए, एक टॉर्च बल्ब 10 वाट बल्ब लीजिए, टॉर्च बल्ब कितना, 10 वाट का बल्ब होना चाहिए। एम मीटर लो कितना, जो रीडिंग कितना करे, 0 से 5 एम्पियर रेंज तक वो रीडिंग करे। एक प्लग की लो, मतलब स्विच लो, सम कनेक्टिंग वायर लो, ठीक, ले लिए। आप क्या करो कि setup, setup the circuit by connecting 4 dry cells of 1.5 volt each. चार सेल को कनेक्ट करो जिस तरह से कनेक्ट किया गया इन सीरीज, किस तरह सीरीज में, with the ammeter leaving a gap X Y. X Y क्या होना चाहिए, गैप होना चाहिए, यहाँ पे कुछ नहीं आना चाहिए, एक्स वाई के बीच में कुछ नहीं आना चाहिए in this circuit as shown in figure 12.4। तो 12.4 में चार सेल से कर दिए। अब क्या होता है ये इलेक्ट्रिक सर्किट में बोलता है कि कंप्लीट, जैसे आपको एक्स वाई में क्या गैप रख देना है सर, ठीक। आगे आप क्या करना है, complete the circuit by connecting the nichrome wire. आप क्या करो, नाइक्रोम वायर यहाँ पे लगा दो, एक्स वाई के बीच में क्या ले आओ, नाइक्रोम वायर लगा दो। Wire in the gap X Y, X Y के गैप में क्या नाइक्रोम वायर लगा दीजिए सर। प्लग दी की, आप क्या करो, स्विच को, स्विच की को प्लग करो। Note down the ammeter reading, अब एम मीटर का रीडिंग रख लो। Take out the key from the plug, आप क्या करो, प्लग से की निकाल दो, ठीक है, स्विच ऑफ कर दो, मीन्स कि स्विच ऑफ ऑफ कर दो। Not always take out the key from the plug after measuring the current through the circuit. Current को मेजर करने के बाद ही आप निकालना प्लग को या स्विच ऑफ करना, ठीक है। आप क्या बोलता है, no replace the nichrome wire with the torch bulb. आप क्या करो, एक्स वाई के बीच में अब नाइक्रोम वायर को निकाल दो और क्या लगा दो, आप 10 वाट का बल्ब लगा दो।
वहाँ पे लगाने के बाद इन दी सर्किट लगा दो, find the current through it by measuring the reading of the ammeter. आप क्या करो, एमीटर में फिर देखो रीडिंग कितना आया, उसके बाद क्या करो, स्विच ऑफ कर दो। Now repeat the above set of, uh, steps with, with the 10 watt bulb in the gap X Y. अब एक क्या करो, गैप एक्स वाई के साथ भी रिपीट वही करना है सेम। आप क्या बोलता है, are the ammeter reading different for the different component. क्या देखोगे कि डिफरेंट कंपोनेंट का डिफरेंट रीडिंग आ रहा होगा एमीटर में। सपोज करो कि नाइक्रोम वायर अगर 5 एम्पियर शो कर रहा होगा तो आपका 10 वाट बल्ब कितना 10 एम्पियर कर रहा होगा, ठीक है। मीन्स कि दोनों में करंट आपका चेंज होगा। अभी ऐसे ही बता रहे हैं, दोनों में क्या चेंज होगा, ठीक। Connected in the gap X Y, दोनों का क्या होगा, डिफरेंट होगा। डिफरेंट कंपोनेंट का जो करंट है डिफरेंट रीडिंग होगा। What do the above observation indicate, means कि ये ये रहा है कि रेजिस्टेंस जो है दोनों का अलग अलग है। मीन्स कि जिसका रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा उसका करंट क्या हो जाएगा, कम होगा, और जिसका रेजिस्टेंस कम होगा उसका करंट ज़्यादा होगा, ठीक है। You may repeat this activity by keeping any material component in the gap. ये गैप में कोई भी मटेरियल रख के आप क्या रीडिंग ले सकते हो। और observe the ammeter reading in each case, और कोई भी एमीटर में क्या ईच केस में जो जो आप लगा रहे हो एक्स वाई के बीच में जो भी जो भी मटेरियल उसके ऑब्जर्व रीडिंग देखो। एनालाइज दी ऑब्जर्वेशन, और ऑब्जर्वेशन को, ऑब्जर्वेशन को क्या करो, एनालाइज करो। तो आप ये देखोगे कि जिसका रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा उसका करंट वहां पे एम्पियर एमीटर में कम रीडिंग शो कर रहा होगा, ठीक है। और जिसका रेजिस्टेंस कम होगा उसका करंट वहां पे ज्यादा शो कर रहा होगा। अब आता है in this activity we observe that current is different for different component. इस रीडिंग में ऑब्जर्वेशन में हम क्या देखेंगे, करंट जो है डिफरेंट है डिफरेंट कंपोनेंट के लिए। Why do they differ, क्यों डिफर हुआ, क्योंकि रेजिस्टेंस अलग अलग है जी। इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट का डिफरेंट इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट का डिफरेंट आपका क्या रेजिस्टेंस है, इसलिए करंट आपका क्या हो गया, डिफर हो गया sir. Certain component offer an easy path for the flow of electric current while the other resist the flow. कि सर्टेन कंपोनेंट क्या है, ऑफर करता है easy path for the flow of electric current, वो इजीली क्या कराता है, करंट को फ्लो करा देता है। और कुछ जो होते हैं वो फ्लो ऑफ इलेक्ट्रिक करंट को क्या करता है, रेजिस्ट करता है सर। तो we know that motion of electron in an electric circuit constitute an electric current. हम लोग क्या जानते हैं कि इलेक्ट्रॉन जो है, motion of electron, movement of electron, electric circuit में अगर मूवमेंट, इलेक्ट्रॉन मूवमेंट कर रहा है तो वो कंस्टिट्यूट क्या कर रहा है, इलेक्ट्रिक करंट कंस्टिट्यूट कर रहा है। मूवमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉन, अगर इलेक्ट्रिक सर्किट में इलेक्ट्रॉन मूव कर रहा है तो वो क्या इलेक्ट्रिक करंट आपका क्या कंस्टिट्यूट कर रहा है। The electrons however are not completely free to move, free to move within conductor.
कंडक्टर में कंडक्टर में आपका जो इलेक्ट्रॉन है वो कंप्लीटली फ्री मूव नहीं करता है जी। They are restrained by the attraction of atoms among which they move. क्या होता है वहाँ पे रीस्टेंड होता है, वहाँ पे अट्रैक्शन, एटम के बीच में अट्रैक्शन होता है, वो क्या करता है, इलेक्ट्रॉन को जो मूवमेंट हो वो अपोज करता है, उसको मूव करने से रोकता है। Thus motion of electron through a conductor is retarded by its resistance. और ये क्या हो रहा है सर, ये जो हो रहा है रेजिस्टेंस के थ्रू इसको क्या हो रहा है, रिटार्डेड, उसका मोशन को रिटार्ड मतलब डिसलेट कर रहा है, उसका मोशन क्या कर रहा है, रोक रहा है, ठीक है, इसका मोशन को क्या कर रहा है, रोक रहा है सर, अपोज कर रहा है, ठीक है। तो एक component of a given size that offers a low resistance is a good conductor. जिसका, जिसका रेजिस्टेंस लो हो, जिस कंपोनेंट, जिस इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट का गिवन साइज का अगर लो रेजिस्टेंस है तो एक गुड कंडक्टर है सर। और एक conductor having some appreciable resistance is called resistors. और जिसमें एप्रिसिएबल, जैसे नाइक्रोम वायर हो गया, ये सब क्या है, रेजिस्टर्स है सर, क्योंकि इसमें क्या है आपका, आपका क्या है उसमें सम एप्रिसिएबल रेजिस्टेंस है। तो एक component of identical size that offers a higher resistance is a poor conductor. जिस कंपोनेंट में ज़्यादा रेजिस्टेंस होगा, हायर रेजिस्टेंस होगा, उसको हम पुअर कंडक्टर बोलते हैं। Insulator of the same size of a higher resistance, high resistance को इंसुलेटर भी कहते हैं सर। पुअर कंडक्टर को हम इंसुलेटर के नाम से भी जानते हैं। तो ये आपको समझ आ गया। अब आता है factors on which the resistance of, of a conductor depend, कि किस किस फैक्टर पे आपका रेजिस्टेंस डिपेंड करता है सर। रेजिस्टेंस किस पे किस पे डिपेंड करता है, तो रेजिस्टेंस आपका लेंथ के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, जितना ज़्यादा लेंथ होगा उतना ज़्यादा आपका क्या रेजिस्टेंस होगा सर। एरिया का, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन का इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन का इन्वर्सली, रेजिस्टेंस जो है एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन का इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, कि एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन बढ़ेगा तो रेजिस्टेंस मेरा घटेगा। फिर नेचर ऑफ मटेरियल, किस मटेरियल का बना हुआ है, किस सब्सटेंस का बना हुआ है, उस पर रेजिस्टेंस डिपेंड करता है सर। और आपका टेम्परेचर के, कंडक्टर है तो directly proportional to temperature, temperature पे भी डिपेंड करता है रेजिस्टेंस। अब एक्टिविटी से समझ रहे हैं सर। यहाँ पे बोलता है कि कंप्लीट एंड इलेक्ट्रिक सर्किट, आपका एक्टिविटी 12.3 दिख रहा होगा। इसमें क्या बोल रहा है कि complete and electric circuit consisting of cell ammeter nichrome wire of length L से मार्क्ड एल, क्या किया, मार्क्ड एल किया हुआ है, ठीक है। एंड प्लग की as shown in figure 12.5, 12.5 में जैसे शो किया वैसे आपको क्या करना है, आपको लेना है, तो आपको अरेंज कर लेना है, आपको सेटअप कर लेना है। ये आपका बैटरी है, एम मीटर है, करंट इस तरफ से आपका फ्लो कर रहा है। यहाँ पे प्लग की, इसी का नाम क्या है, स्विच है।
फिर ये आपका नाइक्रोम वायर यहाँ पे वायर यहाँ पे लगाना है, ठीक है, जो जो आप चेंज करोगे ये आपको यहाँ पे लगाना है, ठीक। Electric circuit to study the factors on which the resistance of the conducting wire depends. यहाँ पे देखेंगे कि, कि किस किस फैक्टर पे आपका रेजिस्टेंस जो कंडक्टिंग वायर के रेजिस्टेंस डिपेंड करता है इलेक्ट्रिक सर्किट में, वो हम देखेंगे। नो प्लग दी की, की को क्या करो, प्लग करो या स्विच ऑन करो। Note the current in the ammeter, और एमीटर का जो रीडिंग है वो करंट को नोट कर लो। रिप्लेस दी नाइक्रोम वायर, आप क्या करो, नाइक्रोम वायर को रिप्लेस करो by another nichrome wire of same thickness. पहले नाइक्रोम वायर था, वो नाइक्रोम वायर का लेंथ मानो एल था, आप क्या करो nichrome wire of same thickness, दोनों का थिकनेस सेम होना चाहिए, जो पहले का थिकनेस है वही थिकनेस होना चाहिए। मानो कि ए थिकनेस था पहला का, तो दूसरा वाला भी थिकनेस ए होगा, लेकिन इसका लेंथ जो हो जाएगा वो टू एल हो जाएगा। कि लेंथ ले लो टू एल का ले लो, टू एस क्या करो लेंथ जो टू एल ले लो इन फिगर 12.5, ठीक है। आप मार्क टू उसको कर दो, टू मार्क कर दो। आप क्या करो no replace, note the ammeter reading, आप क्या करो एमीटर का रीडिंग देखो। No replace the wire by thicker nichrome wire, आप क्या करो क्या थिकर नाइक्रोम वायर जो 3 नंबर का वायर है वो आप फिक्स कर दो। आप उसमें देखो of the same length L, जो लेंथ क्या होना चाहिए सेम लेंथ एल ही होगा, लेकिन क्रॉस सेक्शन एरिया जो है वो डबल कर दो। क्रॉस सेक्शन एरिया क्या कर दो टू ए, और लेंथ क्या है एल ही है, ठीक। लार्जर क्रॉस सेक्शन एरिया क्या करो डबल कर दो। Again note that current through the circuit, अब क्या करो सर्किट में करंट का रीडिंग देखो, ठीक है, एमीटर में रीडिंग देखो कितना रीडिंग आ रहा है। फिर instead of taking a nichrome wire connect a copper wire, आप क्या करो कनेक्ट कॉपर वायर को कनेक्ट करो मार्क्ड 4, जो 4 प्रो आपका जो 4 नंबर का मार्क्ड किया हुआ उसमें। In the circuit let the wire be the same length और सेम एरिया, क्या सेम लेंथ है और same area of cross section है, as that of the first nichrome wire marked L, जो एल मार्क्ड है एल है, और इसका जो क्या अभी नेचर ऑफ मटेरियल चेंज कर दिया, किसका ले लिया कॉपर का ले लिए, इसका आपका लेंथ एल है एरिया ए ई है। Note the value of the current, current का वैल्यू क्या करो मेजर कर लो। Notice the difference, notice the difference in the current in all cases, सभी केसेस में क्या होगा करंट चेंज होगा, जिसका लेंथ ज्यादा हो गया उसमें करंट क्या हो जाएगा कम हो जाएगा, ठीक है, और जिसमें एरिया डबल हो गया उसमें, जिसमें एरिया बढ़ गया उसमें करंट क्या रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा घट जाएगा। मीन्स करंट घटेगा तो आपका रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा बढ़ जाएगा, और अगर रेजिस्टेंस बढ़ा तो आपका करंट घट जाएगा, ठीक। ये आपको देखना है क्योंकि आई जो है इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू क्या है रेजिस्टेंस है सर, रेजिस्टेंस का इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। तो सब में चारों केस में आपका क्या करंट का जो रीडिंग आएगा अलग आएगा। Does the current depend on the length of the conductor, क्या करंट आपका लेंथ ऑफ the conductor पर डिपेंड कर रहा? हाँ डिपेंड करेगा। कैसे डिपेंड करेगा?
आपका इन्वर्सली प्रोपोर्शनल करेगा सर। अगर लेंथ ज़्यादा हो जाएगा तो करंट आपका कम हो जाएगा, ठीक है। और does current depend on the area of cross section of the wire? Yes, depend कर रहा है। Nature of the material? Yes, depend कर रहा है, ठीक है। तो इट इज ऑब्जर्व that कि ammeter reading decreases to one half when length of wire is doubled. जब एम मीटर किया जो करंट रीडिंग कर रहा है वो डिक्रीज हो जाएगा कितना, वन हाफ हो जाएगा जब लेंथ हम डबल कर रहे हैं तो। अगर लेंथ को डबल कर दिए तो करंट मेरा हाफ हो जाएगा। The ammeter reading is increased when thicker wire of the same material and of the same length is used in the circuit. Ammeter में क्या होगा, करंट का रीडिंग इंक्रीज हो जाएगा जब थिकर वायर का यूज करेंगे, सेम मटेरियल का थिकर वायर ले लेंगे, कि क्रॉस सेक्शन एरिया बढ़ा देंगे, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन बढ़ा देंगे सर, तो ये आपका क्या हो जाएगा, आपका करंट बढ़ जाएगा, ठीक है। ये change in ammeter reading is observe when wire of different material of the same length and same area of cross section is used. Ammeter में भी आपका रीडिंग में क्या होगा, चेंजमेंट दिखेगा, करंट में चेंज दिखेगा जब आप सेम लेंथ और same area of cross section का डिफरेंट वायर आप use, different wire, different material का वायर यूज करोगे तो आपका वहां पे करंट में चेंजमेंट दिखेगा। तो by applying Ohm's law, by applying Ohm's law we observe that resistance of the conductor depend on, ठीक है। ओम्स लॉ को वेरीफाई करते हुए हम आप डिफाइन क्या करते हैं, जो आपका रेजिस्टेंस ऑफ कंडक्टर डिपेंड करेगा सर वो उसके लेंथ पे करेगा, on its length, depend on its length. दूसरा on its area of cross section, तीसरा on its, on the nature of material, और चौथा नहीं दिया हुआ है sir on its temperature. Temperature पे भी डिपेंड करता है, कंडक्टर का टेम्परेचर पे भी डिपेंड करता है। तो precise measurement have shown that resistance of a uniform metallic conductor is, metallic conductor is directly proportional to length. क्या होता है, रेजिस्टेंस जो होता है सर पहला वो directly proportional to length, means की लेंथ को बढ़ाए तो रेजिस्टेंस आपका बढ़ेगा, लेंथ को घटाए तो आपका रेजिस्टेंस घटेगा। इसको इक्वेशन हम वन मान लेंगे सर, यहाँ पे ट्वेल्व पॉइंट एट माना है तो इसको हम वन मान लेते हैं। और दूसरा sir inversely proportional to area of cross section, ये क्रॉस सेक्शन को क्या है ए मान लिए है। तो ये दूसरा क्या होगा सर, रेजिस्टेंस जो है एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन का क्या होगा, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा। आर इनवर्सली प्रोपोर्शनल क्या हो जाएगा, वन बाई ए बोलो, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल वन बाई ए बोलो या इनवर्सली प्रोपोर्शनल ए, लेकिन लिखेंगे वन बाई ए। इसको इक्वेशन आप क्या मान लेते हैं सर टू। इसकी एरिया को बढ़ाओगे तो रेजिस्टेंस घटेगा और एरिया को घटाओगे तो रेजिस्टेंस मेरा क्या होगा, बढ़ेगा सर। तो यहाँ से combining equation one and two we get क्या मिलेगा sir, R directly proportional to L by length by area of cross section हो जाएगा, ठीक है सर। अब यहाँ से आर को जब प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट को हटाएंगे सर, जब आर को प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट हटाएँगे तो आर आपका क्या आएगा, प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट। जैसे आपको प्रोपोर्शनलिटी को हटाए तो आर is equal to क्या हो जाएगा sir, rho, R is equal to rho L by A. R, R rho क्या है सर, आपका प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट है और इसी को बोलते हैं रेजिस्टिविटी। क्या बोलते हैं सर, रेजिस्टिविटी बोलते हैं। तो रो इसको क्या पढ़ते हैं, रो पढ़ते हैं। तो R is equal to formula आप याद रख सकते हो, resistivity into length of the conductor by area of cross section of the conductor. Resistance is equal to rho into L by A. तो where rho is a constant of proportionality is called electrical resistivity of the material of the conductor. इसको क्या बोलेंगे, रेजिस्टिविटी बोलेंगे सर, इलेक्ट्रिकल रेजिस्टिविटी बोलेंगे। इसका एसआई यूनिट जो होता है सर, रेजिस्टिविटी का एसआई यूनिट जो होता है ओम मीटर होता है। एसआई यूनिट ऑफ रेजिस्टिविटी क्या होता है, ओम मीटर होता है। कैसे ड्राइव कीजिएगा सर, देखिए आपका रेजिस्टेंस का क्या होता है, ओम होता है, ठीक है। रो का तो निकालना है, इसका यूनिट निकालना है, इसको मान लेते हैं एक्स। लेंथ का क्या होता है, मीटर होता है सर, और आपका एरिया क्या होता है, मीटर स्क्वायर। तो मीटर स्क्वायर से मीटर कट गया, अब एक्स इक्वल टू क्या आ गया, ओम मीटर हो गया सर। यहाँ से आप जो आपका एसआई यूनिट हो गया रेजिस्टिविटी का क्या हो गया, ओम मीटर। कैसे डिराइव हो गया वो भी देख लिए। तो it is the characteristic property of the material. The characteristic property of the material to oppose the flow of charge of a specific material is known as resistivity. The metal and alloys have very low resistivity in the range of 10 का पावर माइनस एट मीटर टू 10 का power minus six ohm metre. Metal और एलॉयज में जो होता है उसका लो रेजिस्टिविटी होता है सर, जो रेंज कहाँ से कहाँ, 10 का power minus eight ohm metre से लेकर 10 का power minus six ohm metre तक होता है। They are good conductor of electricity. ये जो होते हैं एलॉय और मेटल जो होते हैं वो गुड कंडक्टर, इलेक्ट्रिसिटी के गुड कंडक्टर होते हैं। Insulator like rubber glass have resistivity of order 10 का पावर 12 टू 10 का पावर 17 ओम मीटर तक होता है सर। कहाँ से कहाँ ऑर्डर जाता है, 10 के पावर 12 से लेकर 10 के पावर 17 ओम मीटर तक होता है इंसुलेटर का, रबर ग्लास जैसे इसका रेजिस्टिविटी, ठीक है। Both the resistance and resistivity of material vary with temperature. आपका जो रेजिस्टेंस और टेम्परेचर उस पर भी डिपेंड करता है ना, टेम्परेचर पे रेजिस्टेंस और रेजिस्टिविटी आपके मटेरियल पे वो जो है मटेरियल वो क्या टेम्परेचर के साथ क्या करता है, वेरी करता है। अगर कंडक्टर है सर तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर होगा, और अगर सेमी कंडक्टर है सर तो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर होगा। कौन, रेजिस्टेंस, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। अगर कंडक्टर है तो टेम्परेचर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा रेजिस्टेंस, टेम्परेचर बढ़ेगा तो आपका रेजिस्टेंस बढ़ेगा सर। लेकिन वही आपका सेमी कंडक्टर है, सेमी कंडक्टर किसको बोलते हैं, कि उसका टेम्परेचर हीट दे दे तो एक कंडक्टर दो दोनों तरह के बिहेव करे, इंसुलेटर और आपका कंडक्टर की तरह दोनों तरह बिहेव करे, उसी को तो सेमीकंडक्टर बोलते हैं सर। तो table 12.2.2 reveals that the resistivity of an alloy is generally higher than the its constituent metal. जो आपके एलॉय जो रेजिस्टिविटी ऑफ एलॉय जो होता है उसका हायर वैल्यू होता है, जो मेटल से बना हुआ है उसके रेजिस्टिविटी से आपका जो रेजिस्टिविटी एलॉय को बना है एलॉय का रेजिस्टिविटी ज़्यादा होता है सर। जैसे आपका नाइक्रोम निकल और क्रोमियम का बना है तो निकल और क्रोमियम का रेजिस्टिविटी कम होता है, लेकिन वही आपका नाइक्रोम का रेजिस्टिविटी ज़्यादा होगा सर उसके मटेरियल। तो alloys do not do not oxide readily at higher temperature. Alloy जो है सर वो ऑक्साइड नहीं, ऑक्सीडाइज नहीं करता, बर्न नहीं करता है एट हाई टेम्परेचर पे, ठीक है, इसलिए उसको हम heating effect of electric current में यूज भी करते हैं, ठीक है। एलॉय जो है do not oxidise burn readily at high temperature, high temperature पे भी वो ऑक्सीडाइज नहीं करता है और उसका रेजिस्टिविटी हाई होता है। तो for this reason they are commonly used in electrical heating devices. Electrical heating devices तो पूछ सकता है कि why nichrome and toaster wire is used as electrical heating devices, तो क्या बोलोगे, तो पहला गिव टू रीजंस, तो बोलोगे पहला कि नाइक्रोम हैज हाई रेजिस्टिविटी और दूसरा बोलोगे कि it does not oxide oxidize at high temperature और it does not react with oxygen at very high temperature. At very high temperature में भी वो ऑक्सीजन से कंबाइन नहीं करता है, रिएक्शन नहीं करता है, ठीक है। तो like electric iron, toaster ETC, tungsten is used almost exclusively for filament of electric bulb. Tungsten का जो इलेक्ट्रिक येलो वाला बल्ब आता था ना, उसका फिलामेंट आपका टंगस्टन का बना हुआ रहता था सर, इसलिए बना हुआ रहता था क्योंकि वो एट वेरी हाई टेम्परेचर पे वो आपका ऑक्सीडाइज नहीं करता था, ऑक्सीडेशन, और इसका रेजिस्टिविटी क्या होता है, हाई होता है सर। तो whereas copper and aluminium are generally used for electrical transmission line, जिसका रेजिस्टिविटी लो होता है उसके लिए वो क्या इलेक्ट्रिकल ट्रांसमिशन लाइन में यूज किया जाता है, वायरिंग में यूज होता है सर। अब आता है नेक्स्ट, नेक्स्ट आता है sir electrical resistivity of some substances at 20 degree Celsius. 20 degree Celsius पर इलेक्ट्रिकल रेजिस्टिविटी आपका दिया हुआ है। तो यहाँ से आप बेस्ट कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी क्या होता है सर, सिल्वर होता है। सिल्वर जो है बेस्ट, बेस्ट इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी या electrical good conductor, best conductor of electricity कौन होगा, सिल्वर होगा, क्योंकि इसका रेजिस्टिविटी सबसे कम है। और इंसुलेटर का सबसे ज़्यादा रेजिस्टिविटी होता है सर, आप ये देख सकते हो। आयरन का रेजिस्टिविटी देखो जो है मरकरी से कम होता है, ठीक है। तो अब ये आप देख लिए, ये टेबल आप देख लेना एक बार, याद नहीं करना है, इसे एक बार आपको देख लेना है। कॉन्स्टाटेनियम उसी को नाइक्रोम भी कहते हैं, ठीक है, मैंगनीन, कॉपर, मैंगनीज और नाइक्रोम।
तो you need to not memorise, ये वैल्यू आपको याद नहीं करना, बस इसे आपको दिया हुआ है। आप देखिए कुछ क्वेश्चन दिया हुआ है, how much current will be will an electric bulb drawn from 220 volt source. आपको ये बात होना चाहिए, याद होना चाहिए, जो घर का सप्लाई लाइन होता है और 220 वोल्ट पे काम करता है, 220 वोल्ट पे सब अप्लायंसेज काम करता है। कितना पोटेंशियल डिफरेंस? 220 वोल्टेज पे, ठीक है। तो how much current it will electric will an electric bulb draw from 220 volt source. 220 volt source से कित-, इलेक्ट्रिक बल्ब कितना करंट ड्रॉ करेगा if the resistance of the bulb filament is 1200 ohm. अगर रेजिस्टेंस कितना है बल्ब फिलामेंट का 1200 ओम है, तो how much current will an electric heater coil drawn from 220 volt source if the resistance of the heater coil is 100 ohm. तो पहला क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन, दो क्वेश्चन है। तो कितना करंट, अ, ड्रॉ होगा, कितना वोल्टेज कितना दे दिया हुआ है आपका, पोटेंशियल डिफरेंस 220 वोल्ट दे दिया हुआ है, और आपका क्या, आपका जो रेजिस्टेंस है वो कितना दिया हुआ है सर, आपका 1200 ओम दिया हुआ है, 1200 ओम दिया हुआ है। अब आप करंट का क्या होता है sir, V is equal to according to Ohm's law, V is equal to I R, I तो निकालना है, I is equal to क्या हो जाएगा सर, V by are हो जाएगा। तो V कितना दिया हुआ है 220, 220 दिया हुआ है सर, और आपका रेजिस्टेंस कितना दिया हुआ है 1200 दिया हुआ है। तो दो सौ, ए जीरो से ए जीरो कैंसिल, ग्यारह, अरे एक कितना हो गया ए साठ, तो ग्यारह बाई साठ इसको जब डिवाइड करोगे सर तो कितना आएगा 0.18 एम्पियर आ जाएगा। कितना आ जाएगा 0.18 एम्पियर आएगा सर। दूसरा क्वेश्चन बोल रहा है कि कितना करंट ड्रॉ होगा एक इलेक्ट्रिक हीटर से जब 220 वोल्ट सप्लाई, कितना सोर्स 220 वोल्ट, मतलब कि पोटेंशियल डिफरेंस 220 वोल्ट है और रेजिस्टेंस जो हीटर कॉइल का कितना है 100 ओम है। तो क्या हो जाएगा, यही I is equal to क्या हो जाएगा सर, we by are हो जाएगा, 220 बाई वोल्ट बाई क्या हो जाएगा 100, यहाँ से डिवाइड करो तो क्या हो जाएगा 2.2 एम्पियर हो जाएँगे सर। ठीक है, क्या क्या दिया हुआ पहले लिखो, पोटेंशियल डिफरेंस दिया हुआ, आपका क्या रेजिस्टेंस दिया हुआ है, कोई देख निकालने बोल दिया, करंट निकालने बोल दिया तो क्या हो जाएगा 220। Note the difference of current drawn by the electric bulb and electric heater from the same 220 volt. अगर पोटेंशियल डिफरेंस सेम है और अगर आपका रेजिस्टेंस चेंज है तो करंट क्या करेगा, चेंज करेगा सर। तो आप पढ़े थे ना करंट क्या होता है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू रेजिस्टेंस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया हुआ है, the potential difference, the potential difference between terminals of electric heater is 60 volt. कितना दिया हुआ पोटेंशियल डिफरेंस जो दिया हुआ है इलेक्ट्रिक हीटर के टर्मिनल्स के बीच में जो पोटेंशियल डिफरेंस वो 60 वोल्ट दिया हुआ है। कितना करंट ड्रॉ हो रहा है सर, 4 एम्पियर। ये ड्रॉ कितना करंट ड्रॉ कर रहा है, 4 एम्पियर, उसके सोर्स से 60 वोल्ट सोर्स से 4 एम्पियर करंट ड्रॉ कर रहा है। What current will be heater, Draw if the potential difference is increase to 120 volt. तो अगर वही अगर 120 वोल्ट सप्लाई कर दे तो आपका जो करंट का होगा वो कितना करंट ड्रॉ करेगा। तो पहला केस में आपका क्या दिया हुआ है sir, V one, V one मान लेते हैं 60 वोल्ट दिया हुआ है और आपका जो करंट I one दिया हुआ है सर, क्या दिया हुआ है, 4 एम्पियर दिया हुआ है। तो रेजिस्टेंस आपका सेम होगा, क्योंकि रेजिस्टेंस आपका वही, आपका रेजिस्टेंस तो वही है ना, वही रेजिस्टेंस आप क्या टू वन ट्वेंटी वोल्ट लगा दिया जाता है। तो इलेक्ट्रिक हीटर वही सेम इलेक्ट्रिक हीटर है। तो मानो कि पहला जो है we one ये था ये, तो रेजिस्टेंस तो सेम होगा, आर is equal to क्या हो जाएगा sir, R is equal to V I by क्या हो जाएगा, I one हो जाएगा। वहां से सिक्सटी बाई क्या हो जाएगा, चार होगा, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, पंद्रह ओम। आपका जो सर रेजिस्टेंस जो आया, आपका इलेक्ट्रिक हीटर का जो रेजिस्टेंस आया पंद्रह ओम आ गया। यही पंद्रह ओम का आप क्या 120 वोल्ट सप्लाई से कर दिए तो करंट क्या होगा, तो करंट बराबर क्या होता है सर, we by are. क्या होता है, we by are. तो वी कितना है सर यहाँ पे 120 वोल्ट, वो वाला मत लीजिएगा, ये वाला आप दूसरा कनेक्शन क्या V two, V two by R हो जाएगा। तो we to कितना है 120 वोल्ट है, तो 120 डाले और रेजिस्टेंस कितना है सर 15, कितना आ गया करें आपका करंट आ जाएगा आठ, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, कितना आ गया आठ एम्पियर आ जाएगा सर। तो आपके क्या हो जाएंगे आठ एम्पियर आ जाएंगे। तो करंट थ्रू हीटर क्या हो जाएगा आठ एम्पियर हो जाएगा। सब एक सौ बीस वोल्ट से सप्लाई देंगे तो आपके करंट आठ एम्पियर हो जाएंगे। तो एक केस के लिए स्पेशल केस आपको बताते हैं सर। एक स्पेशल केस ये है कि जब आपका रेजिस्टेंस क्या हो, सॉरी वोल्टेज, वोल्टेज चेंज करे और रेजिस्टेंस कांस्टेंट हो, रेजिस्टेंस कांस्टेंट हो, ठीक है, तो आई क्या होता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू we होता है। तो यहां से लिख सकते हो formula I one by I two, I one by I two is equal to V one by V two. यहां से आप जो दिया रहेगा जब रेजिस्टेंस कांस्टेंट हो, इस केस में रेजिस्टेंस कांस्टेंट था ना, कैसे आप देखो I one is equal to क्या हो जाएगा R by R into V one, sorry V one by R हो जाएगा। फॉर्मूला ये होता है ना, I is equal to I is equal to V by R. तो I one क्या हो जाएगा we one by are हो जाएगा, और आई टू क्या हो जाएगा sir V by R two हो जाएगा, सॉरी are हो जाएगा, we two by are हो जाएगा, ठीक। तो अब आप जिसको जब डिवाइड करेंगे तो जब दोनों को डिवाइड करेंगे तो आर आर कैंसिल हो जाएगा और क्या आ जाएगा I one by I two is equal to V one by V two. जब ये आपका क्या हो जाए, जब रेजिस्टेंस, ये आगे बताएंगे जब रेजिस्टेंस कांस्टेंट हो, और आपका ये कंपेयर करके पूछे कि वोल्टेज क्या होगा एक के रिस्पेक्ट में, जब एक करंट और दूसरा वोल्टेज दे दिया हुआ है और दूसरा केस में करंट दे दिया हुआ है और वोल्टेज पूछ ले या वोल्टेज दे दिया हो करंट, तो इसमें आप देखिए डायरेक्ट पुट कीजिए क्या हो जाएगा, करंट कितना है चार एम्पियर, आई टू कितना है, आई टू तो निकालना है तो आई टू छोड़ दो, we one कितना है सिक्सटी है और आई टू कितना, we to कितना है वन ट्वेंटी है, ये से टू बार में कटा, आई टू कितना, आई टू इधर चला जाएगा, फोर इंटू क्या हो जाएगा टू हो जाएगा, क्या आ गया एट एम्पियर आ गया। देखिए एट एम्पियर मिल गया ना, तो इस तरह आप बना सकते हो। अब नेक्स्ट चलते हैं sir, resistance of a metal wire of length one metre क्या बोलता है, resistance of the metal wire कितना है सर, वन मीटर लेंथ है, कितना one metre is twenty six ohm at twenty degree Celsius. Twenty degree Celsius पे आपका जो लेंथ ऑफ the length है आपका रेजिस्टेंस का कितना वन मीटर है और कितना ओम है, ट्वेंटी सिक्स ओम है। If the diameter of the wire is zero point three millimetre, जो आपका कितना जीरो पॉइंट थ्री मिलीमीटर है, what will be resistivity of the metal at that temperature, उस टेम्परेचर पे आपका रेजिस्टिविटी कितना होगा, predict the material of the wire. और क्या करो, आपका मटेरियल किस मटेरियल का बना हुआ है वो प्रेडिक्ट करना है। ठीक है, ठीक। तो चलिए आप देखते पहले आप क्या कि ए ए डायमीटर दिया हुआ ना, तो आपको क्रॉस सेक्शन एरिया जो मानोगे ये आप किसका सिलेंड्रिकल, जो वायर होता है सर सिलेंड्रिकल टाइप के होते हैं। तो एरिया जो होता है सर, एरिया क्या हो जाएगा, pi area cross section pi r square, pi r square होगा सर। तो ठीक है, ये आपको याद रखना है कि किसी भी वायर अगर आपका एरिया नहीं दिया हुआ है, डायमीटर दे दिया हुआ है, तो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन, तो एक क्रॉस सेक्शन यही है ना, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन यही से तो करंट निकल रहा है, तो एक क्रॉस सेक्शन क्या होगा, पाई आर स्क्वायर होगा। तो पाई आर स्क्वायर, तो यहाँ से आपको क्या दिया हुआ है सर, रेजिस्टेंस आपको दिया हुआ है ट्वेंटी सिक्स ओम, डायमीटर कितना दिया हुआ है जीरो पॉइंट थ्री मिलीमीटर। मिलीमीटर को अगर हम सेंटीमीटर में चेंज किए तो टेन का पावर माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करना होगा, तो एक इसका पॉइंट तो क्या हो जाएगा थ्री इंटू टेन का पावर माइनस फोर मीटर हो जाएगा। डायमीटर आपका कितना हो जाएगा थ्री इंटू टेन का power minus four metre. Length कितना दिया हुआ है सर, वन मीटर दिया हुआ है, वन मीटर। सबको क्या करना होगा, एस आई यूनिट में चेंज करना होगा, ध्यान में रखिएगा एस आई यूनिट में होना चाहिए, नहीं तो आंसर गलत हो जाएगा। देयरफॉर इक्वेशन आप ट्वेल्व पॉइंट वन टेन में जो पढ़े थे क्या जानते हैं, ओम आपका रेजिस्टेंस का फॉर्मूला रेजिस्टिविटी के टर्म में क्या होता है, R is equal to, R is equal to rho L by A, यही होता है ना, ठीक, यही होता है ना, तो यही होता है। तो यहां से हम जो जो दिया हुआ है ये, ये हम रख लेंगे, ठीक। अब दिया हुआ है तो एरिया क्या हो जाएगा सर, एरिया आपका हो जाएगा pi D square by four, यही लिख सकते हैं ना, क्योंकि डायमीटर को आर is equal to क्या हो जाएगा, डायमीटर का डायमीटर बाय टू हो जाता है। तो यहां से क्या हो जाएगा D square by four, means की एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन यहां से डायमीटर जब दिया रहेगा तो pi D square by four हो जाएगा। तो यहां से अगर हम लिख सकते हैं तो रो is equal to क्या हो जाएगा सर, रेजिस्टेंस दिया हुआ है, आर दिया हुआ है और आपका एरिया ऊपर चला जाएगा, लेंथ नीचे आ जाएगा। तो एरिया is equal to क्या हो जाएगा sir, pi D square by four, four और लेंथ क्या है एल है, तो फोर एल हो जाएगा। आप इसमें क्या करेंगे, वैल्यू रख देंगे। आप जब वैल्यू रखिएगा और सॉल्व कीजिएगा सर, आप सब एक वैल्यू यहाँ पे रख देना है।
आप पाई का वैल्यू क्या ले लेना है, 3.14 ले लेना या 22/7 ले लेना, जो लेने मन करे वो ले लेना। पाई का वैल्यू यही होता है ना, तो ये लेके आप जब इसको सॉल्व करोगे सर तो आपका जो रेजिस्टिविटी आएगा 1.84 इंटू टेन का पावर सिक्स, यूनिट क्या होता है, ओम मीटर होता है। तो रेजिस्टिविटी ऑफ मेटल ये किसका है, रेजिस्टिविटी ऑफ मेटल जो इसका ए है, तो ये क्या रेजिस्टिविटी ऑफ मैग्नीज का होता है, किसका होता है, मैग्नीज मटेरियल का होता है। जब table two point two, twelve point two का देखा तो किसका होता है, मैग्नीज का होता है सर। तो ये आपको समझ में आया होगा। अब आगे चलते हैं, तो थोड़ा रेजिस्टिविटी के बारे में हम यहाँ नहीं बताएँ, तो ये क्वेश्चन हम करने के बाद हम थोड़ा रेजिस्टिविटी के बारे में भी बता देंगे, ठीक है। तो ये बोलता है कि a wire of given material having length L, area of cross section A has a resistance of 4 ohm. अगर कोई वायर है उसका लेंथ एल है और एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कितना है, 4 ohm, area of cross section A है उसका क्या रेजिस्टेंस 4 ओम है। What would be the resistance of another wire of the same material having length कितना हो गया एल बाई टू और एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन क्या हो गया आपका टू ए हो गया। मतलब कि अगर लेंथ एल है और एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कितना, मानो ये लेंथ, लेंथ कितना है एल है, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन क्या है ए है, तो इस रेजिस्टेंस का जो है क्या 4 ओम है। अगर वही आप क्या किए लेंथ को आधा कर दिए, लेंथ क्या कर दिए और एरिया क्रॉस सेक्शन को बढ़ा दिए, ठीक, तो ये लेंथ कितना हो गया एल बाई टू हो गया और एरिया क्रॉस सेक्शन कितना हो गया टू ए हो गया। तो इस रेजिस्टेंस का जो वैल्यू होगा क्या होगा बताना है। तो हम जानते हैं कि are is equal to क्या होता है formula, rho L by A होता है, is equal to क्या होता है 4 ओम दिया हुआ है। अब क्या होता है are is equal to क्या लिखेंगे रो लेंथ, दूसरा केस में are to, ये आर वन था ना, आर वन आपका 4 ओम दिया, are to दूसरा केस में, इस केस में क्या हो जाएगा रो इंटू सेम मटेरियल है तो रो रेजिस्टिविटी सेम होगा, लेंथ कितना है एल बाई टू है, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कितना है टू ए है। आप यहाँ से निकालेंगे तो क्या हो जाएगा आपका सॉल्व करोगे तो 1 क्या हो जाएगा वो है ये 2 नीचे आ जाएगा, तो rho L two into two A, यहाँ से हो जाएगा rho L four A, means कि और लिखेंगे तो one by four into rho L by A, और रो एल बाई ए क्या लिख सकते हैं आर वन लिख सकते हैं, यहाँ से आर वन लिख सकते हैं ना, तो आर वन रख दिए, तो आर वन कितना आ जाएगा one by four into four, क्या आ जाएगा आपका are to जो आ जाएगा सर वो 1 ओम आ जाएगा। मीन्स कि अगर एरिया डबल कर दे और लेंथ हाफ कर देंगे तो ये रेजिस्टेंस जो है 4 टाइम्स डिक्रीज कर जाएगा। समझ में आ गया। अब आता है थोड़ा रेजिस्टिविटी के बारे में पढ़ते हैं। तो रेजिस्टिविटी are is equal to भी हम पढ़े थे ना, क्या पढ़े थे रो एल बाई ए।
तो रो इज इक्वल टू क्या हो जाएगा sir, R into area of cross section by L. ये याद रखिएगा फॉर्मूला। इसका यूनिट क्या होता है, ओम मीटर होता है, ऐसा यूनिट ओम मीटर होता है। तो अगर area of cross section 1 metre square कर दे, if area of cross section आप क्या 1 मीटर स्क्वायर कर दे, और अगर लेंथ आप 1 मीटर ले लो तो ये आपका क्या हो जाएगा, रो is equal to are हो जाएगा। मीन्स कि ये स्पेसिफिक रेजिस्टेंस कहते हैं। रेजिस्टिविटी का दूसरा नाम स्पेसिफिक रेजिस्टेंस भी नाम होता है sir. If area of cross section is 1 metre square and length is equal to 1 metre, then the resistance is called resistivity और स्पेसिफिक रेजिस्टेंस। ठीक है, ये आपका रेजिस्टिविटी क्या है सर, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस है, या बोल सकते हैं it opposes the, the oppose the, ये क्या है, the property of a specific material या conductor which opposes the flow of current through it is called resistivity. अब रो, रो आपका जो रेजिस्टिविटी किस पे किस पे डिपेंड करता है सर, रेजिस्टिविटी जो आपका डिपेंड करता है सर वो सिर्फ नेचर ऑफ मटेरियल, किस मटेरियल से बना हुआ है और आपका टेम्परेचर पे डिपेंड करता है सर। रेजिस्टिविटी में पूछे कोई की डिपेंड what factors which और ऑन which factor resistivity depend, तो resistivity depends on the factors are क्या हो जाएगा, नेचर ऑफ द मटेरियल और दूसरा हो जाएगा टेम्परेचर ऑफ द मटेरियल। ठीक है, ये दोनों पे डिपेंड करता है, लेकिन रेजिस्टेंस चार पे डिपेंड करता था। ठीक है, ये रेजिस्टिविटी के बारे में इतना इंफॉर्मेशन था। अब आगे चलते हैं, on what factor does the resistance of a conductor depend, किस फैक्टर पे आपका रेजिस्टेंस क्या है, रेजिस्टेंस डिपेंड करता है, तो चार पे करता है। ठीक है, उनको लेंथ ऑफ द कंडक्टर ये सब आप बना लोगे, length of the conductor, area of cross section, nature of the material और temperature of the conductor. Will current flow more easily through a thick wire और thin wire of the same material. Same material है तो थिक वायर में ज़्यादा करंट फ्लो होगा या आपके थिन वायर में, तो आप क्या होता है रेजिस्टेंस का जो थिक वायर में आपका करंट अच्छा से फ्लो होगा, क्योंकि एल, एल अगर लेंथ वायर है तो ये क्या एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ये, तो इसमें क्या होगा, अगर थिन वायर है तो इसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन क्या होगा, कम होगा, तो रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा। और अगर थिक वायर है, थिक वायर है तो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन क्या होगा, ज़्यादा होगा, तो रेजिस्टेंस कम होगा और करंट क्या होगा, ज़्यादा होगा। क्योंकि ये याद रखिएगा एरिया जो आपका इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू 1 बाय रेजिस्टेंस और ये आपका डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू कितना हो जाएगा, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन। जो आपका जो करंट है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसका है, एरिया का। तो एरिया जितना ज़्यादा होगा थिक वायर में आपका ये क्या होगा, करंट ज़्यादा फ्लो करेगा सर।
क्यों? क्योंकि रेजिस्टेंस कम होगा, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ज़्यादा होगा तो रेजिस्टेंस कम होंगे, ठीक है। यहाँ अपोजिट जो करेगा इलेक्ट्रो चार्ज ऑफ फ्लो वो कम होगा, ठीक है। अब आता है नेक्स्ट कि let the resistance of electrical component remains constant while the potential difference across the two ends of the component decreases to half of its former value, what change will occur in current through it. बोलता है कि रेजिस्टेंस, इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस जो है आर को कांस्टेंट कर दिए हैं और पोटेंशियल डिफरेंस जो है टू एंड में उसको डिक्रीज कर दिए, कितना, हाफ कर दिए, वी की कितना कर दिए, हाफ कर दिए। तो करंट क्या होता है, करंट जो होता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू we होता है जब अगर आप रेजिस्टेंस कांस्टेंट हो। तो अगर वोल्टेज को अगर आप कर दोगे तो मेरा क्या करंट क्या हो जाएगा, हाफ हो जाएगा, क्योंकि करंट जो है आपका directly proportional to voltage potential difference है। इसलिए अगर आप वोल्टेज को हाफ कर रहे हो तो क्या हो जाएगा, डिक्रीज कर रहे हो, हाफ कर रहे हो, डिक्रीज कर रहे हो, ठीक है, तो ये भी हाफ से क्या हो जाएगा, डिक्रीज कर जाएगा, डिक्रीज टू हाफ हो जाएगा, ठीक। अब आता है why are coils of electric toaster and electric irons made of an alloy rather than a pure metal. कि जो रजिस्टर कॉइल है इलेक्ट्रिक टोस्टर्स का और इलेक्ट्रिक आयरन्स का, वो एलॉय का क्यों बनाता है, क्योंकि because of the two reasons. पहला कि ये जो है इसका resistivity, resistivity of alloy are high, उसका क्या होता है, हाई होता है, ज़्यादा होता है, and it does not oxidise at very high temperature. तो उससे क्या हो जाएगा, वो वेरी हाई टेम्परेचर पे ऑक्सीजन से कंबाइन नहीं करता है, ठीक है, इसलिए आपका एलॉय का बना हुआ होता है। तो वो use the data in table 12.2 to the answer the following, which among the iron and mercury is better conductor. कौन है, तो आयरन आपका बेटर कंडक्टर है क्योंकि इसका रेजिस्टिविटी आयरन का कम है मरकरी से, ठीक है। Which material is the best conductor, कौन मटेरियल वहां पे बेस्ट कंडक्टर है, तो सिल्वर। कौन होगा, सिल्वर होगा, क्योंकि इसका रेजिस्टिविटी सबसे कम है। अब आता है resistance of a system of resistors. आप क्या आता है रेजिस्टेंस ऑफ ए सिस्टम, या उसी को बोलते हैं कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टर्स। क्या आता है, कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टर्स होता है सर। तो in preceding sections we learn about some simple electric circuits, we have notice how the, यहाँ पे अभी हम पढ़े थे सिंपल सर्किट इलेक्ट्रिक सर्किट के बारे में, लेकिन अब जो पढ़ेंगे वो रेजिस्टेंस पे डिपेंड करेगा, ठीक है। Current through a conductor depend upon its resistance और potential difference across its end, ठीक है। अब in various electric gadgets we have often use resistors in various combination, combination के फॉर्म में यूज करते हैं। तो Ohm's law can be applied to combination of resistors. आप कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टर्स के बारे में पढ़ेंगे, वहां पे ओम्स लॉ आपका एप्लीकेबल होगा। There are two method of joining the resistors together. दो मेथड होता है कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टर्स का, दो टाइप्स होता है। एक आपका सीरीज कॉम्बिनेशन, अगर एंड टू एंड कॉम्बिनेशन है रेजिस्टेंस आर वन को अगर एंड टू एंड इससे एंड टू एंड कॉम्बिनेशन कर दें, ए बी एक रेजिस्टेंस है, इसी के बगल में क्या लगा दिए, सी लगा दिए, फिर इसके बगल में डी लगा दिए, एंड टू एंड कर दिए तो इसको बोलते हैं series combination. Then, then the resistors are connected in series. अगर एंड टू एंड कनेक्शन है, ज्वाइंट है, तो उसे बोलते हैं सीरीज। और अगर ये आपका सीरीज कॉम्बिनेशन है, एग्जाम्पल ये आप रजिस्टर जो है सीरीज कॉम्बिनेशन है, ठीक। यहाँ पे ये क्या है, आपका बैटरी है, देखो ये एंड टू एंड कनेक्शन है ना, एंड टू एंड कनेक्शन है, ठीक है, आजू बाजू में लगा हुआ है, तो एंड टू एंड इसी को बोलते हैं। अगर एक कनेक्शन में रहा तो उसे हम बोलते हैं सीरीज कनेक्शन, ठीक है, सीरीज कॉम्बिनेशन। अब आता है पैरेलल कॉम्बिनेशन। पैरेलल कॉम्बिनेशन में क्या होता है आपका, are connected together between point X Y. एक अगर पैरेलली कनेक्टेड हो, ठीक है, combination of resistor in which three resistors are connected together between two points, two points के बीच में अगर लगा हुआ है तो उसे हम बोलते हैं पैरेलल कॉम्बिनेशन, उसको बोलेंगे पैरेलल कॉम्बिनेशन। अगर रेजिस्टर्स आपका पैरेलल में लगा हुआ है तो उसे हम बोलते हैं पैरेलल कॉम्बिनेशन, एक अदर के ऊपर नीचे आपका पैरेलली लगा हुआ है। मीन्स कि कनेक्शन बिटवीन टू पॉइंट्स के बीच में अगर जितना भी रेजिस्टेंस लगे हो तो उसे हम पैरेलल बोलते हैं। तो आपकी जो फिगर 12.7 जो दिखा रहा है R one R two R three, देखो दो पॉइंट के बीच में लगा हुआ है एक्स वाई में, तो ये आपका क्या है, आपका पैरेलल सर्किट हो गया, ठीक है, पैरेलल सर्किट हो गया, ठीक। ये क्या है, पैरेलल सर्किट, एक्स और वाई के बीच में लगा हुआ है। ये आपका क्या है, सीरीज सर्किट इस तरह के होते हैं, आर वन आर टू, ये आपका सीरीज है एंड टू एंड कनेक्शन। और अगर दो पॉइंट के बीच में अगर कनेक्टेड किया हुआ है रजिस्टर्स तो उसे हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं, पैरेलल कनेक्शन बोलते हैं सर। अब आता है रजिस्टर्स इन सीरीज पढ़ेंगे, फिर रजिस्टर्स इन क्या पढ़ेंगे, पैरेलल पढ़ेंगे। रजिस्टर्स इन सीरीज में क्या होता है, करंट आपका सेम होता है। रजिस्टर्स में सीरीज में करंट आपका सेम होता है सर, करंट जो यहाँ से फ्लो करेगा ये यहाँ, यहाँ करंट, लेकिन पोटेंशियल डिफरेंस आपका अलग-अलग होता है। अगर आर वन रेजिस्टेंस है तो we one होगा पोटेंशियल डिफरेंस, अगर are to resistance है तो we to होगा, अगर आर थ्री है तो we three होगा। लेकिन पैरेलल कॉम्बिनेशन में सर, पैरेलल कॉम्बिनेशन में पोटेंशियल डिफरेंस सेम होता है और करंट आपका अगर आर वन रेजिस्टेंस है तो करंट I one हो जाएगा, are to है तो करंट I to होगा और आर थ्री है तो I three होगा। तो आप याद रखिएगा रजिस्टर्स इन सीरीज में कि करंट उसमें सेम होता है और पोटेंशियल डिफरेंस अलग होता है। तो what happens to the value of current when a number of resistors are connected in series in a circuit. तो आपके करंट क्या होंगे जब सीरीज में कनेक्ट कर दे, सर्किट के सीरीज में एक नंबर ऑफ रेजिस्टेंस कनेक्ट कर दे तो क्या होगा, तो करंट क्या होता है, अनचेंज रहता है, रिमेन सेम होता है। What would be their equivalent resistance, और इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस में आपका क्या होगा, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस क्या होगा, सभी को जोड़ देना है, क्या करना है, सभी को जोड़ देना है, ठीक है। Let us try to understand, अब उसको हम अंडरस्टैंड करते हैं।
ठीक, यहाँ बोलता है you will observe that the value, the value of the current. जब एक्सपेरिमेंट आप करोगे इस तरह का, आपका जो एक्सपेरिमेंट दिया हुआ है इस तरह का एक्सपेरिमेंट आप जब करते हो तो वोल्टेज अगर अलग अलग रीडिंग में तो आर वन में अलग मिलेगा, इस तरह से अपरेटस आपको लगा लेना है, आर वन में अलग मिलेगा, are to में अलग मिलेगा, आर थ्री में अलग मिलेगा। लेकिन करंट का जो आपका एमीटर में रीडिंग देखोगे तीनों में क्या होगा, सेम होगा सर, क्योंकि सीरीज में कनेक्टेड है। करंट आपका क्या, सॉरी एमीटर आपका कनेक्टेड में सीरीज में कनेक्टेड है और वोल्ट मीटर आपका पैरेलल में कनेक्टेड होता है। तो देखिए यहाँ पे जो एमीटर है वो अलग हो जाएगा, ठीक है। तो वोल्टेज का आपका अलग अलग जो आर वन में हो जाएगा we one हो जाएगा, are to में हो जाएगा we to दे देगा, आर थ्री में जो होगा we three होगा। तो you will observe that the value of current in the ammeter क्या होगा, सेम रहेगा और independent to its position in the electric circuit. Electric circuit में कोई भी पोजीशन पे लगाओगे तो ये क्या इंडिपेंडेंट होगा, क्योंकि ये सीरीज में कनेक्टेड है sir. It means that series combination of resistors the current is the same in every part of the circuit. Circuit में एवरी पार्ट कहीं भी लगा दो वहां पे आपका क्या करंट सेम होगा, करंट आपका सेम होगा, ठीक है। ईच रेजिस्टेंस में करंट आपका सेम होगा, लेकिन वोल्टेज सर आपका डिफरेंट होगा, वोल्टेज आपका डिफरेंट होगा। और इस अपरेटस में अगर आप देखोगे तो क्या होगा कि you will observe that potential difference V is equal to the sum of potential difference V one, V two, V three. जो आपके R one, R two, R three में जो आपके वोल्टेज होंगे V one, V two, V three, ये किसका सम होगा, पोटेंशियल डिफरेंस, जो टोटल पोटेंशियल डिफरेंस आप बैटरी से दे रहे हो वी, उसके बराबर होंगे। तो total potential difference across the combination of resistors in series equal to क्या हो जाएगा, आपके sum of potential difference across the individual resistance. जो इंडिविजुअल आर वन में जो आपका we one हुआ, we to हुआ, ये तीनों को जोड़ दो, वो आपके सम ऑफ पोटेंशियल डिफरेंस के बराबर हो जाएगा किसका, जो पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस रेजिस्टर्स है, ठीक है, जो आपकी बैटरी से सोर्स से आपका जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो उसका बराबर हो जाएगा। मीन्स कि यहां से आप कह सकते हो V is equal to V one plus V two plus V three, इसको इक्वेशन हम वन मान लेते हैं सर। अब अकॉर्डिंग टू ओम्स लॉ हम जानते हैं क्या, according to Ohm's law I जो आपका we one हो जाएगा, we one हो जाएगा, we one तो करंट तो सेम है सर, करंट I है और यहाँ पे we one है, तो आप ओम्स लॉ से आप रेजिस्टर्स आर वन को निकाल सकते हो, are to का निकाल सकते हो, आर थ्री का निकाल सकते हो, V one, V two, V three. तो हम निकालते हैं four resistors R one, four resistors तो क्या हो जाएगा, four resistor, for applying Ohm's law to three resistors, three resistors के लिए हम लोग क्या कर रहे हैं, ओम्स लॉ सेपरेटली अप्लाई कर रहे हैं। तो we one is equal to क्या हो जाएगा sir, I one into R one, इसको इक्वेशन टू मान लेते हैं। We to को क्या मान लेते हैं sir, V is equal V two is equal to I into R two, इसको इक्वेशन थ्री मान लेते हैं। और we three is equal to क्या हो जाएगा sir, I into R three, क्या करंट इंटू रजिस्टर थ्री, ठीक है, इसको इक्वेशन चार मान लेते हैं। फ्रॉम इक्वेशन क्या, from equation one, from equation one से क्या जानते हैं, V is equal to V one plus V two plus V three, यही होता है ना। यहां से V is equal to क्या बोलते हैं, ओम्स लॉ से क्या जानते हैं, V is equal to I R, इसको इक्वेशन ए मान लेते हैं। आप putting the value of, Putting the value of equation A two three four in equation one, equation one में रखते हैं तो I R is equal to क्या हो जाएगा, I R one plus I R two plus I R three. अब क्या हो जाएगा सर, आई कॉमन आ जाएगा, R one plus R two plus R three हो जाएंगे। आई से आई क्या हो गया, कैंसिल। तो आर एस सीरीज में जो हो जाएगा सर क्या हो जाएगा, R one plus R two plus R three. तो सीरीज कॉम्बिनेशन में अगर दो रेजिस्टेंस आया तो क्या हो जाएगा, R is equal to R S is equal to R one plus R two, यही होगा ना। अगर तीन रेजिस्टेंस आया सर तो R one plus R two plus R three, अगर चार रेजिस्टेंस आया सर सीरीज में तो R one plus R two plus R three plus R four, अगर एन रेजिस्टेंस आया सर तो R one plus R two plus R three plus dot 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 R N तक चल जाएंगे। तो ये आपको समझ में आ गया। तो आपका सीरीज कॉम्बिनेशन में हम क्या देखें कि आपका जो पोटेंशियल डिफरेंस अलग होगा लेकिन करंट आपका सेम होगा सर, ठीक है। सीरीज कॉम्बिनेशन आपको समझ में आ गया। और सीरीज कॉम्बिनेशन में थोड़ा सा हम यहाँ पे और कुछ बता रहे हैं, क्या बता रहे हैं देखिए, ठीक। तो आगे आप देखते हैं क्या कि एक बोल रहा है कि इलेक्ट्रिक लैंप, ठीक है, कोई इलेक्ट्रिक लैंप है हुज रेजिस्टेंस is twenty ohm, किसका, जिसका रेजिस्टेंस कितना दिया हुआ है, ट्वेंटी ओम दिया हुआ है सर एक इलेक्ट्रिक लैंप का। कंडक्टर ऑफ फोर ओम, कितना है, कंडक्टर फोर ओम है। Resistance are connected to six volt battery, ये सिक्स वोल्ट बैटरी से कनेक्टेड है। Figure two point twelve point nine में आपको जिस तरह से दिखाया गया है। Calculate the total resistance of the circuit, क्या करो, टोटल रेजिस्टेंस आपको निकालो। Current through the circuit, circuit में करंट क्या होगा वो बताना है। Potential difference across the resistor electric lamp and conductor, potential difference क्या होगा अक्रॉस इलेक्ट्रिक लैंप में और कंडक्टर में क्या होगा वो हम बताना है सर, ठीक है। तो चलिए ये इलेक्ट्रिक सर्किट ये दोनों किसमें है, सीरीज में है। तो आर वन आपका कितना हो गया सर, चार ओम, और are to कितना है सर आपका, are to कितना है आपका ट्वेंटी ओम है सर, ठीक। अब ये आ गया, वोल्टेज कितना है सर, सिक्स वोल्ट है, वोल्टेज आपका सिक्स वोल्ट है। तो आपके रेजिस्टेंस कॉम्बिनेशन में आर एस क्या हो जाता है, R one plus R two हो जाएगा सर, और यहाँ पे आपका चार प्लस ट्वेंटी क्या हो जाएंगे, ट्वेंटी फोर ओम हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ट्वेंटी फोर ओम हो जाएगा सर। ट्वेंटी फोर ओम होने के बाद जब ट्वेंटी फोर आ गया R S twenty four, potential difference कितना दिया हुआ है सर आपका सिक्स वोल्ट दिया हुआ है। करंट निकालना है सर, करंट क्या हो जाएगा, करंट थ्रू सर्किट क्या होगा, टोटल रेजिस्टेंस, तो voltage by total resistance. Total resistance क्या है सीरीज में आपका, क्या है आपका sir, total resistance R S हो जाएगा। तो we six हो गया बाय ट्वेंटी फोर, करंट क्या हो जाएगा सर, वन बाय फोर हो जाएगा, मीन्स यहाँ से zero point two five ampere हो जाएंगे। कितना करंट हो जाएगा, zero point two five ampere होगा सर। आप we one निकालना है सर, we one, तो we one आपका क्या हो जाएगा, आई इंटू are one होगा सर, इसका होता है ना आई इंटू are one.
I into R one. तो यहाँ से आई कितना दिया हुआ है सर, आई आपका दिया हुआ है, आई दिया हुआ है zero point two five into R one कितना दिया हुआ है sir, R one, R one दिया हुआ है चार। इसको मल्टीप्लाई करोगे तो पच्चीस सौ क्या आ जाएगा, एक वोल्ट आएगा सर। आप जानते हो दूसरा क्या करेगा, दो इक्वेशन दिया तो we equal to क्या होता है, V one plus V two. तो V कितना दिया हुआ है, सिक्स वोल्ट दिया हुआ है, वी वन आप निकाल दिए कितना वन, तो we to यहाँ से निकल जाएगा ना, क्या हो जाएगा V two is equal to six minus one, क्या आ जाएगा पाँच वोल्ट आ जाएगा सर। और दूसरा तरह से निकाल सकते हो तो V two is equal to I into R two. तो are to कितना दिया हुआ है सर, ट्वेंटी दिया हुआ है, और करंट कितना दिया हुआ है सर, जीरो पॉइंट टू फाइव दिया हुआ है, क्या आ जाएगा फाइव वोल्ट आ जाएगा सर। देखिए इस तरह से भी निकाल सकते हैं, दूसरा इस तरह से भी निकाल सकते हैं। और देखिए आपका आंसर मिल गया, आपका आर एस निकल गया ट्वेंटी फोर ओम, आपका करंट निकल गया zero point two five ampere, और आपका वोल्टेज we one आपका देखो we one आप दूसरा माने थे इलेक्ट्रिक लैंप वाला, हम ये माने थे we to माने थे, देखो मिल गया ना। तो ये आप इस तरह से बना सकते हैं। अब इसको वेरीफाई करना है कि इक्विवेलेंट are जो है वो इसके बराबर है कि नहीं, तो क्या करो आर is equal to क्या हो जाएगा we by आई। तो वी कितना आया सर, सिक्स है, और आपका करंट कितना आया जीरो पॉइंट टू फाइव, ये डबल जीरो ऊपर चला जाएगा सर, इसको डिवाइड करना कितना आ जाएगा ट्वेंटी फोर ओम आ जाएगा। तो आपका आर एस कितना ट्वेंटी फोर हो गया। तो ये आपका टोटल रेजिस्टेंस जो है सीरीज में it is equal to sum of two resistance. जो सीरीज का जो होगा टोटल रेजिस्टेंस वो कितना, टू रेजिस्टेंस का सम कर दो। तो ये याद रखिएगा सर, सीरीज कॉम्बिनेशन में, सीरीज कॉम्बिनेशन में ये होता है, सीरीज कॉम्बिनेशन में ये होता है कि जो छोटा बड़ा वाला रेजिस्टेंस से भी बड़ा आएगा सर, बड़ा वाला भी रेजिस्टेंस से बड़ा आएगा। जैसे अभी देखो फोर ओम और आप ट्वेंटी ओम को जोड़े तो क्या होगा ट्वेंटी फोर आया, मीन्स कि बड़ा वाला रेजिस्टेंस से भी बड़ा आता है सीरीज कॉम्बिनेशन। सीरीज कॉम्बिनेशन में बड़ा वाला रेजिस्टेंस से भी बड़ा आता है। अगर बड़ा रेजिस्टेंस जो सिंगल ईच रेजिस्टेंस का जो सबसे बड़ा रेजिस्टेंस होगा उसका सम जो सम कर रहे हैं सिंपली तो क्या होगा सबसे लार्जेस्ट होगा। अब आता है नेक्स्ट कुछ क्वेश्चन है कि draw a systematic diagram of circuit consisting of battery of three cells two volt each, two volt each की दिया हुआ है, थ्री कितना सेल है तीन सेल है। और क्या बोल रहा है a five ohm resistors and eight ohm resistors and a twelve ohm resistors and a plug की, क्या कर रहा है एक प्लग की ऑल कनेक्टेड इन सीरीज, सब किसमें कनेक्टेड है सीरीज में, तो कर दो पहले रेजिस्टेंस बना दो, कितना तीन रेजिस्टेंस दिया हुआ है, ठीक। इसमें क्या बोला है तीन रेजिस्टेंस दिया हुआ है और एक प्लग की लगाया हुआ, प्लग की लगा दो, ठीक, प्लग की लगा दी यहाँ पे। आप क्या किया बैटरी क्या दिया हुआ है तीन को सेल दिया हुआ, तीन सेल लगा दो, ठीक, तो यहाँ पे R one, R two, R three दिया हुआ है। आर वन कितना दिया हुआ है सर? फाइव ओम दिया हुआ है, फाइव ओम दिया हुआ है। आपका जो are to आठ ओम दिया हुआ है और आपका आर थ्री ट्वेल्व ओम दिया हुआ है। ठीक, six two volt two volt two volt two volt two volt two volt, क्या करेंगे सिंपली जोड़ देंगे, कितना हो जाएगा? सिक्स वोल्ट का बैटरी हो जाएगा सर, सिक्स वोल्ट का। ठीक, आप बोलता है ऑल कनेक्टेड, ड्रॉ करना है, सिर्फ ड्रॉ कर दिए। इसका इस क्या हो गया, सीरीज का रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा, आठ पाँच तेरह और बारह कितना पच्चीस, आर एस कितना होगा, सिंपली जोड़ दो, रेजिस्टेंस सीरीज में होगा तो कितना पच्चीस हो जाएगा सर। आप बोल रहा है redraw the current of question one, आप redraw the question one, question one को रीड्रॉ करो और putting in an ammeter to measure the current through the resistors. Current क्या करो, मेजर, एमीटर पुट करके यहाँ पे एमीटर पुट कर दो और क्या करो, volt meter to measure the potential difference across twelve ohm resistors. और ट्वेल्व ओम के अक्रॉस क्या करो, ट्वेल्व ओम के अक्रॉस क्या करो, वोल्ट मीटर लगा दो और इसके अक्रॉस क्या वोल्टेज मेजर करो, what is potential, what would be the reading in the ammeter और वोल्ट मीटर, वोल्ट मीटर में और एमीटर में रीडिंग क्या होगा। तो पहले आर एस निकालेंगे, क्या करेंगे, तीनों को जोड़ देंगे, R one plus R two plus R three, क्या आ गया, फिर ट्वेंटी फाइव ओम आ जाएगा। करंट निकालेंगे, करंट क्या हो जाएगा सर, टोटल आपका voltage by voltage by R S resistance, total resistance in series. तो वोल्टेज कितना होगा, टू वोल्ट ईच दिया हुआ, तीन बैटरी आपका तीन सेल है ना, तीन सेल कितना हो जाएगा, सिक्स वोल्ट हो जाएगा। तो सिक्स बाई क्या हो जाएगा सर, ट्वेंटी फाइव एम्पियर हो जाएंगे। अब क्या बोल रहा है सर, आपके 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 क्या बोल रहा है कि वोल्टेज जो होगा अक्रॉस किसका, आर थ्री, तो we three निकालना है ना, आई इंटू क्या हो जाएगा सर, आर थ्री कर दीजिए, V into V three equal to I into R three कर दीजिए। आई कितना दिया हुआ है, six by twenty five into क्या हो जाएगा sir, six by twenty five into क्या हो जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा। क्या हो जाएगा, बारह छक बहत्तर, बहत्तर बाई ट्वेंटी फाइव आपका क्या हो जाएगा सर, वोल्ट आ जाएगा। इसको डिवाइड कीजिएगा तो वो कितना, लगभग पच्चीस थ्री के अप्रोक्स आपका वोल्ट आ जाएगा सर, थ्री वोल्ट के अप्रोक्स आ जाएगा। कितना आएगा, टू पॉइंट समथिंग आएगा, टू पॉइंट समथिंग निकाल के seventy two point seventy two by क्या ट्वेंटी फाइव वोल्ट भी रख सकते हो। तो ये आप इजीली से देखिए कि बना लिए। वही बोलता कि we one आपके आर वन के अक्रॉस वोल्टेज क्या होता, तो करंट तो निकाल लिया six by twenty five ampere, क्या करो V one equal to I into R one, क्योंकि हमको पता है सीरीज में करंट सेम होता है, वोल्टेज अलग होता है। ठीक है, करंट निकालना है तो टोटल सर्किट क्या करो, टोटल रेजिस्टेंस निकाल दो और क्या करो वोल्टेज, वोल्टेज तो पता रहेगा, वोल्टेज बाय टोटल रेजिस्टेंस कर दो सीरीज का, total sum of the resistance. तो ये आपका क्या हो जाएगा, करंट निकल जाएगा सर्किट का, करंट का सर्किट निकल जाएगा। तो जिसके अक्रॉस आपका, जिस अक्रॉस के रेजिस्टेंस पूछेगा आपका पोटेंशियल डिफरेंस, जिस अक्रॉस के रेजिस्टेंस के अक्रॉस आपका पोटेंशियल डिफरेंस पूछेगा वो आप निकाल दीजिए। समझ आ गया। अब आता है रेजिस्टर्स इन पैरेलल।
रेजिस्टर्स इन पैरेलल, पैरेलल में आपको क्या बोलता आता है सर? पैरेलल में आप रजिस्टर जब पैरेलल में हो तो उसमें एक केस होता है कि उसमें आपका करंट अलग होता है sir. Current I one, R one में I one मान लो, current I two R, R two में मान लो, और I three, means की पोटेंशियल डिफरेंस सेम होता है पैरेलल में और करंट अलग होते हैं सर। ठीक है, जब रीडिंग किया गया तो देखा गया कि अलग अलग रेजिस्टेंस में करंट अलग आ रहा था, लेकिन पोटेंशियल डिफरेंस आपका इस एपरेटस को यूज करते हुए, सेटअप को यूज करते हुए रीडिंग देखा गया एमीटर में। तो एमीटर में देखा गया कि ए सीरीज में है ना, क्योंकि कॉम्बिनेशन सीरीज में, तो यहाँ भी तो लग सकता है इस रेजिस्टेंस के अलग में, ई रेजिस्टेंस के भी तो अलग में लग सकता है एमीटर, यहाँ भी लग सकता है। लेकिन अगर वोल्टेज को, तो वोल्टेज तो पैरेलल में रहता है, तीनों पैरेलल है, ये भी पैरेलल में आ गया, जो रीडिंग तीनों में होगा वही वो बताएगा वोल्टेज। तो वोल्टेज जो होगा, जो आपका पूरा सर्किट का वोल्टेज होगा वो सेम रहेगा, लेकिन करंट अलग वेरी करेगा। आर वन में अलग होगा, are to में अलग होगा, आर थ्री में अलग होगा। तो इसकी जो टोटल करंट जो होगा सर, जो आपके सर्किट में फ्लो करेंगे वो सभी रेजिस्टेंस का करंट को सम कर दो, वही आपका इक्वल होगा। इसकी आई बराबर हो जाएगा I one plus I two plus I three. ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। आप चलते हैं आगे कि हम लोग जानते हैं कि it is observe that क्या कि टोटल करंट जो होगा वो sum of the separate current through each branch of the company sir. Each branch की कम्बिनेशन, ईच रेजिस्टेंस के जो करंट होंगे उसको सम करो, वो टोटल करंट के बराबर होगा। तो यहाँ से फ्रॉम इक्वेशन जो आप फिगर से क्या लिख सकते हो, आई बराबर I one plus I two plus I three, ये लिख सकते हैं, इसको इक्वेशन वन मान लेते हैं। और हम लोग जानते हैं क्या, आर पैरेलल को इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस मान लेते हैं, पैरेलल कॉम्बिनेशन का आरपी मान लेते हैं। ठीक है, तो RP by applying Ohm's law क्या लिखेंगे, I is equal to V by R P, यही होता है ना, I is equal to V by R P. तो यहाँ से लिखेंगे I one बराबर इक्वल टू क्या लिखते हैं, V by R one. For resistance, each resistance का ओम्स लॉ अप्लाई जब करेंगे तो I one के जगह पे क्या हो जाएगा, we by are one होगा ना, हो जाएगा। ठीक है, और I two is equal to क्या हो जाएगा, we by are to, और I three is equal to क्या हो जाएगा, we by are three. अलग अलग रेजिस्टेंस का हम करंट निकाल लिए। आप फ्रॉम इक्वेशन क्या करते हैं, I, I one, I two and I three का वैल्यू हम इक्वेशन वन में रखते हैं सर। क्या हो जाएगा, I is equal to V by R P is equal to V by R one plus V by R two plus V by R three. आप भी कॉमन निकाल देते हैं sir, V by R P, V को कॉमन निकाल देते हैं तो V क्या हो जाएगा, one by R one plus one by R two plus one by R three हो जाएगा सर। तो V और V cancel हो जाएगा, क्या बचेगा, one by R P is equal to one by R one plus one by R two plus one by R three होता है सर। फॉर टू कॉम्बिनेशन आएगा तो ये होता है one by R is equal to हो जाएगा सर वन बाय, दो रेजिस्टेंस आएंगे तो one by R one plus one by R two होता है। और इसी को दूसरा था इक्विवेलेंट में लिखेंगे सर तो R one into R two by R one plus R two लिख सकते हैं सिंपली डायरेक्ट।
ठीक है, तो ये आपको समझ में आ गया। तो we may conclude that reciprocal of the equivalent resistance of a group, जो पैरेलल सर्किट में होगा रेजिस्टेंस वो क्या होगा, रेसिप्रोकल करो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस को, और ए इक्वल किसके हो जाएगा, sum of reciprocal individual resistance के रेसिप्रोकल करो और उसके बाद सम कर दो। तो मीन्स कि अगर एन रेजिस्टेंस आ गया तो one by R equal to क्या हो जाएगा sir, one by R one plus one by R two plus one by R three plus dot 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 कहाँ तक, वन बाई आर एन तक जाएगा। पैरेलल सर्किट में क्या होता है सर, वोल्टेज आपका सेम होता है, करंट अलग होता है। ठीक है, अब आगे चलते हैं सर, कोई क्वेश्चन दिया हुआ है 12.8 का, वो हम देखते हैं। In the circuit diagram, circuit diagram given 12.10, 10 में दिया हुआ है, आप देख लेना। Suppose the resistors R one, R two, R three have the value five ohm, ten ohm and thirty ohm respectively, which have been connected to a battery of 12 volt. की जो रेजिस्टेंस आपका 12.10, 12.10 ये वाला फिगर में आर वन are to ये फिगर है ना, ये फिगर आपको बनाना प्रैक्टिस कर लेना। R one R two R three का वैल्यू दे दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है आपका 5 ओम, 10 ओम, 30 ओम। कितना वोल्ट बैटरी से कनेक्टेड है, 12 वोल्ट बैटरी से। आप करंट थ्रू ईच रेजिस्टर्स क्या निकालना है, करंट थ्रू ईच रेजिस्टर्स निकालना है सर। ईच रेजिस्टर्स के थ्रू करंट कितना होगा वो हमें निकालना है। और आगे क्या करना है कि total current in this circuit, total current circuit में क्या होंगे और टोटल सर्किट रेजिस्टेंस भी हमें निकालना है। तो सबसे पहले हम क्या हो जाएगा sir, I one, I one क्या होता है ईच रेजिस्टेंस, तो वी बाई आर वन, यही अभी पढ़े थे ना ईच रेजिस्टेंस का। वी कितना दिया हुआ है सिक्स वोल्ट, सॉरी बारह वोल्ट, और आर वन क्या मान लेते हैं फाइव मान लेते हैं, तो बारह बाई पाँच हो जाएगा, ये आ जाएगा, इसको डिवाइड करोगे तो टू पॉइंट फोर एम्पियर। इसी तरह आई टू क्या हो जाएगा वी बाई are to, फिर I three क्या हो जाएगा V by R three. Solve कीजिएगा, सॉल्व करोगे, सॉल्व करोगे तो वी वन ये I one ये हो जाएगा, आई टू ये हो जाएगा, I three हो जाएगा। और आई जो टोटल आपका करंट जो हो जाएगा सम हो जाएगा ना किसका, तीनों रेजिस्टेंस के करंट का सम हो जाएगा, I two plus I three, I one plus I two plus I three हो जाएगा। अब यहाँ से जब निकालोगे सर तो 2.4 प्लस 1.2 प्लस 0.4 क्या आ जाएगा, 4 एम्पियर आएगा। आप क्या निकालना है इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस, तो one by R equal to क्या हो जाएगा one by five plus one by ten plus one by thirty. ये दोनों का एलसीएम निकालोगे तो क्या आएगा, 30 आएगा सर, 30 आएगा तो यहाँ पे 6 हो जाएगा, यहाँ पे आपका क्या 3 हो जाएगा सर, यहाँ पे 1 हो जाएगा, मीन्स क्या आएगा टेन बाई थर्टी आएगा। तो आर क्या हो जाएगा सर, are क्या हो जाएगा थर्टी बाई टेन हो जाएगा। रेसिप्रोकल हटाएंगे तो क्या हो जाएगा, आरपी जो रेजिस्टेंस इन पैरेलल कॉम्बिनेशन में जो होगा ये 3 ओम हो जाएंगे सर। ये समझ में आ गया।
हम नेक्स्ट बोलता है कि in figure 12.12, in figure 12.12, ये 12.12 है, इसमें क्या बोल रहा है कि R one, R two, R three, R one आपका 10 ओम दिया हुआ है, are to आपका 40 ओम दिया हुआ है, आर थ्री आपका कितना 30 ओम दिया हुआ है, और आर फोर आपका 20 ओम दिया हुआ है, आर फाइव आपका 60 ओम दिया हुआ है, और ये 12 वोल्ट बैटरी से कनेक्टेड है सर, अरेंजमेंट है। तो उसमें कैलकुलेट क्या करना है, total resistance in the circuit, resistance, total resistance आपके सर्किट में क्या होगा, और फिर आपको निकालना है टोटल करंट आपको कितना फ्लो कर रहा है वो हमें निकालना है सर। तो यहाँ पे देखिए आपका जो आर वन और are to ये दोनों क्या है, पैरेलल में है, और आर थ्री और आर फोर और आर फाइव आपका क्या है, दोनों पैरेलल में है। तो R one plus R two किसका, इसका निकालेंगे तो आपका R one by R one ये मान लेते हैं आर पी, ठीक है, ये आर पी मान लेते हैं, ये दोनों क्या पैरेलल में, और फिर दो ये दोनों के ये मान लेते हैं आर पी वन और ये मान लेते हैं आर पी टू, और फिर आर पी और आर पी क्या आर वन जो हो जाएगा आपका क्या पैरेलल में हो जाएगा, देखिए क्या सीरीज में हो जाएगा, सॉरी ये कुछ इस तरह का हो जाएगा, मीन्स कि आर पी वन ये हो गया, आर पी टू ये हो गया। फिर आर पी वन हम जब निकालेंगे तो यही पता है one by R one plus one by R two, जब निकालोगे तो क्या आ जाएगा, are day R P dash आपका आ जाएगा 8 ओम। फिर उसी तरह आर पी टू आप अगर निकालोगे आर पी टू तो आपका क्या हो जाएगा टेन ओम, क्या हो जाएगा one by thirty, one by thirty plus one by twenty plus one by sixty, उसको सॉल्व कीजिएगा तो क्या आ जाएगा आपका आर पी टू आ जाएगा आपका कितना 10 ओम। फिर दोनों पे एक क्या आर पी वन और आर पी टू आपका किस में है, सीरीज में। फिर क्या यूज करेंगे, सीरीज वाला फार्मूला यूज करेंगे, क्या हो जाएगा आर एस या R equivalent, R is equal to क्या हो जाएगा R P one plus R P two, क्या हो जाएगा दस प्लस आठ कितना हो जाएगा एटीन ओम हो जाएगा। आप करंट निकालने बोला है तो I is equal to क्या होता है V by R, total equivalent resistance कितना आया एटीन ओम आया, तो क्या हो जाएगा आपका वोल्टेज कितना दिया हुआ है बारह वोल्ट दिया हुआ है, और आपका रेजिस्टेंस कितना हुआ है अठारह आया, क्या आएगा दोनों को सॉल्व करोगे क्या आ जाएगा zero point six seven ampere आ जाएगा। तो ये आप देखें पैरेलल और सीरीज सर्किट आप समझ में आ गया, कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टेंस समझ में आया होगा। अब आगे चलते हैं, we have seen that in a series circuit the current is constant throughout this electric circuit. हम लोग क्या देखें सीरीज सर्किट में करंट आपका कांस्टेंट रहेगा। Thus it is obvious in impractical to connect an electric bulb and electric heater in series. तो ये इम्प्रैक्टिकल है कि आप इलेक्ट्रिक बल्ब और इलेक्ट्रिक हीटर को सीरीज में कनेक्ट नहीं करना है, आपको किसमें पैरेलल में करना है, because they need current of widely different values to operate properly. हम सीरीज कॉम्बिनेशन में क्या होता है करंट कांस्टेंट होता है, और हमको क्या पता है कि करंट जो है इलेक्ट्रिक बल्ब और इलेक्ट्रिक हीटर में अलग-अलग चाहिए, इसलिए हम लोग को पैरेलल में कंबाइन करना चाहिए। Another major disadvantage of series circuit is that when one component fails, the circuit is broken, none of the component works.
अगर सीरीज में अगर एक सर्किट एक कंपोनेंट आपका काम करना बंद कर दिया तो बाकी सारा अप्लायंसेज काम करना बंद कर देगा। सीरीज में क्या होता है सर, रेजिस्टेंस से भी ज़्यादा रेजिस्टेंस हो जाता है, जो सबसे ज़्यादा सीरीज में आपका रेजिस्टेंस क्या होता है, ओवरलोड बढ़ जाता है, इसलिए हमको सीरीज में कम्बाइंड नहीं करना चाहिए। ये सब आपके डिसएडवांटेज है सीरीज कॉम्बिनेशन का। क्या कि उसमें आपके जो अप्लायंसेज है सेम करंट पे काम कर रहा है, लेकिन अप्लायंसेज क्या होता है, डिफरेंट करंट डिफरेंट करंट पे काम करता है और सेम वोल्टेज पे काम करना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, सेम करंट पे वो एक ड्रॉबैक है। दूसरा कि सभी का कंट्रोल करने के लिए एक स्विच का यूज होता है, एक स्विच का यूज होता है। अगर एक स्विच को बंद कर रहे हैं तो एक अप्लायंस, तो ये अब मेरा ड्रॉबैक है। दूसरा सर जो तीसरा रेजिस्टेंस, जो बड़ा वाला रेजिस्टेंस होगा, जिससे अप्लायंस का बड़ा का रेजिस्टेंस का सबसे बड़ा आ जाता है, वो भी एक चौथा तीसरा ड्रॉबैक है। और अगर एक अप्लायंसेस मेरा काम करना बंद कर दिया तो बाकी सारा अप्लायंसेस भी काम करना क्या हो जाएगा, बंद हो जाएगा। तो इसलिए सीरीज कॉम्बिनेशन का ये सब डिसएडवांटेज है। अब आता है सर एडवांटेज ऑफ, तो जो सीरीज कॉम्बिनेशन का क्या होता है, फेरी लाइट होता है, डेकोरेट बिल्डिंग में और फेस्टिवल्स होता है, मैरिज सेलिब्रेशन होता है, झालर लाइट जो होता है ना, भूख भाग, ये आपका सीरीज कॉम्बिनेशन में होता है, उसका यूज किया जाता है, क्योंकि ये उसमें सीरीज में होता है तो एक ही में कनेक्शन होता है, और क्या उसमें क्या होता है, करंट सेम है और पोटेंशियल डिफरेंस अलग है। तो you might have seen the electrician spending lot of time in trouble locating and replacing the dead bulb. Each has to be tested to find which has fused or gone. तो आप अगर फिर क्या अगर, अगर सीरीज कॉम्बिनेशन में अगर आपका क्या लाइट काम करना बंद कर दिया तो इलेक्ट्रीशियन वहाँ पे मिस्त्री जाएगा चेक करेगा तो उसे डिफिकल्ट होगा चेक करने में, क्योंकि कौन बल्ब आपका काम नहीं कर रहा है वो उसको पता नहीं चलेगा। तो on the other hand parallel circuit divides the current through the electrical gadget. Parallel circuit में क्या होता है, करंट, अभी देखें पैरेलल कॉम्बिनेशन में करंट अलग होता है सर, और आपका क्या पोटेंशियल डिफरेंस सेम होता है। तो सभी अप्लायंसेज आपका जो होता है घर का जो डोमेस्टिक वायरिंग जो होता है वो पैरेलल में इसलिए करते हैं, इसका एडवांटेज ये है कि अगर एक स्विच सभी का, सभी अप्लायंसेज का अलग अलग स्विच होगा, अगर एक स्विच काम करना बंद कर दिया, एक एप्लीकेशन एप्लीकेशन अप्लायंसेस काम करना बंद कर दिया सर, तो बाकी अदर काम करते रहेगा, ठीक है। उसका रेजिस्टेंस सर छोटा वाला से आप जो रेजिस्टेंस निकालोगे, ठीक है, पैरेलल में, वो पैरेलल में जो रेजिस्टेंस निकालोगे इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस, वो छोटा वाला भी वैल्यू से छोटा आएगा, छोटा वाला से भी छोटा आएगा सर। और इसमें क्या पोटेंशियल डिफरेंस सेम होना चाहिए, करंट अलग, तो ये आपका पैरेलल सर्किट प्रोवाइड करवा रहा है। तो ये आपका चार जो आपका एडवांटेज है पैरेलल सर्किट में यूज करने। Total resistance in a parallel circuit is decrease as per equation. क्या ये भी बताए ना कि टोटल रेजिस्टेंस जो है पैरेलल सर्किट में क्या हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है, छोटा वाला से भी छोटा हो जाता है। This is helpful particularly when each gadget has different resistance and requires different current to operate properly. और इसलिए उसको पार्टिकुलरली हम लोग क्या करते हैं, इस, इस गैजेट को, ईच गैजेट में क्या डिफरेंट रेजिस्टेंस होता है तो डिफरेंट करंट रिक्वायर्ड होगा जो ऑपरेट प्रॉपरली अच्छा से काम होगा किसमें, पैरेलल सर्किट में। समझ में आ गया। अब आगे चलते हैं कि जज द इक्वी, जज the equivalent resistance when the following are connected in parallel. जब वो पैरेलल में कनेक्टेड हो जाएगा, जज the equivalent resistance when, when the following are connected in parallel, जब कनेक्टेड पैरेलल हो जाएगा तो क्या होगा, तो इसका वन ओम के नीचे आएगा, वन ओम से छोटा आएगा। और इसको भी जब पैरेलल में कनेक्ट करेंगे तो वन ओम से क्या आएगा, छोटा आएगा। तो ये आपको पता होना चाहिए कि पैरेलल कॉम्बिनेशन में छोटा वाला रेजिस्टेंस से भी छोटा वैल्यू आता है, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस छोटा वाला से भी छोटा आएगा, तो क्या होगा, वन ओम से भी वन ओम के अप्रोक्स आएगा, वन ओम के अप्रोक्स आएगा। एन इलेक्ट्रिक लैंप हंड्रेड ओम है, टोस्टर ऑफ रेजिस्टेंस फिफ्टी ओम है और water filter of resistance five hundred ohm है। ये सभी किसके कनेक्टेड, पैरेलल में कनेक्टेड है। तो टू ट्वेंटी वोल्ट सप्लाई सोर्स है। What is the resistance of electric iron connected to the same source that takes as much current as all three appliances, what is the current through it. उसके थ्रू करंट क्या होगा और इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस क्या होगा। तो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा, one by R one plus one by R two plus one by R three. आप क्या करो, रेसिप्रोकल कर देंगे, one by R is equal to, आप क्या हो जाएगा, आई निकाल दो, आई क्या हो जाएगा, we by are निकाल दो, ये आपका बन जाएगा। What are the advantage of connecting electrical devices in parallel with battery instead of connecting them in series. क्या एडवांटेज है कि ये अलग करंट पे काम करेगा, they all operated with different current, ठीक है, different current with same voltage. दूसरा एडवांटेज इसका ये है कि if one appliances, uh, do not work then other will start to work properly, ठीक है। दूसरा, अगर एक अप्लायंसेस खराब हो गया तो बाकी उसमें काम करता रहेगा। और तीसरा ये है कि the resistance of the, the resistance of the equivalent resistance of parallel combination is the least of the least value of each resistance. जो इस पैरेलल कॉम्बिनेशन में सबसे लीस्ट कॉम्बिनेशन, जो लीस्ट वैल्यू है उससे भी क्या लीस्ट आएगा। तो ये सब आपका अगर और आपका जो पैरेलल कॉम्बिनेशन में है different each, each appliances have each और ईच अप्लायंसेस have unique switch.
ठीक है, तो अब बोलता है नेक्स्ट कि फोर, फोर में है how can three resistors of resistors of resistances 2 ohm, 3 ohm and 6 ohm be connected to give a total resistance 4 ohm and 1 ohm। कि कैसे इसको कनेक्ट करेंगे कि इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस हमको 4 ओम मिल जाए और पहला क्या 1 ओम मिल जाए। तो थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा इसको बनाने के लिए। तो देखिए यहाँ पे 5 हो जाएगा, ये 6, ये 2, ये देखो 3 और 6 को पैरेलल में जोड़ दो और ये इसका आपका सीरीज में जोड़ दो, मतलब कि मैं ऐसे बता रहा हूँ। ठीक, ये 2 ओम हो गया, ये 3 ओम हो गया, ये 6 ओम हो गया। कैसे देखो ये दोनों पैरेलल में है तो ये मानो R one, R two, R three है ना। तो इसको हम दिखाते हैं तो क्या हो जाएगा, 2 ओम इसी तरह हो गया, ए 2 ओम और ये आपका आर पी हो जाएगा और ये 2 ओम है। तो आर पी आपका क्या हो जाएगा, one by R P is equal to one by three plus one by six, यही होगा ना। प्लस करोगे तो क्या इस एलसीएम 6 आ जाएगा, यहाँ पे 2 प्लस 1, ये तो आप निकाल लोगे। आर पी आपका जो निकालेगा क्या हो जाएगा, आर पी हो जाएगा सिक्स बाई थ्री, यहाँ से आपका क्या आ गया 2 ओम आ गया। तो आपका जो आर पी आ गया क्या 2 ओम, अब पैरेलल को जोड़ोगे तो क्या आर जो इक्विवेलेंट आ जाएगा क्या हो जाएगा 2 प्लस 2, क्या आ गया 4 ओम। तो ये थोड़ा सा आपको प्रैक्टिस करते करते आप सीख जाओगे, ठीक है। <coughs> मतलब कि 3 और 6 ओम को पैरेलल जोड़ दो पहला वाला केस में, और 2 ओम को <coughs> पैरेलल के साथ क्या करो सीरीज में जोड़ दो, तो ये आपको क्या हो जाएगा 4 ओम आ जाएँगे। आप क्या बोल रहा है कि 1 ओम लाना है, क्या लाना है 1 ओम लाना है। तो 1 ओम लाना है तो क्या कीजिए, तो हाँ देखिए क्या करना है, कुछ ना करना है, इजी है, तीनों को पैरेलल में जोड़ दो, ठीक। ये रेजिस्टेंस है, तीनों क्या करो पैरेलल में जोड़ दो। ये 2 ओम हो गया, ये 3 ओम हो गया, ये 6 ओम हो गया। देखो one by one by R is equal to क्या हो जाएगा, one by two plus one by three plus one by six. LCM जब निकालोगे तो क्या आएगा 6 आएगा सर। यहाँ पे क्या आ जाएगा 3, यहाँ पे क्या आ जाएगा 2, यहाँ पे क्या आ जाएगा 1, यहाँ से क्या हो जाएगा सिक्स बाई सिक्स, क्या आ जाएगा 1। तो आर जो इक्विवेलेंट क्या आ गया सर 1 ओम आ गया। मीन्स कि तीनों का अगर आप पैरेलल में जोड़ देते हो तो क्या आ जाएगा 1 ओम आ जाएगा। तो ये आप प्रैक्टिस करते करते आप सीख सकते हैं। अब आता है नेक्स्ट कि what is the highest and lowest total resistance that can be secured by combination of 4 coils of the resistance. कि हाईएस्ट कब होगा और लोवेस्ट कब होगा। हाईएस्ट जब होगा, ये चारों को क्या करो सीरीज में हम कंबाइन कर देंगे तो आपका हाईएस्ट वैल्यू मिलेगा सर। जोड़ दीजिए सिंपली, जब सीरीज में जोड़ेंगे तो सिंपली जोड़ देंगे तो ये क्या हो जाएगा छत्तीस और बारह, अड़तालीस ओम हो जाएगा सर, अड़तालीस ओम। जो आर इक्विवेलेंट आपका हाईएस्ट जो रेजिस्टेंस हो जाएगा टोटल रेजिस्टेंस, जब सीरीज में कंबाइन करेंगे, सीरीज कॉम्बिनेशन कर देंगे चारों को, तो ये आपका अड़तालीस ओम हो जाएगा। और लोवेस्ट कब हो जाएगा सर, जब पैरेलल कॉम्बिनेशन कर, ये चारों को किसमें कंबाइन कर देंगे, पैरेलल में, तो आरपी जो आएगा सर वो आपका चार ओम से भी छोटा आएगा, छोटा वाला से भी छोटा आएगा, आप निकाल के देख लेना। अब आता है sir heating effect of electric current. अब क्या आता है sir, heating effect of electric current आता है sir. Heating effect of electric current क्या बोलता है कि we note that, we note that battery और cell is a source of electric energy. Electrical energy का सोर्स कौन है, बैटरी और सेल है। The chemical reaction कहाँ, जो केमिकल रिएक्शन हो with in cell generate, cell में केमिकल रिएक्शन होता है और पोटेंशियल डिफरेंस क्या करता है, जनरेट करता है टू टर्मिनल्स के बीच, और सेट क्या करता है, electron in motion to flow the current through the resistors और a system of resistors connected to a battery. Battery के अक्रॉस अगर कनेक्टेड क्या है, सिस्टम ऑफ रेजिस्टर और रेजिस्टर कनेक्टेड है, तो क्या सेल यहाँ पे क्या करता है, केमिकल रिएक्शन करता है और पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट करता है। उसके बाद क्या इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट होता है और करंट उसके थ्रू क्या होता है, फ्लो करता है सर। इलेक्ट्रॉन के मोशन के कारण करंट वहां पे फ्लो करता है। तो we have also seen in section 12.2 कि that to maintain the current, current को मेंटेन करने के लिए source has to keep be expanding its energy, कि जो सोर्स बैटरी है आपका वो क्या एनर्जी को एक्सपेंड कर रहा है। Where does this energy go, ये एनर्जी कहाँ जा रहा है। तो आपको पता है कि energy can be neither created nor destroyed, तो ये एनर्जी कहाँ जा रहा है, तो a part of the source energy in maintaining the current may be consumed into useful work like in rotating the blades of the electric fan. Rest of the source energy may be expended in heat to raise the temperature of the gadget. क्या होता है कि कुछ एनर्जी, जो एनर्जी जा रहा है, जो एनर्जी खपत हो रहा है, कहाँ जा रहा है, तो आपको कुछ बल्ब को ग्लो कर रहा है, कुछ फैन को रोटेट कर रहा है, कुछ क्या कर रहा है, कुछ ए एनर्जी को टेम्परेचर, जो आपका मटेरियल है या सब्सटेंस है उसको टेम्परेचर, गैजेट का टेम्परेचर बढ़ाने में ये एनर्जी का यूज हो रहा है। तो we often observe this in our every life. ये एवरीडे लाइफ में हम ऑब्जर्व करते हैं कि आप देखे होंगे पंखा जब घूम रहा होगा, पंखा जब मेरा फैन घूमता है तो एक कुछ समय के बाद क्या होता है, हीट हो जाता होगा, देखते होंगे हीट। तो ये क्या हो रहा है, हीट में जो घर्षण होने के कारण वो कुछ क्या कर रहा है, हीट एनर्जी में कन्वर्ट कर दे रहा। तो for example an electric fan becomes warm if use continuously for longer time etc. अगर लॉन्गर टाइम के लिए अगर हम यूज कर रहे हैं तो क्या इलेक्ट्रिक फैन आपका गर्म हो जाता है। On the other hand if the electric circuit is purely resistive, अगर वो प्योरली रेजिस्टिव है, रेजिस्टेंस उसमें ज़्यादा है, तो that is a configuration of resistor only connected to a battery, the source energy continually get dissipated energy in the form of heat. अगर आप हीटर यूज कर लो तो हीटर क्या कर रहा है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को किसमें कन्वर्ट कर दे रहा है, हीट एनर्जी में कन्वर्ट कर दे रहा है।
तो this is known as heating effect of electric current. When when an electric current pass, heating effect of electric current किसको बोलेंगे? जब इलेक्ट्रिक करंट को नाइक्रोम वायर और at very high resistance wire से हम पास करवा दें और वहाँ से क्या they produce heat, then this is called heating effect of electric current. When an electric current is passed through a nichrome wire or the high resistivity, high resistivity wire, then there is produced heat or dissipated heat energy, then this process, then this, then this effect is called heating effect of electric current. ठीक है, दिस, अब ये हम जो पढ़ रहे हैं इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिक करंट पढ़ रहे हैं, तो पहला होता है heating effect of electric current, magnetic effect of electric current, magnetic effect of electric current हम लोग नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे, और तीसरा होता है chemical effect of electric current, वो हम लोग हायर क्लासेस में पढ़ेंगे। तो यहाँ पे कंसीडर क्या होता है heating effect of electric current, this effect is utilise in devices such as electric heater, electric iron etc. ये सब इफेक्ट हम लोग कहाँ यूज करते हैं? इलेक्ट्रिक हीटर में, फ्यूज में और इलेक्ट्रिक आयरन में। ठीक है, खाना पकाते हुए ना इलेक्ट्रिक हीटर में, इलेक्ट्रिक अभी ठंड आ गया, इलेक्ट्रिक हीटर का ज़्यादा यूज होता होगा, गैजेट का क्या होता है गर्म करने में यूज होता है, क्योंकि वो हीट हो रहा है और ये रूम को क्या कर रहा है, हीट करेगा। फिर फिर उसके बाद आता है नेक्स्ट इलेक्ट्रिक आयरन, कपड़ा का प्रेस कर रहा होगा ना, ये सब। अब आता है क्या कि कंसिडर क्या करना है, करंट I क्या फ्लो कर रहा है रेजिस्टेंस ऑफ the resistance से, आर रेजिस्टेंस वो का वायर है उसमें करंट I flow कर रहा है, then potential difference across it to be क्या होगा, भी होगा, भी होगा। तो let T be the time during the which a charge Q flows across, और टी टाइम मानो कि स्मॉल टी टाइम उतना समय के लिए चार्ज क्यू फ्लो कर रहा है। The work done in moving the charge Q through the potential difference V is V Q. जो वर्क डन होगा V is equal to W by Q होता था ना, तो वर्क डन जो होगा, जो चार्ज मूव कर रहा है कितना क्यू, कितना पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस V, तो क्या हो जाएगा वी क्यू होगा। तो and therefore the source must supply energy equal to V Q in time T, तो क्या हो जाएगा वी क्यू टी हो जाएगा। ठीक है, ठीक, तो वी क्यू यहाँ पे आ गया। तो अब आता है क्या, the power input to the circuit by the source is, तो एच बराबर होता है sir I square R T, ये अभी पढ़ोगे फार्मूला। आपका heating effect of electric current क्या हो जाता है आई स्क्वायर आर टी, ये आप फार्मूला याद रखना है, ये heating effect of electric current का फार्मूला है, ये इसी को बोलते हैं Joule's law, Joule's law of heating effect of current. ठीक है, जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग इसी को बोलते हैं। तो क्या होता है पावर बराबर क्या हो जाएगा सर, वो electric work done, electric energy, ठीक है, बाय टाइम।
यही होता है ना। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं वर्क डन कितना था, वी क्यू, वी क्यू हो गया सर बाय टाइम टी हो गया। तो यहाँ से लिख सकते हैं क्या, क्यू को लिख सकते हैं क्या, क्यू को लिख सकते हैं वी क्यू को <coughs> आई इंटू टी, आई बराबर जानते हैं ना क्या होता है, क्यू बाय टी होता है सर। तो यहाँ से लिख सकते हैं क्यू बराबर आई इंटू टी। तो यहाँ से क्या लिख सकेंगे, आई इंटू टी लिखेंगे, वी आई टी हो जाएगा बाई टी, एक टी से टी कैंसिल हो जाएगा, क्या हो जाएगा सर, वी बाई आई हो जाएगा। तो अगर आप जान रहे हो कि टी टाइम के लिए, तो आपका जो energy supply to the circuit by the source time क्या हो जाएगा, पावर इंटू टाइम हो जाएगा। तो पावर इंटू टाइम हो जाएगा, तो एच बराबर क्या हो जाएगा, amount of heat H produce equal to क्या हो जाएगा, वी आई टी हो जाएगा सर, वी आई टी हो जाएगा। टी टाइम के लिए मल्टीप्लाई, तो एनर्जी इक्वल टू क्या हो जाता है, पावर इंटू टाइम हो जाएगा। तो पावर कितना आया, वी आई आया, वी आई इंटू क्या हो जाएगा, टी हो जाएगा। अब नेक्स्ट आता है applying Ohm's law. Ohm's law apply कर रहे हैं तो वी को क्या लगा देंगे, I R लगा देंगे। We equal to क्या हो जाएगा, I R हो जाएगा। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं एच इक्वल टू क्या हो जाएगा, I square, I square R into T हो जाएगा, क्योंकि एच बराबर क्या हो जाएगा, I R into I T. I I क्या हो जाएगा, आई स्क्वायर हो जाएगा आर इंटू टी। मीन्स कि अगर करंट को डबल करेंगे तो हीट मेरा जो जनरेट करेगा सर वो फोर टाइम्स हो जाएगा, क्योंकि स्क्वायर है। अगर रेजिस्टेंस को डबल करते हैं तो हीट मेरा डबल हो जाएगा, टाइम को डबल करते हैं तो मेरा हीट क्या हो जाएगा, डबल हो जाएगा। <coughs> और H is equal to I square R T को <coughs> हम क्या बोलते हैं, जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग बोलते हैं सर, ठीक है। If the, if the heat is directly proportional to a square of the current and directly proportional to resistance and directly proportional to current, sorry time taken, then this is called Joule's law of heating. और इसको क्या बोलते हैं, जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग बोलते हैं सर। अब आता है क्या कि the law implies that heat produce the in a resistors is, जो आपका हीट प्रोड्यूस कर रहा है इन रेजिस्टर में वो क्या होगा, directly proportional to, directly proportional किसका हो जाएगा, आई स्क्वायर का। H directly proportional to I square, इसकी करंट को अगर डबल करेंगे तो आपका हीट क्या हो जाएगा, फोर टाइम्स से बढ़ेगा। और रेजिस्टेंस का क्या हो जाएगा सर, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। अगर आप रेजिस्टेंस को डबल करते हो तो हीट क्या होगा, डबल हो जाएगा। एच जो है तीसरा sir directly proportional to time, कितना समय तक आप करंट को फॉलो करवा रहे हो रेजिस्टेंस में उसका डायरेक्टली, अगर डबल करोगे टाइम तो ये क्या हो जाएगा, डबल, अगर हाफ करोगे तो हाफ हो जाएगा, <coughs> ठीक है। तो is connected to no voltage sir, non voltage supply. तो प्रैक्टिकल सिचुएशन की इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस को हम लोग क्या नॉन वोल्टेज सप्लाई सोर्स के बीच में क्या किए, कनेक्ट कर दिए। तो is used after calculating the current through it. Current निकाले कैसे, I is equal to V by R, उसके बाद फार्मूला यहाँ से अगर तीन गो ये तीन वैल्यू दिया रहेगा, कोई एक निकालने पूछ दिया जाएगा। सब किसमें होना चाहिए, एस आई यूनिट में होना चाहिए सर, किसमें होना चाहिए, एस आई यूनिट में। तो ये steady current is a in a purely resistive, resistive electric circuit. इसमें क्या है, ए स्टडी करंट है, सब करंट क्या कर रहा है, जब प्योरली रेजिस्टिव इलेक्ट्रिक सर्किट में करंट पास होता है उसको करंट को बोलते हैं स्टेडी करंट बोलते हैं। अब क्या होता है कि यहाँ पे <clears throat> दिया हुआ है क्वेश्चन, ये क्वेश्चन देखते हैं सर। क्या बोला कि an electric iron consumes energy at the rate of 840 volt, 840 volt पे वाट है, सॉरी क्या एक इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिक आयरन जो एनर्जी कंज्यूम कर रहा है किस रेट से, आ, जो रेट क्या था power, the rate of doing या the rate at which energy consumed, electrical energy consumed is known as electric power. तो ये पावर है सर, ये डब्ल्यू किसका होता है, ऐसा यूनिट पावर का होता है। पावर दिया हुआ है when heating is at maximum rate, ये क्या है मैक्सिमम रेट है 360 watt when the heating is at the minimum, और 360 वाट क्या है हीटिंग जो है मिनिमम है। तो द वोल्टेज is, voltage कितना है 220 वोल्ट है। What are the current and the resistance in each case, each case में आपका रेजिस्टेंस क्या होगा सर और करंट क्या होगा। तो P is equal to क्या जानते हैं सर, अभी फार्मूला पढ़े थे वी आई पढ़े थे, P is equal to क्या पढ़े थे वी आई पढ़े थे, क्या पढ़े थे वी आई। तो यहाँ से आई निकालना है सर, P by क्या हो जाएगा V हो जाएगा। तो 840 में मैक्सिमम है तो 840 बाय क्या हो जाएगा आपका 220, यहाँ से निकालो तो क्या आ जाएगा 3.82 एम्पियर आ जाएगा सर। अब सेकंड केस में रेजिस्टेंस निकालेंगे तो आर is equal to क्या हो जाएगा सर, <coughs> रेजिस्टेंस निकालने बोला, करंट पता चल गया, भी पता है, तो आर बराबर क्या हो जाएगा we by आई होगा सर। तो यहाँ 220 बाई क्या हो जाएगा 3, करंट कितना निकाले 3.82, क्या हो जाएगा ये डिवाइड करोगे तो इतना आप निकाल लेना, कैलकुलेशन करना बहुत अच्छा से आता होगा, इतना एज्यूम करके आगे चल रहे हैं। Heating is the a at the minimum rate, minimum rate पे आप निकालते हैं। प-, आ, करंट क्या हो जाएगा P by V, क्योंकि P is equal to क्या होता है वी आई होता है, तो I is equal to क्या हो जाएगा P by V हो जाएगा। P कितना दिया हुआ है मिनिमम रेट का 360 वाट, लेकिन वोल्टेज क्या है सेम है सर, कितना है 220। यहाँ से करंट जब निकालोगे तो कैलकुलेशन करके क्या आएगा 1.64 एम्पियर आएँगे। अब क्या होता है sir, resistance of the electrical iron, resistance क्या हो जाएगा आर is equal to क्या होता है वी बाई आई होता है। वी कितना है 220 वोल्ट और करंट अभी कितना निकाले 1.64, तो क्या हो जाएगा 1.64 एम्पियर, और ये कितना आ जाएगा 1 पॉइंट क्या निकालोगे तो 134.15 ओम आ जाएगा सर। ठीक है, अब आगे चलते हैं, अब आगे चलते हैं, क्या दिया हुआ है 12.11, क्या बोलता है 100 joule of heat is produced, क्या बोलता है जू-, 100 जूल आपका हीट प्रोड्यूस कर रहा है इस सेकेंड, एक सेकेंड में, तो 4 ओम रेजिस्टेंस, कितना रेजिस्टेंस है 4 ओम है। Find the potential difference across the resistance, resistance में आपका पोटेंशियल डिफरेंस क्या होगा वो निकालना है। तो एच आपका क्या दिया हुआ है 100 जूल दिया हुआ है, आर आपका 4 ओम दिया हुआ है, और ईच सेकेंड देखो टाइम कितना दिया हुआ है एक सेकेंड दिया हुआ है। भी यहाँ से निकालेंगे हमको क्या पूछा, पोटेंशियल डिफरेंस पूछा है। तो हम जानते हैं कि H is equal to I square R T. तो यहाँ से क्या हो जाएगा, I is equal to क्या हो जाएगा, under root H by R T, यही हो जाएगा ना। तो आप वैल्यू रख देंगे under root hundred by four into one, इसको डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, अंडर रूट पच्चीस आएगा। पच्चीस का स्क्वायर रूट क्या हो जाएगा, फाइव एम्पियर। तो करंट कितना आ गया सर, फाइव एम्पियर आ गया। किससे निकाले, Joule's law of heating formula use करते हुए, H is equal to I square R T. अब we is equal to क्या होता है सर, I R होता है। आई कितना आया पच्चीस, और आपका कितना <coughs> सॉरी आपका क्या ओम कितना दिया हुआ चार, कितना आ गया हंड्रेड ओम आ गया सर। तो भी आपका कितना आ गया <coughs> हंड्रेड आ गया सर, ठीक है। हंड्रेड आप सॉरी क्या हो जाएगा पाँच आया ना, करंट कितना पाँच है, सॉरी पाँच आया, पाँच सॉरी पाँच, और आपका रेजिस्टेंस कितना है चार, तो क्या आ जाएगा ट्वेंटी वोल्ट हो जाएगा। वोल्ट पोटेंशियल डिफरेंस कितना यूज किया है रेजिस्टर के अक्रॉस ट्वेंटी वोल्ट किया हुआ है। <coughs> अब बताए why does the cord of electric heater not glow while the heating element does. क्या है कि आपका जो इलेक्ट्रिक हीटर का कोड है जो वो ग्लो नहीं करता है, ठीक है, लेकिन हीटिंग एलिमेंट का वो करता है। क्योंकि इसका जो है कोड का इलेक्ट्रिक का वो नहीं करता, क्योंकि वो हीट डेसिपेटेड कर देता है, ठीक। वो अरे हीटिंग एलिमेंट में ये डज होता है, while does heating element, heating element में वो कुछ लाइट में कन्वर्ट करता है और कुछ हीट में करता है, लेकिन हीट इलेक्ट्रिक हीटर सिर्फ है वो क्या करता है, खाली हीट में वो डिसिपेट करता है, क्योंकि इलेक्ट का इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस ज़्यादा होता है, रेजिस्टिविटी हाई होता है सर इलेक्ट्रिक हीटर कोड का, ठीक है, इसलिए वो ग्लो नहीं करता है और सिर्फ आपका क्या, आपका हीट प्रोड्यूस करता है। अब आता है compute the heat generated while transfer transferring ninety six thousand coulomb. ये होता है एक फ्राइडे, सबसे बड़ा यूनिट है, वन फ्राइडे होता है nine six triple zero coulomb, मतलब नाइन्टी सिक्स थाउजेंड कूलम होता है sir. Of charge in one hour, एक आवर के लिए इतना कूलम चार्ज यूज कर रहा है, पोटेंशियल डिफरेंस आपका फिफ्टी वोल्ट है, तो हीट कितना जनरेट करेगा वो आपको बताना है सर, ठीक है। तो यहाँ पे क्यू दे दिया हुआ है nine six triple triple zero coulomb दे दिया हुआ है, टाइम आपका दे दिया हुआ कितना थर्टी सिक्स हंड्रेड सेकेंड दे दिया हुआ है। इसको क्या करेंगे, वन आवर को चेंज करना है किसमें, आपको सेकेंड में चेंज करना है। पोटेंशियल डिफरेंस आपका भी कितना दे दिया है सर, फिफ्टी वोल्ट दिया हुआ है, आपका वोल्टेज कितना दिया हुआ है, फिफ्टी वोल्ट दिया हुआ है। अब यहां से क्या निकालना है, पहले क्या निकालना है, हीट जनरेटर, कितना हीट जनरेट करेगा वो निकालना है।
ठीक है, तो यहाँ से हम आई निकालते हैं सर, तो ninety six thousand, ninety six thousand पर क्या हो जाएगा, 3600 हो जाएगा, ये आपके एम्पियर हो जाएंगे। I is equal to क्यों क्या होता है, क्यू बाई टी होता है सर। आप निकालना है एच, तो एच होता है सर वी आई टी होता है, क्या होता है, वी आई टी. तो यहाँ से भी कितना हो जाएगा sir, V I I T क्या हो जाता है, क्यू, तो क्या हो जाएगा, वी क्यू भी तो यूज कर सकते हो, फार्मूला लगा दो, क्या हो जाएगा fifty into ninety six thousand. आप मल्टीप्लाई कर लेना, जो आ जाएगा वो आपका आंसर हो जाएगा सर। ठीक है, आप नेक्स्ट चलते हैं कि एक इलेक्ट्रिक आयरन रेजिस्टेंस कितना है, 20 ओम है, वो करंट कितना फ्लो कर रहा है, टेक्स 5 एम्पियर करंट लग रहा है उसमें। Calculate the heat developed in 10 second, 10 second में कितना आपका करंट आपका हीट जनरेट करेगा वो। तो आई बराबर क्या होता है, I square R T. I H बराबर क्या होता है, heating, heating effect of electric current बराबर क्या होता है आपका आई स्क्वायर आर टी बराबर होता है। आई कितना है, 5 स्क्वायर हो जाएगा, आर कितना है 20 हो जाएगा और 30, इसको मल्टीप्लाई करेंगे 25 इंटू ट्वेंटी इंटू थर्टी क्या आ जाएगा, पच्चीस दूनी पचास, पचास दिया डेढ़ सौ, डेढ़ सौ पर आप क्या करो दो जीरो लगा दो, इतना आपका जूल आपका हीट प्रोड्यूस हो जाएगा। मीन्स कि 15 किलो जूल आपका क्या होगा, हीट प्रोड्यूस होगा सर, हीट प्रोड्यूस होगा। कितना डेवलप करेगा आपका 15 किलो जूल हीट प्रोड्यूस करेगा। अब आता है practical application of heating effect of electric current. ये आपका प्रैक्टिकल आपका यूज कहाँ पे है, <clears throat> ये आपका टंगस्टन हीटिंग जूल्स हीटिंग जो है वो आपका electric toaster, laundry iron, electric laundry iron, electric kettle, electric heater, ये सब में ये आपका यूज होता है, heating effect of electric current का यूज है सर। इसलिए वहाँ पे ही यूज है क्योंकि वो मेल्ट नहीं कर रहा है, एट वेरी हाई टेम्परेचर पे भी वो ऑक्सीडेशन नहीं कर रहा है, और दूसरा उसका रेजिस्टिविटी क्या है सर, हाई है, इसलिए उसको इलेक्ट्रिक आयरन वगैरह टोस्टर वगैरह में यूज होता है। अब दूसरा है sir, strong metal with high melting point such as tungsten is used for making bulb filament. ये आपका टंगस्टन जो है फिलामेंट बनाने में इसका यूज होता है क्योंकि एट हाई वेरी टेम्परेचर पे वो मेल्ट नहीं करता है सर। ठीक, अब आता है most of the power consumed by the filament appears as heat but a small part of it in the form of light radiated. तो इसमें क्या होता है कि a elect-, the electric, the electric heating is used to produce light as in electric bulb. Electric bulb में क्या होता है, लाइट प्रोड्यूस करता है। The filament must retain as much of the heat generated as is possible. जितना हीट पॉसिबल कर वो क्या करे, जनरेट करे, जितना कम करवा सकते, रिटेन करवा सकते फिलामेंट से कम करवा सकते, so that it get very hot and emits light. वो क्या हो सके, वो बहुत ज़्यादा हॉट हो सके और लाइट इमिट कर सके। It must not melt at such high temperature. वो हाई टेम्परेचर पे क्या फिलामेंट को क्या वो मेल्ट नहीं करना चाहिए। ठीक है, अब आता है next another common application Joule's law of heating, fuse में यूज का यूज है।
फ्यूज में जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग का यूज है कि it protect circuit and appliances. इसका मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है, लो रखा जाता है हाई इलेक्ट्रिक करंट में, कि the fuse is placed in series with the device. Fuse को जो है सीरीज में कमांड किया जाता है सर। तो आप देखिए फिलामेंट बनाने में यूज किया जाता है heating effect of electric current का, इलेक्ट्रिक टोस्टर वगैरह में भी यूज किया जाता है, फ्यूज में भी यूज किया जाता है। फ्यूज को हम लोग सीरीज में कंबाइंड करते हैं, डिवाइस के साथ सीरीज में लगाते हैं। It consist of piece of wire made of metal और an alloy of appropriate melting point. उसका मेल्टिंग पॉइंट क्या होना चाहिए, को जो है सबसे जो इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस है उससे कम होना चाहिए। तो क्या होगा, आपके जो होंगे वो अप्लायंसेज को नुकसान ना करके फ्यूज क्या पहले मेल्ट हो जाए, ज़्यादा करंट पास हुआ तो। If the current larger than the specified value flows through the circuit, the temperature of the fuse wire increase. Fuse wire का क्या होगा, <clears throat> टेम्परेचर इंक्रीज होगा और ये क्या हो जाएगा, मेल्ट हो जाएगा। This melt the fuse wire and break the circuit, और सर्किट को ब्रेक कर देगा और आग लगने से fuse wire is usually in encased in the cauterise porcelain और सिमिलर मटेरियल विथ मेटल एंड्स। ठीक है, दी फ्यूजेस जो होते हैं डोमेस्टिक पर्पस के लिए वन एम्पियर का, दो एम्पियर का, तीन एम्पियर का, पाँच एम्पियर का, दस एम्पियर के होते हैं। For an electric iron which consumes one kilowatt electric power when operated at two twenty volt. जब 220 वोल्ट सप्लाई में अगर वोल्ट सोर्स में आप इलेक्ट्रिक पावर को एक किलो, एक किलो वाट इलेक्ट्रिक पावर क्या करता है, इलेक्ट किलो वाट आपका कंज्यूम करता है, इलेक्ट्रिक पावर कंज्यूम करता है। तो करंट बोले तो thousand by two twenty ampere हो गया। मीन्स कि अगर यहाँ से सॉल्व करोगे तो four point five four ampere उसका क्या होता है सर्किट में आपका क्या करंट है। तो आपका फ्यूज जो इस केस में यूज करोगे कितना, must be use five ampere, five ampere का फ्यूज यूज करेंगे, क्योंकि यहाँ अगर फाइव एम्पियर से ज़्यादा अगर चला गया करंट तो ये क्या करेगा, इसको मेल्ट करवा देगा और ये उस इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस को क्या, इलेक्ट्रिक आयरन को बचा लेगा क्या फ्यूज होने से या खराब होने से। ठीक है, तो ये आपको समझ में आ गया कि अगर करंट जो हो, अगर वो अप्लायंसेस में जितना है उससे थोड़ा सा आपका इलेक्ट्रिक फ्यूज का जो है करंट उससे ज़्यादा होना चाहिए फ्यूज का। ठीक, अब आगे आता है कि इलेक्ट्रिक पावर। तो इलेक्ट्रिक पावर क्या होता है sir, the rate of, class nine में हम लोग पढ़े थे क्या कि rate of doing work is called power. तो यहाँ पे बोलेंगे the rate at which electrical energy is dissipated या consumed in an electric circuit. The rate at which electrical energy is consumed is known as electric power. क्या कि किस रेट से इलेक्ट्रिकल एनर्जी कंज्यूम कर रहा है उसे तो हम इलेक्ट्रिक पावर कहते हैं sir. This is also term as electric power. इसको क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रिक पावर बोलते हैं। तो पावर को फॉर्मूला क्या होता है सर, अभी हम ड्राइव किए थे ना, P equal to V I. क्या लिखेंगे, P equal to W by T लिखेंगे।
डब्ल्यू बाई टी लिखेंगे। और डब्ल्यू is equal to क्या लिखेंगे सर, डब्ल्यू बराबर होता है V Q, V Q by T लिखेंगे। और वी क्यू को क्या, वी को क्या लिखेंगे सर, आई इंटू टी लिखेंगे। क्यू बराबर क्या होता है, आई इंटू टी होता है। टी से टी क्या हो जाएगा सर, कैंसिल, क्या बचा, P power is equal to voltage या पोटेंशियल डिफरेंस इंटू करंट होता है सर। अदर फॉर्म में लिखे तो आई को क्या लिख सकते हैं sir, I R into I, यहाँ से क्या लिख सकते हैं, आई स्क्वायर are लिख सकते हैं। तीसरा लिखते हैं तो सर पावर क्या हो जाएगा, भी तो भी रहने दो, और आई को लिख सकते हैं ओम्स लॉ से क्या, we by are लिख सकते हैं, तो यह हो जाएगा वी स्क्वायर बाई are. तो आप पावर का फॉर्मूला आप याद रख सकते हो, V I, I square R, और लिख सकते हो वी स्क्वायर बाई are होता है। ये तीनों फॉर्मूला पावर का, इलेक्ट्रिक पावर का ही है। अब आता है sir S I unit of electric power क्या होता है, वाट होता है सर। एस आई यूनिट जो होता है इलेक्ट्रिक पावर का वाट होता है। It is the power consumed by a device that carries 1 ampere of current when operated at a potential difference 1 volt. 1 watt किसको बोलेंगे सर, इलेक्ट्रिक पावर, तो उसको 1 watt is defined as when a device, when a device that carries one one ampere of current when operated at potential difference of 1 volt. जब एक वोल्ट पोटेंशियल डिफरेंस से ऑपरेट एक करंट एम्पियर कैरी कर रहा है डिवाइस में, तो उससे पावर जो कंज्यूम्ड होगा वो 1 वाट होगा सर। तो 1 वाट को क्या लिख सकते हैं, 1 वोल्ट इंटू 1 एम्पियर लिखेंगे। <clears throat> ठीक है, तो यूनिट जो होता है वाट वो बहुत स्मॉल होता है, तो ये आगे जो होता है किलो वाट, किलो वाट, तो ये 1 किलो वाट में क्या होता है, 1000 वाट होता है सर, 1000 वाट होता है। ठीक है, अब आता है since electrical energy is the product of power and time. Electrical energy क्या होता है सर, इलेक्ट्रिकल एनर्जी जो होता है पावर इनटू टाइम होता है, पावर इनटू टाइम होता है। अब वही होता है sir, unit of electric power क्या हो जाएगा, वाट आवर होता है, क्या होता है, वाट आवर होता है। तो 1 वाट आवर को वही बोलते हैं जो कॉमर्शियल यूनिट होता है, कॉमर्शियल यूनिट का जो होता है sir, commercial unit of electric energy, electrical energy, commercial unit of electrical energy का जो होता है 1 kilo watt hour, watt hour, kilo watt hour होता है सर। ठीक है, तो one watt, one watt hour is the energy consumed when 1 watt of power is used for 1 hour. 1 watt hour मतलब ये होता है कि 1 वाट आपका पावर कंज्यूम कर रहा है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी कंज्यूम कर रहा है 1 वाट पावर, जब 1 घंटा के लिए उसको हम यूज कर रहे हैं तो उसे बोलते हैं 1 वाट आवर। ठीक है, 10 वाट आवर मतलब हो गया सर 10 वाट कितना एनर्जी कंज्यूम कर रहा है, 1 watt hour is energy consume, 10 watt hour is energy consumed when 10 watt of power is used for कितना, 1 आवर के लिए, 1 आवर के लिए 10 वाट का पावर अगर यूज कर रहे हैं तो इसे बोलते हैं 10 वाट आवर बोलेंगे सर। <clears throat> अब आता है commercial unit of electrical energy जो होता है किलो वाट आवर होता है सर, उसको कॉमनली हम लोग यूनिट भी कहते हैं, उसको हम जनरली क्या यूनिट भी कहते हैं सर, कॉमर्शियल यूनिट। क्या करो, आपका जो रेट निकालने का होता है, क्या करो, एनर्जी इक्वल टू क्या होता है, पावर। पावर तो निकालेंगे, पावर किसमें होना चाहिए, किलो वाट में, और टाइम किसमें होना चाहिए, आवर में होना चाहिए। तो क्या आ जाएगा, किलो वाट आवर में निकलेगा, या उसको बोलेंगे क्या, यूनिट भी बोलते हैं सर, यूनिट में निकलेगा। आप जितना, अगर एक यूनिट का रेट अगर तीन रुपया है तो तीन से आप जितना पावर, ये आपका इलेक्ट्रिकल एनर्जी निकला वो मल्टीप्लाई कर दो, ये आपका क्या आ जाएगा, रेट निकल जाएगा इलेक्ट्रिक पावर। तो ये आप घर में जो आपका ये मीटर से बिल आता होगा ना, इलेक्ट्रिक बिल, तो इसी तरह से आपका बिल बनता है। अब वन किलो वाट आवर में कितना जूल होता है सर, वो हम देख लेते हैं। तो वन किलो वाट में बराबर कितना होता है, थाउजेंड वाट होगा। और एक आवर में कितना सेकंड होता है, थर्टी सिक्स हंड्रेड सेकंड होता है। तब इसको जब सॉल्व कीजिएगा सर, तो ये three point six into ten का पावर सिक्स वाट सेकंड, तो वन वाट सेकंड बराबर क्या होता है, वन जूल होता है सर। तो three point six into ten का पावर सिक्स जूल होता है। तो वन किलो वाट आवर में क्या हो जाएगा, वन यूनिट में कितना होता है joule, three point six into ten का पावर सिक्स जूल होता है सर। तो many people think that electrons are consumed in the an electric circuit. बहुत सारे पीपल क्या सोचते हैं कि इलेक्ट्रिक सर्किट में इलेक्ट्रिक क्या होता है, इलेक्ट्रॉन कंज्यूम्ड होता है, लेकिन ये रॉन्ग है। क्या होता है, इलेक्ट्रिक एनर्जी कंज्यूम्ड होता है। क्या होता है, जो मूव इलेक्ट्रॉन कर रहा है वहां पे एनर्जी प्रोवाइड कर रहा है, ठीक है। इलेक्ट्रिक कंपनी और इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड क्या, to provide energy, energy provide कर रहा है to move electron through the electric gadget. Electric gadget में आपका इलेक्ट्रॉन मूव करवाने के लिए एनर्जी प्रोवाइड कर रहा है, लाइक इलेक्ट्रिक बल्ब में, फैन में, इंजन में। आप क्या होता है, we pay for the energy that we use. और जो हम लोग इसी ये क्या पे करते हैं, जितना इलेक्ट्रिकल एनर्जी यूज कर रहे हैं, यानी जो एनर्जी यूज कर रहे हैं उसका हम पे करते हैं सर। समझ आ गया। अब आगे आता है कि an electric bulb is connected to 220 volt generator. 20 volt generator पे आपका इलेक्ट्रिक बल्ब क्या है, कनेक्टेड है। करंट कितना है, 0.5 एम्पियर है। पावर क्या हो जाएगा, पावर इक्वल क्या हो जाएगा, V by I, V I, V into I. V कितना है 220 वोल्ट और करंट कितना है हाफ, क्या हो जाएगा वन, वन हंड्रेड टेन वाट आ जाएगा। पावर क्या आ जाएगा 110 वाट आ जाएगा। अब आता है सर देखिए कि an electrical electric refrigerator rated 400 watt operates 8 hour per day. आगे क्या, एक रेफ्रिजरेटर जो है उसका रेट कितना, पावर कितना है, 400 वाट है। वो कितना 8 आवर एक दिन में जलता है, एक घंटा में, एक दिन में कितना 8 our operate होता है सर आपका रेफ्रिजरेटर। फ्रिज है ना घर में, वो फ्रिज 400 वाट का फ्रिज है, वो एक दिन में 8 घंटा आप उसको ऑपरेट करते हो। What is the cost of the energy to operate it for 30 days. 30 days के लिए आप कितना जो एनर्जी ऑपरेट कर रहे हो, कितना वो उसका कॉस्ट कितना होगा, एक किलो वाट आवर का कितना है, 3 रुपये है। तो जितना एनर्जी, तो पहले क्या करेंगे, टाइम, पावर तो पता चल गया कितने है सर, पावर आपका 400 वाट है। इसको पहले क्या किलो वाट में चेंज करेंगे, तो किलो वाट क्या हो जाएगा 400 बाय थाउजेंड, थाउजेंड से डिवाइड करेंगे तो क्या हो जाएगा, किलो वाट में चेंज हो जाएगा।
फिर टाइम आपका जर आपका एट आवर, एक दिन में एट आवर, तो थर्टी दिन में तो थर्टी, एट इंटू थर्टी कर देंगे तो आपका क्या आ जाएगा, टू फोर्टी आवर हम चला रहे हैं। कितना चला रहे हैं, टू फोर्टी आवर। तो एनर्जी बराबर क्या हो जाएगा सर, पावर इंटू टाइम, यही बोले थे ना, इलेक्ट्रिकल एनर्जी बराबर क्या हो जाएगा, पावर इंटू, तो क्या हो जाएगा four hundred by thousand into two forty. A zero से ए जीरो कैंसिल, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, चौबीस सौ क्या आ गया, छियानवे किलो वाट आवर आ गया, या बोल सकते हैं यूनिट हो गया। कितना, छियानवे यूनिट आ गया। एक यूनिट का दाम कितना है सर आपका तीन, तो क्या करेंगे छियानवे इंटू थ्री कर देंगे और यहाँ से जो आएगा क्या आ जाएगा टू एटी एट। कितना रुपये हमको पे करना होगा, कॉस्ट कितना लगेगा इतना एनर्जी का, 96 किलो वाट आवर में क्या कितना यूनिट लगेगा, कितना रुपये लगेगा, दो सौ अट्ठासी रुपये आपको पेमेंट करना होगा सर। तो आप इलेक्ट्रिसिटी बिल निकालने सीख गए होंगे, कैसे रीडिंग होता है वो भी सीख गए, ठीक है। तो ये आपका था। अगर किन्हीं को किसी तरह का कोई भी दिक्कत है इससे रिलेटेड तो आप पूछ सकते हो। आप क्वेश्चन आता है what determines the rate at which energy is delivered by a current, क्या आप रेट से क्या which energy is delivered by a current से क्या what determine, power निकालते हो, पावर क्या निकालते हो, पावर, इलेक्ट्रिक पावर निकालते हैं। Electric power determines the rate at which energy is delivered by a current. Current से कितना एनर्जी डिलीवर हो रहा है वो हम क्या पावर निकालते हैं सर। एंड इलेक्ट्रिक मोटर आपका कितना टेक्स फाइव एम्पियर फ्रॉम कितना सप्लाई टू ट्वेंटी वोल्ट आपका है। Determine the power of the motor and energy consumed in two hour. Two hour में कितना एनर्जी कंज्यूम्ड करेगा वो भी निकालना है। तो आप पी इजकल टू क्या निकालो, वी आई, पावर क्या हो जाएगा वी आई, फाइव इंटू क्या हो जाएगा टू ट्वेंटी इंटू फाइव, तो क्या हो जाएगा ग्यारह सौ, ग्यारह सौ क्या हो जाएगा वाट हो जाएगा। तो इसको किसमें चेंज करेंगे किलो वाट में, तो क्या आ जाएगा one point one kilo watt आ जाएगा। आप एनर्जी बराबर इलेक्ट्रिकल एनर्जी बराबर क्या होता है, पावर इंटू टाइम होता है। तो पावर कितना दिया हुआ है one point one kilo watt दिया हुआ है इंटू टू क्या हो जाएगा two point two kilo watt hour हो जाएगा। एनर्जी कंज्यूम कितना हो जाएगा two point two kilo watt hour आपका हो जाएगा। तो ये आपको समझ में आया होगा, ठीक है। किसी को किसी तरह का कोई भी दिक्कत है इससे रिलेटेड तो आप पूछ सकते हो। तो स्ट्रीम ऑफ इलेक्ट्रॉन जो है आपका, जो इलेक्ट्रॉन का रास्ता move moving through a conductor constitute an electric current. अगर जो आपके इलेक्ट्रॉन का स्ट्रीम जो है, स्ट्रीम आपको जो इलेक्ट्रॉन मूव कर रहा है कंडक्टर में, वही क्या कंस्टिट्यूट कर रहा है, इलेक्ट्रिक करंट कंस्टिट्यूट कर रहा है। मीन्स कन्वेंशनली जो डायरेक्टर डायरेक्शन ऑफ करंट जो होगा आपका अपोजिट होगा किसका, direction of flow of electrons. Direction जो इलेक्ट्रॉन के डायरेक्शन होंगे उसके अपोजिट होंगे क्या, डायरेक्शन ऑफ करंट होगा, ठीक है। तो ये आपको समझ में आया होगा, ठीक। Thank you.